मुझे तो लगता है कि अभी तक तो आप लोगों को समझ में आ चुका होगा और आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे उसके क्वेश्चंस पेपर भी आप लोगों ने पुराने उठा के देखे जरूर होंगे, उनका मूल्यांकन भी किया होगा, क्योंकि आप दिन ने देखा है कि मैंने कई बार आपसे बोला हुआ है कि जब भी आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो कम से कम उसके चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर आपके सामने होना चाहिए आपकी टेबल पर, और आपके पास उसका पाठ्यक्रम होना चाहिए, सिलेबस होना चाहिए, और उस पर आपको विस्तार से एक तरह से ध्यान देने की ज़रूरत रहती है कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आ रहे हैं, समझ रहे हैं आप लोग। तो मुझे लगता है कि आप लोग बेहतर स्कोर कर पाएंगे। और लूसेंट में आपने देखा है कि जीके जीएस के लिए लूसेंट एक अच्छी बुक मानी जाती है, और आप लोगों की मांग भी थी कि नई जो लूसेंट आई हुई है लेटेस्ट उसे कवर करना चाहिए, और इसमें आप देखेंगे कि एक बड़ा हिस्सा हम लोग कवर कर चुके हैं। इसमें लास्ट टॉपिक है आपका विविध। इसमें एक तरह से आप देखिए सामान्य जानकारी आप लोगों को देखने को मिलेगी, और इस टॉपिक से आज की क्लास से आप देखिए कि दो तीन क्वेश्चंस हर परीक्षा में आपके आते रहते हैं। और अगर आप लोगों को पुरानी क्लासें देखनी हुई है तो लूसेंट बुक रिव्यू रिव्यू के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें सभी क्लासें आपकी क्रम से डली हुई है। ठीक है, आज हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे भारत के प्रमुख, भारत की जो प्रथम महिला किस किस पद पर रही हैं, यानी कि कहने का मतलब है इसमें हम लोग देखेंगे कि भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन सी है, पहली मुख्यमंत्री कौन है, प्रधानमंत्री कौन है, इस तरह की तमाम आप देखेंगे आंकड़े हम लोग देखेंगे। भारत में प्रथम पुरुष देखेंगे, पहले राज्यपाल, पहले प्रधानमंत्री, इस तरह की। ठीक है, भारत में प्रथम अन्न, भारत में सर्वाधिक बड़ा लंबा और ऊंचा, विश्व में प्रथम, विश्व में सर्वाधिक बड़ा छोटा लंबा ऊंचा, प्रमुख देशों के राष्ट्रीय चिन्ह, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं, प्रमुख देशों के स्मारक, राष्ट्रीय स्मारक, मानचित्र की रेखाएं, प्रमुख देशों की समाचार एजेंसियां, प्रमुख देशों के सरकारी दस्तावेज, विभिन्न देशों के राजनीतिक दल, प्रमुख चिन्ह और प्रतीक, प्रमुख देशों के राष्ट्रीय पशु पक्षी, विश्व की अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवाएं देखेंगे, विश्व के प्रमुख समाचार पत्र और प्रकाशन स्थल, विश्व की प्रमुख गुप्तचर एजेंसियां, विभिन्न देशों की संसद के बारे में बात करेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में भी बात करेंगे, विश्व के कुछ अन्य प्रमुख संगठन हैं। और आप देखिए कि कोई भी आप लोग स्टेट PCS सिविल सर्विस में आप लोग देखिए, इनमें भी आपके संगठनों से क्वेश्चंस आते रहते हैं।
महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें जाइए, आप लोग विस्तार से बात किया हुआ है सभी संगठनों को, डब्ल्यू एच ओ, फिर डब्ल्यू टी ओ, यू एन, इस तरह की तमाम संगठनों को। विश्व के प्रमुख संगठन, उनके मुख्यालय, समकालीन संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, समकालीन संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय दशक, महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस, भारत के प्रमुख पर्यटक स्थल, पर्यटन स्थल और भारत के विश्व विरासत स्थल, भारत की प्रतिरक्षा, भारत के सैनिक प्रशिक्षण संस्थान, भारत की आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था, प्रमुख राज्यों की स्थापना दिवस, भारत के प्रमुख शोध संस्थान, भारत के प्रमुख वाद्य यंत्र और उनके वादक, प्रमुख शास्त्रीय नृत्य और उनके कलाकार, भारत के सांस्कृतिक संस्थान और स्थापना, समाधि स्थल, राज्यों में से संबंधित लोक नृत्य, प्रमुख व्यक्तियों के लोकप्रिय उपनाम, प्रमुख व्यक्तियों से संबंधित स्थान, प्रमुख पुरस्कार और सम्मान, राष्ट्रीय पुरस्कार, दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति, भारत रत्न से सम्मानित व्यक्ति, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित साहित्यकार, महान कार्यों से संबंधित व्यक्ति, प्रमुख लेखक और उनकी पुस्तक। इन सभी पर हम लोग आज बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अब हम शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं और भारत में प्रथम महिलाओं के बारे में देखते हैं। महिलाएं प्रथम पद पर किस किस पद पर रही हैं। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम आपको बताना है। तो भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति की बात होती है तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, ठीक है। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री की देखें तो इंदिरा गांधी, और अभी तक आप सभी जानते हैं राष्ट्रपति हो या प्रधानमंत्री पद पर एक ही महिला हुई जो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, और एक ही राज्यपाल राष्ट्रपति महिला हुई वो भी आपकी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार, लोकसभा की प्रथम महिला महासचिव स्नेह स्नेहलता श्रीवास्तव, भारत की प्रथम महिला राज्यसभा उपसभापति वाय वायलेट अल्वा, भारत की प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री राजकुमारी अमृत कौर, भारत की प्रथम महिला सांसद राधाबाई सुबार सुब्बारायन और भारत की प्रथम महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की थी। आप लोगों को बताना है आपके राज्य में सबसे पहली महिला राज्यपाल कौन सी रही है और मुख्यमंत्री कौन रही हैं, ठीक है। UPSC की प्रथम महिला अध्यक्ष रोज मिलियन बैथ्यू, भारत की प्रथम महिला शासिका रजिया सुल्तान, भारत की प्रथम महिला ias अन्ना जॉर्ज, भारत की प्रथम महिला आईपीएस किरण बेदी साहब, प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की थी मुख्यमंत्री, ठीक है। और किसी राज्य की विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष हरियाणा की उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में श्रीमती सन्नो देवी, प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष doctor Annie Besant, doctor Annie Besant, supreme court की प्रथम महिला न्यायाधीश मीरा साहेब फातिमा बेबी, उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश सी लीला सेठ हिमाचल प्रदेश की थी। देश की प्रथम महिला सत्र न्यायाधीश अन्ना चांडी ये केरल की। अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला नीरज नीरजा भानोट। संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला भारतीय राजदूत विजया लक्ष्मी पंडित। इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला आरती शाह। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला मदर टेरेसा। एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली प्रथम महिला ए बछेंद्री पाल। मिस वर्ल्ड बनने वाली प्रथम भारतीय महिला कुमारी रीता फरिया। एवरेस्ट पर लगातार दो बार चढ़ने वाली प्रथम महिला संतोष यादव महिला है, ठीक है। मिस यूनिवर्स बनने वाली प्रथम महिला सुष्मिता सेन। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम महिला श्रीमती इंदिरा गांधी। ग्रांड ज्ञानपीठ पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला आशापूर्णा देवी। अर्जुन पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला एल लम्सडेन हॉकी में 1961 की बात है। ओलंपिक में हो कोई पदक पाने वाली प्रथम महिला कर्णम मल्लेश्वरी कांस्य पदक जीता था। अर्जुन एवं राजीव गांधी खेल रत्न दोनों पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कुंजरानी ग्रांड ओल्ड लेडी। प्रथम महिला मेयर तारा चेरियन चेन्नई की थी। प्रथम महिला स्नातक प्रतिष्ठा कामिनी रॉय अठारह सौ छियासी में। प्रथम महिला स्नातक कादम्बिनी गांगुली और चंद्रमुखी वासु। प्रथम महिला फिजिशियन अन्नदी बाई गोपाल राव जोशी। प्रथम महिला सर्जन डॉक्टर परामा मुखर्जी। भारतीय रेल की प्रथम महिला ड्राइवर सुरेखा शंकर यादव। वायुसेना में प्रथम महिला पायलट हरिता कौर दयाल। प्रथम महिला एयरवेज पायलट दुर्गा बनर्जी। कौन? दुर्गा बनर्जी। फिर आप देखेंगे कि प्रथम महिला लेफ्टिनेंट जनरल पुनीत अरोड़ा। पुनीत अरोड़ा। प्रथम महिला air vice marshal P Bandopadhyay. प्रथम महिला chairperson of Indian Airlines Sushma Chawla. अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कल्पना चावला अमेरिकी नागरिक। ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला भानु अथैया। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला कमलजीत सिंह संधू। दक्षिण दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला रीना कौशल धर्म सक्तु। सात प्रमुख सागर तैरकर पार करने वाली प्रथम महिला बुला चौधरी। गोबी रेगिस्तान पार करने वाली प्रथम महिला सुचेता कड़े थानकर। राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव बी एस रामादेवी। राज्यसभा के लिए नामांकित होने वाली प्रथम महिला फिल्म अभिनेत्री नरगिस दत्त। कौन? नरगिस दत्त। अंटार्कटिका पहुंचने वाली प्रथम महिला मेहर मूसा। साहित्य अकादमी पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला अमृता प्रीतम। ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम महिला मैरी लीला राव। राष्ट्रीय सिनेमा की प्रथम अभिनेत्री देविका रानी रोरिक। राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष महिला अध्यक्ष जयंती पटनायक। दूरदर्शन समाचार वाचक प्रथम महिला पीतिमा पीतिमा पुरी।
ओलंपिक बैडमिंटन महिला में रजत पदक जीतने वाली व विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में महिला एकल का खिताब जीतने वाली प्रथम महिला पीवी सिंधु। ओलंपिक बैडमिंटन महिला में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला साइना नेहवाल। ओलंपिक महिला कुश्ती में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला साक्षी मलिक 2000 साक्षी मलिक 2016 की रियो ओलंपिक में। ओलंपिक में मुक्केबाजी में महिला में संग ए, आप देखेंगे कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला ए मैरी कॉम 2012 के लंदन ओलंपिक में। प्रथम महिला विदेश सचिव चौकीला अय्यर। दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम महिला मैताली राज। ओलंपिक की जिमना जिम्नास्टिक प्रतिस्पर्धा के लिए क्वालिफाई करने वाली प्रथम महिला दीपा कर्माकर। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सदस्य बनने वाली प्रथम भारतीय महिला नीता अंबानी। लगातार दो ओलंपिक में पदक जीतने वाली प्रथम महिला पीवी सिंधु। पैरालंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला अवनी लेखरा। एशियाड में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला विनेश फोगाट। नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला डॉक्टर अमृता पटेल, उन्नीस सौ बानवे की बात है। व्यक्तिगत ट्रैक मुकाबले में ओलंपिक फाइनल तक पहुँचने वाली प्रथम महिला पीटी उषा। तो आप देखिए कि महिलाएँ अब किसी क्षेत्र में कम नहीं है, ठीक है। फिर आप देखेंगे भारत में प्रथम पुरुष, भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck, Bharat का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय लॉर्ड केनिंग था। भारत का अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन था। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत का प्रथम एवं अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। इन चार पाँच पॉइंटों को याद रखिए, इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया है। भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck, फिर आप देखिए भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय, क्योंकि आप देखिए जिसे गवर्नर जनरल कहते थे ना, उसे आगे चल के आप देखेंगे वायसराय कहा जाने लगा था, तो लॉर्ड केनिंग। फिर आप देखेंगे अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन, और फिर आप देखिए गवर्नर जनरल कहने लगे भारत का, तो लॉर्ड माउंटबेटन हुआ। और स्वतंत्र भारत का प्रथम और अंतिम ये चक्रवर्ती राजगोपालाचारी साहब थे। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रथम भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल। याद रखिए उप प्रधानमंत्री शब्द का उल्लेख कहीं संविधान में आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री अबुल कलाम आजाद, भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने वाले प्रथम मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी, 1950 की बात है। प्रथम chief of air staff a staff air marshal sir Thomas Amherst.
भारत का प्रथम वायु सेना अध्यक्ष एयर मार्शल एस मुखर्जी। भारत का प्रथम नौसेना अध्यक्ष vice admiral R D Katari. प्रथम chief of army staff general M Rajendra Singh. स्वतंत्र भारत का प्रथम commander in chief general Cariappa. प्रथम फील्ड मार, मार्शल ये आप देखेंगे जनरल मानिक सो। लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष गणेश वासुदेव मावलंकर। भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन। भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश हीरालाल जे कानिया। स्वतंत्र भारत में जन्मे 29 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश ए न्यायमूर्ति सरोज होमी कपाड़िया। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश अध्यक्ष डॉक्टर नागेंद्र सिंह। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम न्यायाधीश वेनेगल रामाराव। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी। राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भारत की स्वतंत्रता के प्रस्ताव पेश करने वाला प्रथम व्यक्ति हसरत मोहानी। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति भारतीय रविन्द्रनाथ ठाकुर। भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक सीवी रमन भौतिकी के क्षेत्र में। मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले प्रथम भारतीय आचार्य विनोबा भावे साहब। स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय Saifuddin Kitchlew. Golden globe golden globe award जीतने वाला प्रथम ए प्रथम भारतीय ए आर रहमान। भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी नागरिक खान अब्दुल गफ्फार खान। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति श्री शंकर कुरूप। आईसीएस में सफल होने वाले प्रथम भारतीय सत्यनाथ ठाकुर टैगोर। ठीक है, अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम भारतीय राकेश शर्मा। इंग्लिश चैनल को पार करने वाला प्रथम भारतीय मिहिर सेन। पंडित जवाहरलाल नेहरू के मंत्रिमंडल में श्यामा प्रसाद मुखर्जी कैबिनेट मंत्री थे और उन्नीस सौ इक्यावन में इन्होंने भारतीय जनसंघ की स्थापना की थी। तो उस समय भी आप देखेंगे इनका काफी बोलबाला था। पार्क स्ट्रीट तैराकी प्रतियोगिता जीतने वाला प्रथम भारतीय वैद्यनाथ। बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाला भारतीय शेरपा फू दोरजी, 9 मई उन्नीस सौ चौरासी की बात है। भारत का भ्रमण करने वाला प्रथम चीनी यात्री फायान। मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज हॉकिंस। भारत आने वाला प्रथम अमेरिकी राष्ट्रपति ड्वाइट डेविड आइजनहावर। भारत आने वाला प्रथम विदेशी ब्रिटिश प्रधानमंत्री हेराल्ड एम सी मिलोन। भारत आने वाले प्रथम रूसी प्रधानमंत्री निकोलाई ए बुल्गारिन। प्रथम भारतीय पायलट जे आर डी टाटा। ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी अभिनव बिंद्रा 10 मीटर एयर राइफल में 2008 में। ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय दादा भाई नौरोजी। भारत में प्रथम समाचार पत्र शुरू करने वाला व्यक्ति जेम्स ए हिक्की। भारत में पेंटिंग पेज का प्रचलन करने वाला प्रथम व्यक्ति जेम्स ए हिक्की। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाला प्रथम भारतीय प्रकाश पादुकोण कांस्य पदक उन्नीस सौ तिरासी की बात है।
एथलेटिक्स में ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाला प्रथम भारतीय नीरज चोपड़ा जेवलिन थ्रो 2020 में। भारत का प्रथम रक्षा स्टाफ प्रमुख सीडीएस जनरल बिपिन रावत। और एक बात याद रखिएगा, आपको मालूम है कि जो ओलंपिक हुए थे आपके टोक्यो जापान में, ये 2020 के थे, 21 में हुए थे, कोरोना महामारी के कारण आगे बढ़ा के करवाए गए, ठीक है। भारत में प्रथम देख लीजिए, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा, भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी आईएनएस चक्र, भारत का प्रथम पनडुब्बी आईएनएस कावेरी, भारत का प्रथम विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत, भारत का प्रथम मध्यम दूरी वाला मिसाइल अग्नि, भारत का प्रथम प्रक्षेपास्त्र पृथ्वी, भारत का प्रथम आणविक केंद्र तारापुर, भारत का प्रथम खुला विश्वविद्यालय आंध्र प्रदेश खुला विश्वविद्यालय, प्रथम एशियाई खेल का आयोजन दिल्ली उन्नीस सौ इक्यावन में, भारत का प्रथम विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय, भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र नई दिल्ली में, देश में पहली बार दूरदर्शन के रंगीन कार्यक्रम का प्रसारण 15 अगस्त उन्नीस सौ बयासी में हुआ था। प्रथम मूक फिल्म राजा हरिश्चंद्र, निर्माता थे इसके फाल्के उन्नीस सौ बारह। प्रथम बोलती फिल्म आलम आरा आदेसर ईरानी उन्नीस सौ इकतीस की भारत है। भारत की पहली टेक, टेक्निकल फिल्म झांसी की रानी, भारत की प्रथम three D film my dear Kuttichathan, प्रथम प्रायोजित सीरियल हम लोग उन्नीस सौ चौरासी में, भारत के प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट सत्रह सौ अस्सी की बात है, प्रथम महिला रोजगार कार्यालय जयपुर में, भारत का प्रथम हार्ड स्पीड ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क की शुरुआत इडुक्की केरल में। भारत में आप देखेंगे सर्वाधिक बड़ा लंबा ऊंचे सबसे लंबा सड़क पुल भूपेन हजारिका सेतु, सबसे बड़ा पशुओं का मेला सोनपुर बिहार में, सबसे ऊंची मीनार कुतुब मीनार दिल्ली की, सबसे बड़ी झील वुलर झील जम्मू कश्मीर की, सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध भाखड़ा बांध पंजाब में, सबसे बड़ा रेगिस्तान थार रेगिस्तान, सबसे बड़ा गुफा मंदिर कैलाश मंदिर एलोरा का, सबसे बड़ी बड़ा चिड़ियाघर जूलॉजिकल गार्डन कोलकाता, सबसे बड़ी मस्जिद जामा मस्जिद दिल्ली की, सबसे ऊंची चोटी गॉडविन ऑस्टिन केटू, सबसे लंबी सुरंग सड़क यह जम्मू को श्रीनगर से जोड़ती है, चेनानी ना, नासरी सुरंग 9.2 किलोमीटर की है जम्मू एन एच चवालीस पर, पूर्व नाम है इसका एन एच वन ए। सबसे लंबी सुरंग रेलवे का बनिहाल रेल सुरंग ये पीर पंजाल में ग्यारह दशमलव दो सौ पंद्रह किलोमीटर जम्मू कश्मीर में। सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा पश्चिम बंगाल, सबसे अधिक वनों का राज्य मध्य प्रदेश, सबसे बड़ा कॉरिडोर रामेश्वरम मंदिर ये तमिलनाडु में, सबसे ऊंचा झरना पाँच सौ चार सौ पचपन मीटर ऊंचा कुचिकला बराह नदी कर्नाटक में, सबसे लंबी सड़क ग्रैंड ट्रंक रोड, सबसे ऊंचा दरवाजा बुलंद दरवाजा, सबसे लंबी नदी गंगा नदी, सबसे बड़ा अजायब अजायब घर कोलकाता अजायब घर, सबसे बड़ा गुम्बज गोल गुम्बज बीजापुर का है।
कहाँ का है? बीजापुर का। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम मेघालय का है। सबसे बड़ा लीवर पुल ए हावड़ा ब्रिज कोलकाता का। सबसे लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर राजस्थान में। सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म गोरखपुर उत्तर प्रदेश का है, एक दशमलव तीन किलोमीटर का। सबसे विशाल स्टेडियम युवा भारती साल्ट लेक कोलकाता में। सबसे अधिक आबादी वाला शहर मुंबई महाराष्ट्र का। सर्वाधिक शहरी क्षेत्र वाला राज्य महाराष्ट्र। सबसे लंबा रेल मार्ग डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह मुंबई महाराष्ट्र। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग राष्ट्रीय राजमार्ग चवालीस। सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य गुजरात। खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील चिल्का झील उड़ीसा में है। मीठे पानी की सबसे बड़ी झील वुलर झील जम्मू कश्मीर में है। भारत की सबसे लंबी सहायक नदी यमुना नदी। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी। सबसे लंबा बांध 26 किलोमीटर हीराकुंड बांध उड़ीसा में है। सबसे ऊंचा बांध ये दो सौ साठ दशमलव पाँच किलोमीटर टेहरी बांध उत्तराखंड में। भारत का सर्वोच्च सौर सम्मान परमवीर चक्र। भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न। सबसे बड़ा गुरुद्वारा स्वर्ण मंदिर अमृतसर में। सबसे बड़ा गिरजाघर सेंट कैथेड्रल गोवा में। सबसे ऊंचा टीवी टावर पीतमपुरा नई दिल्ली में। सबसे लंबी तटरेखा वाला दक्षिण भारत का राज्य आंध्र प्रदेश 1100 किलोमीटर। सबसे लंबा समुद्र तट मरीना बीच चेन्नई में। सबसे अधिक मार्ग बदलने वाली नदी कोसी नदी। सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद वल्लभ पंत सागर। सबसे गहरी नदी घाटी भागीरथी व अलकनंदा। डेल्टा ना बनाने वाली सबसे बड़ी नदी नर्मदा और ताप्ती। सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित युद्ध स्थल सियाचिन ग्लेशियर। सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली ब्रह्मपुत्र नदी असम में। सबसे बड़ा तारामंडल बिरला प्लेनेटोरियम कोलकाता में। सबसे ऊंचा हवाई पतन लेह लद्दाख में। सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल में राजस्थान। सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल में कच्छ गुजरात। सबसे तेज चलने वाली ट्रेन गतिमान एक्सप्रेस। सबसे ऊंची मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी ये गुजरात में आपको देखने को मिलेगी। कहाँ? गुजरात में देखने को मिलेगी। भूपेन हजारिका पुल की लंबाई आप देखें तो 9.15 किलोमीटर है और चौड़ाई 12.9 मीटर है। यह ब्रह्मपुत्र से निकलने वाली लोहित नदी पर बना हुआ है, जो असम के डोला और अरुणाचल प्रदेश के सादिया को जोड़ता है। इसका निर्माण पीपीपी के तहत नवयुग इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड ने किया। इसमें आप देखेंगे बारह दो हजार छप्पन करोड़ की लागत आई है। इसे पत्नी टॉप सुरंग के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इस सुरंग का नया नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग रखा गया है। इसका आरंभ बनिहाल से और अंत हिल्लर शाहाबाद में होता है। इसका संचालन भारतीय रेल है। भागीरथी और भील भीलंगना नदी के संगम पर है। गुजरात का कच्छ गुजरात का कच्छ जिला का क्षेत्रफल आप देखेंगे पैंतालीस हजार छह सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर है और लद्दाख का क्षेत्रफल आप देखेंगे पैंतालीस हज़ार एक सौ दस वर्ग किलोमीटर है, इसलिए कच्छ भारत का सबसे बड़ा जिला है। Statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की मूर्ति है, जिसे आप देखें तो देश भर में किसानों से लेकर इकट्ठा लेकर इकट्ठा किए गए लोहे से बनाया गया है। यह विश्व में अब तक की सबसे ऊंची मूर्ति है, एक सौ बयासी मीटर की। इसमें गुजरात के वडोदरा के पास नर्मदा जिले में स्थित सरदार बांध से तीन दशमलव पाँच किलोमीटर नीचे की तरफ है। राजपीपला के निकट साधु बेट नामक नदी द्वीप पर स्थापित है। इस मूर्ति का डिजाइन पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित मूर्तिकार राम वनजी सुतार ने किया है। अटल टनल या रोहतांग टनल समुद्र तल से दस हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित यह विश्व की सबसे बड़ी सुरंग है। यह सुरंग हिमाचल प्रदेश में मना, मनाली लेह राजमार्ग को रोहतांग दर्रे पूर्व पूर्वी पीर पंजाल श्रेणी के नीचे बनाई गई है। इसकी लंबाई नौ दशमलव दो जीरो दो किलोमीटर है। ये आप देखिए विश्व में प्रथम एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति शेरपा तेनजिंग, ये भारत व सर एडमंड हिलेरी न्यूजीलैंड के थे। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति रॉबर्ट पेरी यूएसए का था। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति एमुंडसेन ए नॉर्वे का। विश्व का पहला धर्म सनातन धर्म। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम महिला ए कैरोलिन मिकलसन। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला वाली प्रथम महिला फ्रेंड फिफ्ट कनाडा की। चैलेंजर गर्त में छत्तीस हजार दो सौ फीट नीचे तक पहुंचने वाली प्रथम महिला कैथी सुलेमान अमेरिका की थी। पुस्तक मुद्रित करने वाला देश चीन। कागजी मुद्रा जारी करने वाला देश पहला देश चीन। सिविल सेवा प्रतियोगिता शुरू करने वाला पहला देश चाइना। संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति जॉर्ज वाशिंगटन। प्रथम ब्रिटेन का प्रथम प्रधानमंत्री रॉबर्ट वालपोल। इन्हें भी याद रखिए, इनसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। संयुक्त राष्ट्र का संघ का प्रथम महासचिव ट्रगवेली नॉर्वे के थे। शिक्षा को अनिवार्य करने वाला प्रथम देश प्रसा। प्रथम फुटबॉल विश्व कप जीतने वाला देश उरुग्वे। संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश संयुक्त राज्य अमेरिका। पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल मोहम्मद अली जिन्ना। गुटनिरपेक्ष आंदोलन के प्रथम सम्मेलन का आयोजन स्थल बेलग्रेड। चीन पहुंचने वाला प्रथम यूरोपीय यूरोपियन मार्को पोलो। वायुयान से पहली उड़ान भरने वाला व्यक्ति राइट बंधु। विश्व के चारों ओर समुद्री यात्रा करने वाला प्रथम व्यक्ति फर्डिनेंड मैगलन। चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश संयुक्त राज्य अमेरिका। कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपण करने वाला प्रथम देश रूस रसिया। आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन करने वाला देश प्रथम देश यूनान। कौन सा? यूनान, इसे भी याद रखिए। चीन गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर सन यात सेन। प्रथम नगर जिस पर परमाणु बम गिरा था हिरोशिमा जापान का, 1945 की बात हो रही है। सर्वाधिक पशु वाला देश भारत। विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय तक्षशिला विश्वविद्यालय, ये 800 बीसी पहले की बात है, ठीक है, ईसा पूर्व की। चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति नील आर्मस्ट्रांग यूएसए के थे। अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति मेजर यूरी गागरिन रूस के थे। अंतरिक्ष में तैरने वाला प्रथम व्यक्ति एलेक्सी लेनोव रूस के। अंतरिक्ष में भेजा जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष शटल कोलंबिया। इंग्लैंड की प्रथम महिला प्रधानमंत्री मार्गरेट थैचर। किसी मुस्लिम देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान। विश्व में किसी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री एस भंडार नायके श्रीलंका। अंतरिक्ष में जाने वाला वाली प्रथम महिला वेलेंटीना तेरेसेकोवा रूस। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जुंको तेबेई ये जापान की थी। और ब्रिटेन की ब्रिटेन की पहली पहली रानी जैन जैन और संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला सभापति विजयालक्ष्मी पंडित। भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम यूरोपवासी सिकंदर। विश्व में किसी देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति मारिया एस्टेला रजावेल अर्जेंटीना की। अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुँचने वाला वाली प्रथम महिला कैरोलिन मिकलसन। पृथ्वी का मानचित्र बनाने वाला प्रथम व्यक्ति अनेकजीमेंडर। विश्व को संकलन करने वाला प्रथम व्यक्ति एसपीओसिप्स एथेंस। सर्वाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति रिचर्ड वास। विंबलडन ट्रॉफी जीतने वाला पहला एशियन व्यक्ति आर्थर एस। साहित्य के प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति प्रोधोसली। शांति के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति जॉन हेनरी दुनांत और फेडरिक बासी। भौतिक विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति डब्ल्यू के रोएंटजेन। रसायन विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति जे एच वेंट हॉप। चिकित्सा विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार पाने वाले सम्मानित व्यक्ति ए ई ई वॉन बेहरिंग। अर्थशास्त्र इकोनॉमी में इकोनॉमी में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति ये थे रेगनर फ्रेश और जॉन टिनबर्गन। इंग्लिश चैनल तैरकर जाने वाले प्रथम पार करने वाले वाली प्रथम महिला गर्टरूड एडरले। ऐच्छिक मृत्यु का अधिकार प्रदान करने वाला करने वाला विश्व का प्रथम देश नीदरलैंड, हॉलैंड। बैंक नोट जारी करने वाला पहला देश स्वीडन। रोबोट सोफिया की को नागरिकता देने वाला प्रथम देश सऊदी अरब। अमेरिका की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री सैली राइट। तक्षशिला विश्वविद्यालय से संबंधित कुछ विद्वान थे व्याकरण शास्त्री पाणिनि, अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य, चिकित्सक चरक। अब देखिए हम लोग शिक्षा के मामले में दुनिया भर से हमारे यहाँ लोग आते थे। अब आप देखिए इस समय हम लोग बाहर में जा रहे हैं देश में। विश्व में सर्वाधिक बड़ा छोटा लंबा, सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया, सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया, सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर, सबसे गहरा प्रशांत महासागर, सबसे बड़ा नगर क्षेत्रफल में लंदन ग्रेट ब्रिटेन का, सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल में रूस है, सबसे छोटा देश क्षेत्रफल में वेटिकन सिटी, सर्वाधिक जनसंख्या चाइना में, सर्वाधिक निर्वाचक संख्या का देश भारत है, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व अंटार्कटिका की है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश सिंगापुर, सर्वाधिक आबादी वाला नगर टोक्यो जापान, सबसे कम आबादी वाला नगर वेटिकन सिटी, सबसे लंबी सीमा वाला देश कनाडा, सबसे छोटी सीमा वाला देश जिब्राल्टर।
जिब्राल्टर। और सर्वाधिक सीमाओं वाला देश चीन, चौदह देशों से सीमा लगती है। सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड, सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप, सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया, सबसे बड़ा नदी द्वीप मजुली ब्रह्मपुत्र नदी असम में, सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन भारत में, सबसे लंबी नदी नील नदी मिस्र में, सबसे बड़ी नदी चौड़ी व बहाव की दृष्टि से अमेजन दक्षिण अमेरिका में, सबसे छोटी नदी डी नदी संयुक्त राज्य अमेरिका में, सबसे बड़ा सागर दक्षिण चीन सागर, सबसे विशाल उपसागर हडसन उपसागर, सबसे छोटी पक्षी हमिंग बर्ड, सबसे लंबी सहायक नदी मेडिरा अमेजन की सहायक नदी, सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी राइन नदी जर्मनी की, अंतरसागरीय नदी क्रोमवेल धारा, सबसे लंबा मुहाना ओम नदी का मुहाना रूस, सबसे व्यस्त नहर नील नहर, सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर रूस में, सबसे बड़ी ताजे पानी की झील सुपीरियर झील अमेरिका में, सबसे गहरी झील बैकाल झील रूस में, झील के अंदर झील मे मेनेटू कनाडा में, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील नौकायन टिटिकाका दक्षिण अमेरिका में, सबसे बड़ा लेगून लेगोआ डॉस पेटोस ब्राजील में, सबसे ऊंचा जलप्रपात झरना साल्टो एंजल कैरोना नदी वेनेजुएला में, सबसे चौड़ा जलप्रपात खोन जलप्रपात लाओस में, सबसे बड़ा जलडमरू डेविस जलडमरू ग्रीनलैंड और बैफिन एवं बैफिन द्वीप, सबसे बड़ा सकरा जलडमरू यूनान और यूबिया द्वीप के मध्य एंजिन सागर में, सबसे बड़ा गल्फ मैक्सिको का गल्फ, सबसे विशाल जलसंधि टारटार जलसंधि रूस और सखालिन द्वीप के मध्य, सबसे चौड़ी जलसंधि डेविस जलसंधि ग्रीनलैंड व बैफिन द्वीप के मध्य, सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट हिमालय नेपाल के बीच, सबसे ऊंची पर्वतमाला हिमालय एशिया में, एशिया में आप देखते हैं सबसे ऊंची पर्वतमाला एंडीज दक्षिण अमेरिका में, सबसे ऊंचा पठार पामीर तिब्बत का पठार, सबसे नीची पहाड़ी बुकिट टॉमसन ब्रुनेई में, सर्वाधिक ऊंचा ज्वालामुखी माउंट कोटोपैक्सी इक्वाडोर दक्षिण अमेरिका में, सबसे विशाल ज्वालामुखी मोना लोआ हवाई द्वीप में, सबसे ऊंचा बांध न्यू रेक ये तीन सौ चार मीटर है तजिकिस्तान में, सबसे बड़ा बांध कंक्रीट ग्रांड कुली बांध कोलंबिया नदी अमेरिका में, सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म गोरखपुर में उत्तर प्रदेश भारत में, सबसे बड़ा railway station Grand Central Terminal New York में, सबसे लंबी रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित स्टेशन सुंदौर बोलीविया में, सबसे बड़ी रेल सुरंग गोटहार्ड हार्ड एक आप देखेंगे संतावन दशमलव जीरो नौ किलोमीटर स्विट्जरलैंड में, सबसे बड़ी सड़क ली, लीडल नॉर्वे में ये बारह चौबीस दशमलव इक्यावन किलोमीटर है, सबसे ऊंची सड़क ए लेह मनाली मार्ग भारत में। सबसे बड़ा राजमार्ग ट्रांस कैनेडियन राजमार्ग। सबसे ऊंचा नगर बेने वेनचुआन तिब्बत में। सबसे ऊंची राजधानी लापाज बोलीविया की। सबसे विशाल दलदल प्रीपेड दलदल साइबेरिया क्षेत्र में। सबसे बड़ा रेगिस्तान ए सहारा अफ्रीका में। सब एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान गोबी मंगोलिया में। सबसे ठंडा प्रदेश बॉस्टॉल अंटार्कटि अंटार्कटिका में। सबसे बड़ी मस्जिद मस्जिद अल हराम मक्का सऊदी अरब में। सबसे ऊंची मस्जिद सुल्तान हसन मस्जिद काहिरा मिस्र में। सबसे ऊंची मीनार कुतुब मीनार भारत में। सबसे बड़ा गिरजाघर ये आप देखेंगे basilica of Saint Peter Vatican. सबसे बड़ा महल वेटिकन सिटी पैलेस इटली में। सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा ये आठ सौ उनतीस दशमलव चौरासी मीटर। सबसे लंबी दीवार चीन की दीवार। सबसे बड़ा stadium Star Hope stadium Prague check में। सबसे बड़ा indoor stadium Superdome Louisiana USA में। सर्वाधिक वर्षा का स्थान मासिनराम मेघालय भारत में। सबसे बड़ा घंटाघर the Great Bell of Moscow रूस में। सबसे बड़ा बंदरगाह न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में। सबसे बड़ा हवाई अड्डा खालिद हवाई अड्डा रियाद में। सर्वाधिक बुद्धिमान पशु चिंपाजी। सबसे विशाल मंदिर अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया में। सबसे बड़ी मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी ये भारत में। सबसे बड़ा संग्रहालय ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में। सबसे बड़ा पुस्तकालय कांग्रेस पुस्तकालय वॉशिंगटन यूएसए में इसकी स्थापना सन 1800 में हुई थी। सबसे बड़े चिड़ियाघर क्रूगर नेशनल पार्क दक्षिण अफ्रीका में। सबसे बड़ा महाकाव्य महाभारत। सबसे बड़ा park Bull Buffalo National Park Canada में। सबसे बड़ा प्लेटेड प्लेनेटोरियम मिया मियाजाकी जापान में। सबसे बड़ा राजप्रसाद इंपीरियल पैलेस टोक्यो में। सबसे बड़ी कार्यालयी इमारत पेंटागन संयुक्त राज्य अमेरिका में। सबसे लंबा वृक्ष सिकोया का वृक्ष कैलिफोर्निया में। सबसे ऊंचा पशु जिराफ। सबसे विशालतम पशु ब्लू हेल। सबसे बड़ा पक्षी ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग। ये तो आप लोगों ने देखा होगा। प्रमुख देशों के आपके राष्ट्रीय चिन्ह हैं। भारत का अशोक स्तंभ, तुर्की का चांद तारा, डेनमार्क का समुद्र तट, नॉर्वे का शेर, बांग्लादेश का वाटर लिली, फ्रांस का लिली, नीदरलैंड का शेर, ईरान का गुलाब का फूल, यूके का गुलाब का फूल, स्पेन का ईगल, यूएसए का गोल्डन रॉड, जापान का गुलदाउदी उदी, इटली का सफ़ेद लिली, कनाडा का मेपल लीफ, ऑस्ट्रेलिया का वेटल और रूस का डबल हेडर ईगल, न्यूजीलैंड का कीवी सदर्न क्रॉस ऑफ फंड। भारत में ने अशोक के स्तंभ के शेष भाग को राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया है। अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। मैकमोहन रेखा ये भारत चीन के बीच, रेड क्लिफ रेखा भारत पाकिस्तान, हिंडनबर्ग रेखा जर्मन और पोलैंड, अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तर कोरिया दक्षिण कोरिया, मैगिनोट रेखा जर्मनी फ्रांस, उनचासवीं समांतर रेखा यूएसए कनाडा, मैनरहीम मैनरहीम रेखा रूस फिनलैंड, डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान। ठीक है, प्रमुख देशों के राष्ट्रीय स्मारक देख लीजिए। झुकी हुई मीनार पीसा, पीसा में है और इटली की है। क्रेमलिन मास्को में है, रूस। पार्थनान एथेंस में, यूनान। Imperial Palace Tokyo, Japan. Great Wall उत्तर चीन, चीन। ओपेरा हाउस सिडनी में, ऑस्ट्रेलिया। पिरामिड गीजा मिस्र। Eiffel Tower Paris, France. पवन चक्की कैंडर डिज Denmark. Statue of Liberty New York और यूएसए में ताजमहल आगरा में भारत। ठीक है, मानव चित्त की रेखा है सम लवण रेखा। मानचित्र पर खींची गई वह रेखा जो महासागर में उन स्थानों को मिलाती है जहां पर समान लवणता पाई जाती है। समदाब रेखाएं समान वायुदाब वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखा है, समदाब रेखाएं कहलाती हैं। समगहरी रेखा है समान गहराई के समुद्र स्थलों को जोड़ने वाली रेखाएं सम गहरी रेखाएं कहलाती हैं। समुच्च रेखाएं समान ऊंचाई वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाएं समुच्च रेखाएं कहलाती हैं। समवर्षा दर्शन रेखा समान वर्षा वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखाओं को समवर्षा दर्शक रेखा कहते हैं। समान रेखा वह रेखा जो मानचित्र की उन रेखाओं को मिलाती है जहां किसी निश्चित तत्व का मान बराबर हो। समधूप रेखा वह रेखा जो धूप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाती हुई खींची जाती है। समताप रेखा मानचित्र पर समान तापमान के स्थानों को मिलाने मिलाते हुए खींची गई रेखा समताप रेखा कहलाती है। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। ये आपकी प्रमुख देशों की समाचार एजेंसियां हैं, इन्हें भी याद रखा करिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। यूएस देश हो गए और एजेंसी हो गई। USA Associated Press AP, Britain Reuters, रूस तास, Malaysia Bernama, Italy ANSA, Israel इतीम, France A F P, Bharat Press Trust of India PTI, Bharat Samachar Bharati भी है, चीन Xinhua, Japan Kyodo, Indonesia Antara, Iran IRNA, Germany DPA, फिलिस्तीन वफा, कौन सी वफा, ऑस्ट्रेलिया एएपी, रूस नो नोवोस्ती, पाकिस्तान यूपीपी और मिस्र मैना, भारत यूनिवार्ता, Bharat United News of India, USA Unite United Press International UP. प्रमुख देशों के सरकारी दस्तावेज ग्रीन बुक ए इटली और ईरान की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन, ऑरेंज बुक नीदरलैंड सरकार की रिपोर्ट या प्रकाशन, राइट बुक पुर्तगाल, चीन व जर्मनी की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन, राइट पेपर ये ब्रिटेन और भारत सरकार की किसी विशेष विषय पर रिपोर्ट। ब्लू बुक ब्रिटिश सरकार का सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। Grey book grey book Belgium व जापान की सरकारी सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। येलो बुक फ्रांस सरकार की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। ज्वाइंट पेपर दो या दो से अधिक सरकारों की संयुक्त रिपोर्ट या प्रकाशन। विभिन्न देशों के राजनीतिक दल हो गए, जैसे ये देश हो गया और ये उनके राजनीतिक दल हो गए। हमारे देश में भी आप देखते हैं राजनीतिक दल हैं। यूएसए रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी मुख्यतः दो पार्टी है यहाँ। इराक में बाथ पार्टी एक ही है। इजराइल में Labour Party, Likud party, Hadash party, Shas party. France में Socialist Party, National Front Union for French Democracy. Australia में लिबरल पार्टी, लेबर पार्टी। बांग्लादेश में Bangladesh National Party, Awami League और जातीय पार्टी। नेपाली में नेपाल में Nepali Communist Party, Nepali Congress Party. चीन में चीन कम्युनिस्ट पार्टी। श्रीलंका में United Nations National Party, Freedom Party. दक्षिण अफ्रीका में अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस, नेशनल पार्टी और इंकाथा फ्रीडम पार्टी। यूके में Conservative Party, Labour Party, Liberal Democratic Party. फिर आप देखें अगर तो रूस में इसमें Liberal Democratic Party, Russia's Choice Communist Party. Bharat में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और आप देखिए भारतीय जनता पार्टी, मुख्यतः पार्टियों की बात करें। पाकिस्तान में मुस्लिम लीग, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी, ये आपकी पाकिस्तान की पार्टियां हो गई। फिर आप देखेंगे प्रमुख चिन्ह हो गए, प्रतीक हो गए। कलम, कलम संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक। कमल का फूल संस्कृति सभ्यता का प्रतीक। रेड क्रॉस डॉक्टरी सहायता और अस्पताल से संबंधित। और लाल झंडा क्रांति या खतरे का सूचक। काला झंडा विरोध का प्रतीक। पीला झंडा संक्रामक रोगग्रस्त लोगों को ले जाने वाले वाहन पर लगा रहता है। उल्टा झंडा संकट का प्रतीक। झुका झंडा राष्ट्रीय शोक का प्रतीक। सफेद झंडा संधि या समर्पण का प्रतीक। लाल त्रिकोण परिवार नियोजन का प्रतीक। कबूतर पक्षी शांति का प्रतीक। लाल विकास खतरा या यातायात रोकने का प्रतीक। हरा विकास यातायात को जाने का देने का संकेत। इसे आप लोग देखते होंगे, आप लोग जब कहीं सफर करते होंगे। आंखों पर बंधी पट्टी और न्याय, ये तराजू में हाथ में तराजू लिए स्त्री न्याय का प्रतीक है। बाहें पर काली पट्टी शोक विरोध या दुख का प्रतीक। एक दूसरे को काटती दो हड्डियां और ऊपरी खोपड़ी, ये बिजली की खतरा, बिजली के खंभों पर आप लोग इसे देखते होंगे। चक्र प्रगति का प्रतीक। ऑलिव की शाखा ये शांति का प्रतीक। प्रमुख देशों के राष्ट्रीय पशु और पक्षी हो गए। ऑस्ट्रेलिया का कंगारू, कनाडा का गंजा ईगल, जापान का आइबिस और न्यूजीलैंड का कीवी, यूनाइटेड किंगडम का रोबिन रेड ब्रेस्ट और भारत का बाघ हो गया।
विश्व की अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवाएं हो गई, देश हो गए, विमान हो गए, संक्षिप्त नाम इनका। अफगानिस्तान में एरियाना अफगान एयरलाइंस ए ए ए के नाम से जानते हैं। ऑस्ट्रेलिया में Queensland and Northern Territory aerial service Q S Q A N T A S. Belgium में national Belgium airlines S A B E N A. Myanmar में union of Myanmar Airways U B A. पूर्वी अफ्रीका में East African Airways E A A. France में air France A F. Greek में Olympic Airways O A. Hong Hong Kong में Cathay Pacific Airways C P A. Hungary में Hungarian airlines Malev M A L E V. Bharat में एयर इंडिया ए आई। इंडोनेशिया में Garuda Indonesian Airways G I A. Iran में ईरान ईरान एयर आई ए और आयरलैंड में Irish International Airlines A Aer Lingus. Israel में ई आई ए आई। इटली में इटालियन एयरलाइंस एलिटेलिया। जापान में Japan air Japan airlines airlines J A L. Kuwait में कुवैत एयरलाइंस के ए। लेबनान में आप देखेंगे middle Middle East Airlines M E A. Nepal में आप देखेंगे royal Nepal airlines R N A. Netherland में K L M royal Dutch airlines K L M. Pakistan में Pakistan international airlines P I A. Philippines में Philippines airlines P L F P A L. Poland में Polish Polish state air service LOT L O T. Romania में ट्रांसपोर्ट एरने रोमाने तारोम T A R O M. स्कैंडिनेवियाई में Scandinavian air system S A S. Singapore में सिंगापुर एयरलाइंस एस आई ए। रूस में एयर एरोफ्लोट। श्रीलंका में एयर लंका ए एल। स्वेदेश देश स्विट्जरलैंड में स्विस एयर, ये स्विस एयर के नाम से संक्षिप्त नाम है। यूके में ब्रिटिश एयरवेज और जाट बी ए और जे ए टी। यूएसए में Pan American Airways P A. Spain में एबेरिया। पनामा में कोपा। जर्मनी में लुफ्थांसा। इन्हें भी याद रखिए। विश्व के प्रमुख समाचार पत्र और प्रकाशक स्थल, ये समाचार पत्र हो गए, प्रकाशक स्थल हो गए। द टाइम्स लंदन से, Daily Daily Mirror London, D Le Figaro Paris, Izvestia a Moscow, Dawn Karachi, the Island Colombo, Eastern Sun Singapore, Al Ahram Cairo, Merdeka Jakarta, Washington Post Washington, the Hindu Chennai, the Hindu Chennai, Star Johannesburg, Mainichi Shimbun Tokyo, Guardian London, Daily Mail London, La Monde Paris, Pravda Moscow, Daily News New York, La Repubblica Rome, Independent London, People's Daily Beijing, Financial Times London, New York Times New York, Bangladesh Observer Dhaka, the Times of India Bharat, Khaleej Times Dubai. विश्व की प्रमुख गुप्तचर एजेंसियां हो गई, गुप्तचर संस्था हो गई और देश। सेंट्रल एक्सटर्नल लेंजा डिपार्टमेंट चीन, Australian Security and Intelligence Organisation Australia, KGB GRU ए रूस की, और आप देखिए पुतिन साहब केजीबी से भी जुड़े रहे हैं। ब्यूरो ऑफ स्टेट सिक्योरिटी दक्षिण Africa, MI military intelligence five A and six, five and six branch joint intelligence organisation UK की, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस आईएसआई पाकिस्तान की, research and analysis wing raw, intelligence bureau IB, central bureau of investigation CBI ये भारत की है, central intelligence agency CIA, federal bureau of investigation FBI ये यूएसए की, मोसाद ये इजराइल की, मुख मुखबरात ए मिस नाइचो जापान, सवाक इराक ईरान, अल मुखबरात ए इराक। तो इन्हें भी याद रखिए। विभिन्न देशों की संसद हो गई, जैसे ये देश हो गया उनके संसद के नाम। भारत संसद के नाम से आप लोग जानते हैं, रूस में ड्यूमा के नाम से, स्पेन में कोर्टेस, ब्रिटेन में पार्लियामेंट, जर्मनी में बुंडेस्टैग, मंगोलिया में खुरल, ईरान में मजलिस, ताइवान में युआन, इजराइल में नेसेट, जापान में डाइट, मालदीव में मजलिस, स्वीडन में रिक्सडाग और नॉर्वे में स्टोर्टिंग, भूटान में तिसोंगडू, पोलैंड में सोजिम, पाकिस्तान में नेशनल असेंबली, नेपाल में राष्ट्रीय पंचायत, मिस्र में पीपुल्स असेंबली, चीन में नेशनल पीपुल्स कांग्रेस, फ्रांस में नेशनल असेंबली, बांग्लादेश में जातीय संसद, आयरलैंड में डेल आयरन, मलेशिया में दीवान निगारा, अफगानिस्तान में सोरा, स्विट्जरलैंड में फेडरल असेंबली, तुर्की में grand national national assembly, Australia में पार्लियामेंट, यूएसए में कांग्रेस, डेनमार्क में फोल्केटिंग, कनाडा में पार्लियामेंट। तो इन्हें भी याद रखिएगा।
संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूनाइटेड नेशंस का नाम अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा प्रदान किया गया। संयुक्त राष्ट्र की रूपरेखा का निर्माण करने के लिए बड़े राष्ट्रों के प्रतिनिधियों का सम्मेलन 21 अगस्त 1944 को वॉशिंगटन डम्बार्टन ऑक्स भवन में आयोजित किया गया। 7 अक्टूबर 1944 तक चला था और तत्कालीन सोवियत रूस के क्रीमिया प्रदेश के याल्टा नगर में 4 फरवरी 1944 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल, सोवियत राष्ट्रपति स्टालिन और अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट का एक शिखर सम्मेलन हुआ और जिसमें सुरक्षा परिषद में मतदान प्रणाली पर निर्णय हुआ। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। 24 अक्टूबर को आप लोग संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में भी मनाते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्यों की संख्या उस समय इक्यावन थी। देखिए जिस समय इसकी स्थापना हुई 26 जून 1945 को अधिकार पत्र पर तो केवल 50 राष्ट्रों के प्रतिनिधियों ने हस्ताक्षर किए थे। बाद में इस पर हस्ताक्षर कर पोलैंड इक्यावन संस्थापक बाद देश बन गया था। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं। एक सौ तिरानवेवां दक्षिणी सूडान है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क शहर में देखने को मिलेगा। इसका भवन 17 एकड़ जमीन पर उनतालीस मंजिल का है, जो मैनहट्टन द्वीप में बना है। आप समझ सकते हैं 17 एकड़। यह 17 एकड़ भूमि जॉन डी रॉकफेलर ने दान में दी थी, इसी में इसका सचिवालय है। समझ रहे हैं, इतने बड़े दानी रहते हैं इस दुनिया में। संघ का मुख्य कार्यालय उन्नीस सौ बावन में बनकर तैयार हुआ और यहाँ इसकी महासभा की प्रथम बैठक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में आयोजित हुई थी। संयुक्त राष्ट्र संघ का ध्वज, संयुक्त राष्ट्र संघ की ध्वज की पृष्ठभूमि हल्की नीली है, उस पर श्वेत रंग से राष्ट्र संकेत का राष्ट्र संघ का प्रतीक बना हुआ है। यह प्रतीक दो जैतून की वक्राकार शाखाएं जो ऊपर से खुली हुई है, उनके बीच विश्व का मानचित्र बना हुआ है। संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषाएं की बात करें तो अंग्रेजी और फ्रेंच है। अन्य भाषाएं जिन्हें राष्ट्र संघ की मान्यता प्राप्त है चीनी, रशियन, अरबी, स्पेनिश। संयुक्त राष्ट्र संघ का बजट संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अनुच्छेद सत्रह के अनुसार बजट पर विचार करने, उसे अनुमोदित करने की जिम्मेदारी महासभा की है और इसका नियमित बजट महासभा द्वारा हर दूसरे वर्ष अनुमोदित किया जाता है। बजट महासचिव द्वारा पेश किया जाता है। मई 2006 में संयुक्त राष्ट्र के बजट में प्रमुख देशों का अंशदान संयुक्त राज्य अमेरिका का 22, जापान का उन्नीस दशमलव सैंतालीस, जर्मनी का आठ दशमलव छियासठ, यूके का छः दशमलव तेरह, फ्रांस का छः दशमलव जीरो तीन, इटली का जीरो चार दशमलव नवासी, कनाडा का दो दशमलव इक्यासी और रूस का एक दशमलव दस, भारत का जीरो दशमलव तीन चार एक परसेंट है। आप समझिए भारत का सबसे कम आप देख रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के कुछ छह अंग भी हैं। महासभा, जनरल असेंबली, सुरक्षा परिषद, सिक्योरिटी काउंसिल, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, economic economic and social social council, प्रन्यास परिषद, ट्रस्टीशिप, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, सचिवालय, सेक्रेटेरिएट। नीदरलैंड में हैग स्थित अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अतिरिक्त सभी अंग संयुक्त राष्ट्र के न्यूयॉर्क में स्थित मुख्यालय में है। बस नीदरलैंड में आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, ठीक है। महासभा की बात करें तो इसके सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं और इसलिए इसे विश्व की लघु संसद भी कहते हैं। प्रत्येक देश से इसमें पांच प्रतिनिधि भेज सकता है, परंतु इसका वोट सिर्फ एक ही होता है। एक बात याद रखिए, पूछा जा सकता है कि विश्व की लघु संसद के नाम से किसे जानते हैं? महासभा को। किसके? महासभा को। महत्वपूर्ण प्रश्नों जैसे शांति सुरक्षा से जुड़े मुद्दे, नए सदस्यों को प्रवेश, बजट निर्णय के लिए दो तिहाई बहुमत की जरूरत होती है। महासभा का नियमित सत्र हर साल सितंबर माह के तीने तीसरे मंगलवार से शुरू होकर दिसंबर के मध्य तक चलता है। प्रत्येक नियमित सत्र की शुरुआत पर महासभा एक नए अध्यक्ष और 21 उपाध्यक्ष और महासभा के सात मुख्य समितियों के अध्यक्षों का चुनाव करती है। नियमित सत्र के अलावा महासभा की सुरक्षा परिषद के आग्रह पर विशेष सत्र आयोजित किए जा सकते हैं। सुरक्षा परिषद की संस्तुति पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों, नए नए देशों की सदस्यता, महासचिव की नियुक्ति, राष्ट्र संघ का बजट पारित करना आदि महासभा के कार्य हैं। फिर सुरक्षा परिषद, ऐसे क्वेश्चंस का आजकल काफी पूछ रहा है। वह यह संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य अंग है और एक प्रकार की कार्यपालिका है। संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना सुरक्षा परिषद का मुख्य जिम्मेदारी है और इस कारणवश एक मुहावरे के रूप में इसे दुनिया का पुलिसमैन भी कहा जाता है। इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें पांच तो आपके स्थायी होते हैं, दस आपके अस्थायी होते हैं। पांच स्थायी आप देखेंगे कि अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। अस्थायी सदस्यों का निर्वाचन महासभा अपने दो तिहाई बहुमत से दो वर्षों के लिए करती है और ये स्थायी है, देखिए अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चाइना। सुरक्षा परिषद के प्रत्येक सदस्य का एक वोट होता है। प्रक्रिया संबंधी मामलों में निर्णय के लिए पंद्रह में से उन्नीस सदस्यों का सकारात्मक मतदान आवश्यक होता है, जिसमें पांच स्थायी देशों का सकारात्मक मत आवश्यक होता है। और पांच स्थायी सदस्य देशों की सहमति को महान शक्तियों की आम सहमति और वीटो निषेधाधिकार शक्ति के रूप में जाना जाता है। यदि कोई स्थायी सदस्य किसी निर्णय से सहमत नहीं है तो वह नकारात्मक मतदान करके अपने वीटो के अधिकार का उपयोग कर सकता है। इस दशा में पंद्रह में से चौदह सदस्य देशों के समर्थन के बावजूद प्रस्ताव स्वीकृत नहीं होता है। सीधा सा कहने का मतलब है, जो आपके पांच स्थायी सदस्य हैं, अगर कोई प्रस्ताव आया हुआ है और उस पर अगर आप देख सोचिए चार सदस्य स्थायी सदस्यों में से उसके पक्ष में है, इस एक उसके विपक्ष में है, तो वो प्रस्ताव पास नहीं होगा। और आप सोचिए टोटल आपके पंद्रह सदस्य, इसमें से चौदह सदस्य भी आप देखिए इसके पक्ष में और एक स्थायी सदस्य अगर इसके विपक्ष में तब भी वो पास नहीं होगा। तो आप समझिए कि पांच स्थायी सदस्यों को उस प्रस्ताव के पक्ष में होने या उसके विपक्ष में पांचों को होने में जरूरी होता है, तभी वो पास हो सकता है। यदि कोई स्थायी सदस्य किसी निर्णय का समर्थन नहीं करता है तो उस निर्णय को रोकना भी नहीं चल रोकना भी नहीं चाहता तो वह मतदान की प्रक्रिया के दौरान अनुपस्थित रह सकता है। सोवियत संघ ने वीटो का उपयोग सबसे अधिक बार किया। अमेरिका ने वीटो का उपयोग सर्वप्रथम मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर में रोडेशिया के प्रश्न पर किया था।
चीन ने सर्वप्रथम वीटो का प्रयोग अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर में बांग्लादेश के विश्व संस्था में प्रवेश के प्रश्न पर किया था। फिर आप देखेंगे कि आर्थिक और सामाजिक परिषद, वर्तमान में आर्थिक और सामाजिक परिषद की सदस्यों की संख्या चौवन है। प्रारंभ में सदस्य संख्या अठारह थी। उन्नीस सौ छियासठ में संशोधन के बाद सदस्यों की सदस्यों की संख्या सत्ताईस कर दी गई और 24 सितंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को संशोधन के बाद इसमें चौवन कर दी गई। इसमें सदस्यों का कार्यकाल तीन साल का होता है। यह एक, एक स्थायी संस्था है, परंतु इसके एक एक तिहाई सदस्य प्रतिवर्ष पद में मुक्त होते हैं, परंतु अवकाश ग्रहण करने वाला सदस्य पुनः निर्वाचित हो सकता है। परिषद में प्रत्येक सदस्य राज्य का एक ही प्रतिनिधित्व होता है। इसके निर्णय साधारण बहुमत से होता है। आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की बैठकें वर्ष में दो बार होती हैं, अप्रैल में न्यूयॉर्क में और जुलाई में जेनेवा में। अप्रैल में न्यूयॉर्क और जुलाई में जेनेवा में, इन्हें भी याद रखिएगा। फिर परिषद अपना कार्य विभिन्न प्रकार के आयोगों, स्थायी समितियों, विशेष संस्थाओं के माध्यम से पूरा करती है। कुछ आयोग के नाम आर्थिक रोज और रोजगार आयोग, जनसंख्या और यातायात आयोग, संयुक्त राष्ट्र बाल संकट कोष। फिर आप देखेंगे प्रन्यास परिषद। संयुक्त राष्ट्र संघ ने राष्ट्र संघ की मैंडेट व्यवस्था के स्थान पर न्यास पद्धति को ग्रहण किया और उसके संचालन के लिए न्यास समिति का निर्माण किया। न्यास पद्धति का मूल सिद्धांत यह है कि इस समय कुछ पिछड़े हुए, अल्प विकसित और आदिम दशा वाले प्रदेशों के निवासी इस योग्य नहीं है। वे अपने देश का शासन स्वयं कर सकते हैं, उन्हें दूसरे विकसित देशों की सहायता अपेक्षित है और विकसित देशों का यह दायित्व है कि वे उनके विकास में पूरी सहायता दें और जब तक कि वे अपना ये अपना शासन करने में समर्थ नहीं हो जाते तब तक इनके हितों की देखभाल न्यास या फिर अमानत समझते हुए करें और इनका अपने स्वार्थ के लिए शोषण ना करें। जिन राष्ट्रों को न्यास का भार सौंपा जाता है वे ऐसे राज्य हैं Australia, New Zealand, America, Britain. रूस, चीन, फ्रांस सुरक्षा परिषद के ऐसे स्थायी सदस्य सदस्य देश हैं जिनके प्रशासन में कोई न्यास क्षेत्र नहीं है। प्रन्यास परिषद में वर्तमान में बारह सदस्य हैं, जिनमें चार प्रबंधनकर्ता, तीन सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य होने के कारण स्थायी सदस्य हैं और पांच निर्वाचित सदस्य हैं। नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में अमेरिका द्वारा प्रशासित प्रशांत द्वीप पलाऊ के स्वतंत्र होने के साथ ही प्रन्यास परिषद के कार्य लगभग समाप्त हो गए। सचिवालय सचिवालय संयुक्त राष्ट्र संघ के दिन प्रतिदिन के कामों को निपटाता है। सचिवालय का प्रमुख महासचिव होता है, जिसे महासभा द्वारा सुरक्षा परिषद की स्थायी सिफारिश पर पाँच साल की अवधि के लिए चुना जाता है, नियुक्त किया जाता है और महासचिव को दोबारा भी नियुक्त किया जा सकता है। घोषणा पत्र के अनुसार महासचिव संगठन का मुख्य प्रशासनिक अधिकारी होता है। जनवरी 2017 से पुर्तगाली के अंतोनियो गुतरेस संयुक्त राष्ट्र संघ के नए महासचिव हैं। ये संयुक्त राष्ट्र के महासचिव त्रिगवेली नॉर्वे के, ये फरवरी 1946 से नवंबर उन्नीस सौ बावन तक, नवंबर उन्नीस सौ बावन में आप देखेंगे स्वयं पद से इस्तीफा दिया था इन्होंने।
डैग हैम हैमरसोल्ड स्वीडन के अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन से इकसठ तक रहे, सितंबर इकसठ तक। सितंबर 1961 में अमेरिका में हवाई दुर्घटना में इनकी डेथ हो गई थी। यू थांट म्यांमार के नवंबर 1961 से दिसंबर 1971 तक। नवंबर 1961 में कार्यवाहक व उन्नीस सौ बासठ में महासचिव बने थे। कुर्ट वाल्दिहिम ऑस्ट्रिया के थे जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर से दिसंबर उन्नीस सौ इक्यासी तक, लगातार दो कार्यकाल पूरा किया उन्होंने। जेवियर पेरेज दा कुइयार पेरू के थे जनवरी उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ इक्यानवे दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक, लगातार दो कार्यकाल इन्होंने भी पूरा किया। बुतरस बुतरस घाली मिस्र के थे जनवरी उन्नीस सौ बानवे से दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे तक, एक कार्यकाल पूरा किया। कॉफी घना के थे, कॉफी अन्नास घना के जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर से दिसंबर दो हज़ार छः, इन्होंने भी लगातार दो कार्यकाल पूरे किए। बान की मून ए दक्षिण कोरिया के दस जनवरी 2007 से दिसंबर 2016, ये लगातार दो कार्यकाल पूरे किए। एंटोनियो गुतरेस पुर्तगाल के हैं, जनवरी 2017 से अभी तक इनका काम कार्यकाल चल रहा है। तो अभी याद रखिए, और जब भी आप लोग पेपर देने जा रहे हो उस समय आप लोग अपडेट हो लिया करिएगा सभी के बारे में। ये संयुक्त राष्ट्र विशिष्ट अभिकरण और अन्य संगठन जैसे ये संगठन हो गया, इनकी स्थापना वर्ष, मुख्यालय और भूमिका। तो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ जिसे आप लोग आईटीयू के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना 1885 में जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। दूरसंचार के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। सार्वभौम डाक संघ यूपीयू 9 अक्टूबर उन्नीस अठारह सौ चौहत्तर में इनका इसका जन्म होता है या स्थापना होती है। बर्न स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। लोगों के बीच संचार बढ़ाने के उद्देश्य से विश्व भर में डाक सेवाओं के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग करना। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ ग्यारह अप्रैल दो हजार उन, ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में इसकी स्थापना हुई। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। श्रमिकों की स्थिति में सुधार और उनके जीवन स्तर को उन्नत करना इसका उद्देश्य एक तरह से। उन्नीस सौ उनहत्तर में संगठन को उसकी पचासवीं वर्षगांठ पर नोबेल शांति पुरस्कार भी दिया गया था। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। डब्ल्यूटीओ विश्व पर्यटन संगठन, ये 1925 में इसकी स्थापना हुई थी। मैड्रिड स्पेन में इसका हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर, ठीक है, मुख्यालय की बात कर रहा हूँ। पर्यटन के माध्यम से आर्थिक वृद्धि एवं रोजगार के अवसर पैदा करना, पर्यावरण संरक्षण एवं पर्यावरण पर्यटन के विरासत स्थलों को प्रोत्साहन करना। आप सोचिए कि हमारी जीडीपी में भी पर्यटन बहुत बड़ा योगदान देता है। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन आईसीएओ सात दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी सात दिसंबर उन्नीस सौ चवालीस में इसकी स्थापना हुई थी। मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका हेडक्वार्टर है, मुख्यालय। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन के मानदंड तथा नियम निश्चित करना और नागरिक उड्डयन की समस्याओं का अध्ययन और उनका निदान प्रस्तुत करना। संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ 16 अक्टूबर 1945 में रोम इटली में इसका मुख्यालय है। विश्व भर में कृषि एवं पोषण स्तर में सुधार लाकर जीवन स्तर को बढ़ावा देना है। आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसकी स्थापना 27 दिसंबर 1945 में वॉशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में है और सदस्य देशों को विदेशी विनिमय में सुविधा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं भुगतान को प्रोत्साहन तथा सदस्य देशों की आर्थिक उन्नति में मदद के लिए अंतर्राष्ट्रीय तंत्र की मजबूती। एक बात और आपको बता दूं, देखिए अगर आप लोगों को इन संगठनों को विस्तार से पढ़ना है तो एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से, उसे जाकर आप लोग जरूर देख लीजिएगा, उसमें आपकी सभी डली हुई हैं। विश्व Bank, वर्ल्ड Bank 1944 में वॉशिंगटन डीसी में संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका मुख्यालय। उत्पादन एवं विकास प्रयोजन के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पूंजी के विनिमय को प्रोत्साहन करना। यूनेस्को 4 नवंबर 1946 में पेरिस में फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। विश्व भर में शांति के लिए शिक्षा, विज्ञान और संस्कृति के क्षेत्र में सक्रिय योगदान कर राष्ट्रों के मध्य निकटता की भावना का निर्माण करना। अंतर्राष्ट्रीय समुद्रिक व्यापार संगठन आईएमओ मार्च उन्नीस की बात है, लंदन ब्रिटेन में इसका हेडक्वार्टर। नौ परिवहन के क्षेत्र में सुरक्षा नियमों का निर्धारण और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में वृद्धि करना। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ सात अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। सात अप्रैल को आप देखेंगे कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में भी मनाते हैं आप लोग विश्व स्वास्थ्य संगठन दिवस के रूप में। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। विश्व के समस्त लोगों के स्वास्थ्य की उच्चतम संभव दशा को प्राप्त करना। विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ तेईस मार्च 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। मौसम विज्ञान के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में अभिवृद्धि, प्राकृतिक आपदाओं को कम करने में मौसम विज्ञान का प्रयोग और मौसम विज्ञान के क्षेत्र में सही शोध और प्रशिक्षण को प्रोत्साहन देना। फिर आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण आई ए ई ए उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी। वियना ऑस्ट्रिया में इसका मुख्यालय है। परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्वक उपयोग को प्रोत्साहन देना। संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन यू एन आई डी ओ नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में वियना ऑस्ट्रिया में इसका मुख्यालय है। विश्व भर में लोगों की समृद्धि, आर्थिक मजबूती और जीवन स्तर में सुधार के लिए औद्योगिक आधार तैयार करना है। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन विप्पो उन्नीस सौ सड़सठ में जेनेवा स्विट्जरलैंड में बौद्धिक संपदा के लिए सम्मान बढ़ाना, बौद्धिक संपदा को संरक्षण और उस, उसके उपयोग में तेजी लाना। अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास संघ आई एफ ए डी उन्नीस सौ सतहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। रोम इटली में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। विकासशील देशों में निम्न वर्गों को उन्नत खाद्य उत्पादन, पोषाहार के साधन जुटाने में मदद करना।
विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हुई। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रणाली के संस्थागत तथा कानूनी आधार उपलब्ध कराना। परमा व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन सी टी वी टी उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ छियानवे में वियना ऑस्ट्रिया में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। C B C T B T के प्रावधान का भूमंडलीय स्तर पर प्रमाणीकरण। रासायनिक अधिकार हथियार निषेध संगठन ओ पी सी डब्ल्यू उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे द हैग नीदरलैंड में रसायन विज्ञान के शांतिपूर्वक उपयोग को सुनिश्चित करना और रासायनिक हथियारों के विकास, निर्माण, भंडारण, प्रयोग को रोकना। विश्व पर्यटन संगठन की स्थापना 1925 में हैग हैग में राजकीय पर्यटन विकास के अंतर्राष्ट्रीय संगठन के तौर पर की गई। द्वितीय विश्व युद्ध में के पश्चात इसे जेनेवा ले जाया गया और अंतर्राष्ट्रीय राजकीय पर्यटन संगठन के नाम से इसका पुनर्नामकरण किया गया। वर्ष 1975 में इसे विश्व पर्यटन संगठन के तौर पर फिर से नामकरण किया गया। इस संगठन की स्थापना संयुक्त राष्ट्र सामुद्रिक सम्मेलन 1948 जेनेवा में स्वीकृति एक संधि के अनुसार अंतर सरकारी समुद्रिक परामर्शी संगठन के रूप में की गई। उक्त संधि मार्च उन्नीस में लागू हुई और आईएमसीओ द्वारा जनवरी उन्नीस सौ उनचास उनसठ में अपना कार्य आरंभ किया इसने और मई उन्नीस सौ बयासी में संगठन को वर्तमान नाम दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना है नीदरलैंड में तीन अप्रैल 1946 को हुई थी और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की संविधि में पाँच अध्याय और सत्तर अनुच्छेद हैं। इसमें न्यायाधीशों की संख्या पंद्रह और इनकी नियुक्ति नौ वर्ष के लिए होती है। प्रत्येक तीन वर्ष बाद पाँच न्यायाधीश अवकाश ग्रहण कर देते हैं। कोई भी दो न्यायाधीश एक ही देश के नहीं हो सकते हैं। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिए। न्यायाधीश अपने में से एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को तीन वर्ष के लिए चुनता है। वर्तमान में अमेरिका के जॉन ए डोनोगी अध्यक्ष और रूस के किरिल जोवरगेन उपाध्यक्ष हैं। और आप लोग जिस समय पेपर देने जा रहे हैं उस समय अपडेट होता रहा करिएगा अध्यक्ष उपाध्यक्ष के बारे में। न्यायालय की सरकारी भाषाएँ फ्रेंच अंग्रेजी है। न्यायालय का कोरम कार्यवाही संचालन के लिए न्यायाधीशों की न्यूनतम संख्या नौ है। एक कम से कम नौ सदस्य होना चाहिए तभी इसकी कार्यवाही हो सकती है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भारतीय न्यायाधीश उनका कार्यकाल वेनिगल रामाराव ये उन्नीस सौ बावन तिरपन में, नरेंद्र नागेंद्र सिंह ये उन्नीस सौ तिहत्तर से अठासी, रघुनंदन पाठक उन्नीस सौ नवासी से इक्यानवे, दलवीर भंडारी दो हज़ार। उपाध्यक्ष के रूप में कार्यकाल उन्नीस सौ छिहत्तर से उन्यासी, अध्यक्ष के रूप में कार्यकाल इनका उन्नीस सौ पचासी से अठासी, नागेंद्र सिंह की बात हो रही है, तो ये भी याद रखिएगा।
संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद, संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद का गठन जून 2006 में किया गया है। इसने मानव अधिकार आयोग का स्थान लिया। इस परिषद के कुल सैंतालीस सदस्य हैं। इस प्रकार चयनित किए गए एशिया से तेरह, अफ्रीका से तेरह, पूर्वी यूरोप से छः और पश्चिमी यूरोप से सात, लेटिन अमेरिका और कैरिबियाई देशों से आठ। यह संस्था सीधे महासभा के अधीन होगी, जबकि मानवाधिकार आयोग संयुक्त राष्ट्र संघ की आर्थिक और सामाजिक परिषद के अधीन था। और इस परिषद में सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष निर्धारित किया गया और किंतु इसके एक तिहाई सदस्य प्रति वर्ष रिटायर्ड होंगे। उसका मुख्यालय जेनेवा में देखने को मिलेगा। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के अस्तित्व में आने के बाद इसमें प्रथम याचिका नोबेल पुरस्कार विजेता उन्नीस सौ इक्यानवे एवं म्यांमार की लोकतांत्रिक नेता आंग सान सू की की ओर से दायर की गई थी। संयुक्त राष्ट्र स्टाफ कॉलेज अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के प्रशिक्षण केंद्र के कैंपस के साथ तुरिन इटली में स्थापित किया गया। तो इसे भी याद रखना चाहिए आपको। अब आप लोग विश्व के कुछ अन्य प्रमुख संगठन हैं, इन्हें भी देख लीजिए। अभी तो आप लोगों ने पॉइंट पॉइंट करके देखा हुआ है, लेकिन आपको फिर से बता रहा हूँ कि इन संगठनों से क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में, और इसीलिए बोल रहा हूँ कि आप लोग इन्हें विस्तार से ज़रूर पढ़ लें, और इन्हें विस्तार से पढ़ाया भी गया है। अगर आप लोग प्लेलिस्ट सूची में जाएंगे और महत्वपूर्ण संगठनों को देखेंगे तो उसमें आप लोग देख लेंगे अच्छे से। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसे आप लोग डब्ल्यू टी ओ कह देते हैं, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय आपको जेनेवा में देखने को मिलेगा। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ विभिन्न परिषदों और समितियों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से जुड़े उन अट्ठाईस समझौतों को लागू करता है जिन्हें उरुग्वे दौर की वार्ता में शामिल किया गया है। और उन्नीस सौ चौरानवे में मोरक्को में मरार मरार का केस में पारित किया गया था। और नवंबर दो हज़ार एक के दोहा सम्मेलन में चीन को सदस्य बनाया गया था इसमें। और विश्व व्यापार संगठन का प्रथम मंत्री स्तरीय सम्मेलन सिंगापुर में दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। और वर्तमान में इसके महानिदेशक रॉबर्ट अजवेडो हैं, जो ब्राजील के हैं। और डब्ल्यू टी ओ की सदस्यों की संख्या एक सौ चौंसठ है। एक सौ चौंसठवां सदस्य अफगानिस्तान है। एक बात फिर से आपको बता देते हैं कि देखिए, जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हो उस समय इनके अध्यक्षों को जरूर अपडेट करके जाया करिएगा। हो सकता है कि जब आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस समय बदल जाए इसका अध्यक्ष। अब बात करते हैं यूरोपियन यूनियन की, यूरोपीय संघ की। तो एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को यूरोप के इनर सेक्स के कहे जाने सिक्स के कहे जाने पर वाले छह देशों, जिसमें France, Germany, Italy, Belgium, Netherland, Luxembourg द्वारा रोम की संधि के माध्यम से यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना की गई।
और इसी संगठन को बाद में यूरोपीय संघ नाम दिया गया। इसकी स्थापना मास्ट्रिच नीदरलैंड में 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में देखने को मिलेगा। यूरोपीय संघ में आप देखें तो सदस्यों की देखें तो Austria, Belgium, Bulgaria, Croatia, Cyprus, check गणराज्य, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greek, Greece, Hungary, Ireland, Italy, Latvia, Malta, Lithuania, फिर आप देखेंगे आपका लग्जमबर्ग, फिर आप देखेंगे Netherland, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Spain, Sweden, slow Slovenia, ये सभी इसके सदस्य हैं। एक जुलाई 2013 को क्रोएशिया भी इसमें शामिल हुआ था, ठीक है। एक कब? एक जुलाई 2013 की बात है। और आप सभी जानते हैं कि जनवरी 2020 में यूनाइटेड किंगडम यूरोपीय संघ से बाहर हो चुका है, तो ये भी याद रखिएगा। एक जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को स्वतंत्र यूरोपीय मुद्रा संस्थान की स्थापना की गई और संयुक्त यूरोपीय मुद्रा यूरो के चलन तथा संचालन का नियंत्रण रखने के लिए जून उन्नीस सौ अंठानवे में फ्रैंकफर्ट जर्मनी में यूरोपीय सेंट्रल Bank की स्थापना की गई। यूरोपीय संघ के संगठन और इनका मुख्यालय यूरोपीय कमीशन ब्रुसेल्स में इसका मुख्यालय है। यूरोपियन पार्लियामेंट लग्जमबर्ग में इसका मुख्यालय है। The court of justice of the European community communities एक लग्जमबर्ग में इसका भी मुख्यालय है। The European court of auditors Luxembourg में इसका भी आपको मुख्यालय देखने को मिलेगा। एक जनवरी दो हजार बारह, दो हजार दो को, एक जनवरी 2002 को से यूरो का चलन प्रारंभ हुआ। यूरोपीय संघ के 28 सदस्य देशों में से 18 देशों, जिसमें Austria, Belgium, Cyprus, Estonia, Finland, France, Germany, Greek, Ireland, Italy, Spain, Latvia, Luxembourg, Malta, Netherland, Portugal, Slovakia, Slovenia के द्वारा यूरो मुद्रा का उपयोग किया जा रहा है। ब्रिटेन, स्वीडन व डेनमार्क यूरो मुद्रा संघ के सदस्य नहीं है, ये भी याद रखिए। यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय जेनेवा में देखने को मिलेगा। यूरोपीय आर्थिक क्षेत्र में यूरोपीय संघ के देशों के साथ साथ आइसलैंड और लिचटेनस्टीन और नॉर्वे भी शामिल है इसमें। इसका मुख्यालय भी आपको यूरोपीय, यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय जेनेवा में है, ठीक है। और यूरोपीय आर्थिक क्षेत्र में यूरोपीय संघ के देशों के साथ साथ आइसलैंड हो गया, लिचटेनस्टीन और नॉर्वे भी आपका शामिल हो गया, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिए। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी की अगर बात करें तो यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी की स्थापना 1975 में की गई थी और यूरोपियन स्पेस रिसर्च संगठन और यूरोपियन लाचर विकास संगठन के स्थान पर है और यूरोप के 20 देश इसके, इसके सदस्य हैं। इसके कुछ सह परियोजनाओं में कनाडा भी आपका शामिल है।
इसका मुख्यालय अगर आप देखें तो पेरिस फ्रांस में है। कहाँ है? पेरिस फ्रांस में है। फिर आप लोग नाटो का नाम सुनते हैं, the North Atlantic Treaty Organization. और उत्तरी अटलांटिक गठन अटलांटिक गठबंधन की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। और एक तरह से आप सोचिए कि इसमें आपने देखा है कि यूक्रेन इसमें शामिल नहीं था, इसलिए नाटो ने उसका उसकी मदद नहीं की, क्योंकि आप सोचिए कि अगर इसके सदस्य में से किसी देश पर हमला होता है तो वो सामूहिक रूप से हमला माना जाता है। ठीक है, 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को आप लोग जरूर याद रखिएगा इसकी स्थापना होती है। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। अभी उत्तर अटलांटिक संगठन संधि में 30 सदस्य राज्य शामिल है। Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, Portugal, Britain, संयुक्त राज्य अमेरिका, चेक रिपब्लिक, जर्मनी, यूनान, Hungary, Poland, Spain, Turkey, Latvia, Lithuania, Estonia, Slovakia, Slovenia और Bulgaria, Romania, Albania, Croatia, Montenegro. ये सात पाँच जून 2017 को बना था और मैसेडोनिया 6 फरवरी 2019 में इसका सदस्य बना था। उन्नीस सौ उनचास में गठन के समय नाटो की सदस्य संख्या, संख्या कितनी थी? ये बारह थी। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और स्टार लगे हुए हैं, ये शुरू में बारह थे। नाटो के अंग की बात करें तो नाटो के संगठन में निम्नलिखित अंग हैं। परिषद, यह नाटो का सर्वोच्च अंग है। इसका निर्माण सदस्य राज्यों के मंत्रियों से होता है। नाटो का महासचिव परिषद का अध्यक्ष होता है। प्रतिरक्षा समिति, इसमें समस्त नाटो देशों के रक्षा मंत्री प्रतिनिधित्व करते हैं या परिषद द्वारा स्वीकृत सैनिक निर्णयों पर विचार करते हैं। उप परिषद, यह नाटो सदस्यों द्वारा नियुक्त कूटनीतिक प्रतिनिधियों का परिषद है। सैनिक समिति, इसमें आइसलैंड व फ्रांस को छोड़कर समस्त देशों के सेनाध्यक्ष प्रतिनिधित्व करते हैं। क्या? सेनाध्यक्ष प्रतिनिधित्व करते हैं। और फिर आपका आता है एशियाई विकास Bank, जिसे आप लोग एशियन डेवलपमेंट Bank कहते हैं, एडीबी कहते हैं। इसकी स्थापना की बात करें आपसे तो 19 दिसंबर 1966 में 31 सदस्यों के साथ इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय मनीला में देखने को मिलेगा और इसके सदस्य सदस्य देशों की संख्या अड़सठ है, जिसमें आप देखेंगे उनचास तो आपके एशिया के हो गए, एशिया और पैसिफिक से, और 19 आपके सदस्य बाहरी हैं। ठीक है, इसके तीन प्रतिनिधि कार्यालय भी हैं, टोक्यो में है, फ्रैंकफर्ट में है, वॉशिंगटन डीसी में है। फिर आप लोगों ने सुना होगा आर्थिक सहयोग विकास संगठन, Organisation for Economic Cooperation Development OECD के नाम से आप लोग जानते हैं। तो 1948 में गठित यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन को 1961 में आर्थिक सहयोग विकास संगठन के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में देखने को मिलेगा।
और इसके सदस्य देशों की संख्या कहें तो चौंतीस है। फिर आसियान के बारे में सुनते हैं आप लोग। आसियान का पूरा नाम है दक्षिण पूर्व एशियाई एशियाई राष्ट्रों का संघ है, association of South East Asian nation. इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में होती है और उस समय इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड ने इसका गठन किया था और इसके सदस्य देशों की संख्या 10 है। आसियान का केंद्रीय सचिवालय जकार्ता इंडोनेशिया में है और 24 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को भारत को आसियान का पूर्ण संवाद सहयोगी बना दिया गया, लिया गया और रूस और चीन को भी पूर्ण संवाद सहभागी का स्थान प्रदान किया गया है। फिर आप लोग सार्क के बारे में सुनते हैं। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, the South Asian Association for Regional Cooperation, और याद रखिए इसका फुल फॉर्म भी कई बार पूछ लेता है। इसका मुख्यालय काठमांडू में है। सार्क की स्थापना 7-8 दिसंबर 1985 को हुई थी। इसके सदस्य देशों में भारत शामिल है, पाकिस्तान शामिल है, बांग्लादेश शामिल है, नेपाल शामिल है, भूटान भी है, श्रीलंका है, मालदीव है और अफगानिस्तान है। सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन 1985 में ढाका में हुआ था और इसका मुख्यालय काठमांडू में है। ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। जी ग्रुप एट, जी एट, इसकी स्थापना 1975 में फ्रांस में की गई थी। इसके सदस्य देशों में बात करें तो Canada, America, Britain, France, Germany, Japan, Italy और रूस हैं। बीस से बीस से बाईस जून उन्नीस सौ सत्तानवे को अमेरिका के शहर डेनवर संपन्न जी सेवन के शिखर सम्मेलन में रूस को जी सेवन का सदस्य बनाया गया। मार्च 2014 में रूस को जी एट से निलंबित भी कर दिया गया। फिर अरब लीग, अरब लीग की बात करें तो इसकी स्थापना आप देखेंगे 22 मार्च 1945 को काहिरा इसका मुख्यालय है, ठीक है, और काहिरा में हुई थी। इसके सदस्य देशों में 22 सदस्य हैं, जिसमें आप देखेंगे मिस्र, Iraq, Jordan, Lebanon, Saudi Arab, Syria, Yemen आदि है। फिर आप देखेंगे पेट O P C D, O P E C, organisation of petroleum exporting country, petroleum निर्यातक देशों का संगठन, यानी कि जो पेट्रोल बेचते हैं। ओपेक की स्थापना 1960 में बगदाद में हुई। इसका मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है। इसके संस्थापक सदस्यों में Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arab, Venezuela है। और वर्तमान समय में इसके सदस्य देशों की संख्या 14 हो चुकी है। Iran, Kuwait, Saudi Arab, Qatar, Venezuela, Libya, Algeria, Iraq, UAE, Nigeria, Ecuador, Angola, Gabon, Equatorial Guinea. ठीक है, गेबोन ने उन्नीस सौ चौरानवे में और इंडोनेशिया ने सन 2008 में इसकी सदस्यता ली हुई है। ठीक है, क्या सदस्यता त्याग दी है, ली नहीं है। गेबोन ने, गेबोन ने उन्नीस सौ चौरानवे में और इंडोनेशिया ने कब, उन्नीस सौ सन 2008 में।
रेड क्रॉस, इसकी स्थापना अठारह में हेनरी ड्यूरेंट ने जेनेवा में की थी। इसका मुख्यालय भी आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। इसे तीन बार 1917, 44 और तिरसठ में नोबेल शांति पुरस्कार भी दिया गया। तीन बार, आप समझ रहे हैं रेड क्रॉस को। इसका मुख्य उद्देश्य युद्ध व विपदा के समय कठिनाइयों के से राहत दिलाना होता है। और प्रतिवत प्रतिवर्ष विश्व रेड क्रॉस दिवस आप सभी देखते हैं कि 8 मई को मनाया जाता है, जो इसके संस्थापक ड्यूरेंट का जन्म है। राष्ट्रमंडल, राष्ट्रमंडल उन देशों का संगठन है जो कभी ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन थे। इसकी स्थापना 1926 में की गई थी। राष्ट्रमंडल का मुख्यालय लंदन में है। आधुनिक राष्ट्रमंडल का जन्म उस समय हुआ जब उन्नीस सौ उनचास में एक गणराज्य होने के उपरांत ही भारत को इसका सदस्य बनाया गया। वर्तमान में राष्ट्रमंडल के सदस्य देशों की संख्या चौवन है। राष्ट्रमंडल का सर्वाधिक प्रभावशाली अंग राष्ट्रमंडलीय शासन अध्यक्ष का सम्मेलन है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन एनएएम, गुटनिरपेक्ष देशों का पहला शिखर सम्मेलन 1961 में बेलग्रेड में हुआ। गुटनिरपेक्ष देशों की सदस्यों की संख्या वर्तमान में 120 है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का सम्मेलन जिस देश में होता है वही देश इसकी अध्यक्षता करता है। इसका सचिवालय काठमांडू में देखने को मिलेगा। स्वतंत्र राष्ट्रों का राष्ट्रकुल सीआईएस, सीआईएस की स्थापना आप देखेंगे 8 दिसंबर 1991 को बेलारूस, रूस और यूक्रेन के राष्ट्राध्यक्षों ने किया था। इसका मुख्यालय मिन्स्क बेलारूस में देखने को मिलेगा। 21 दिसंबर 1991 को सोवियत संघ ने से अलग हुए अन्य आठ देश Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Moldova, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan ने अल्मा आटा प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर कर सीआईएस के सदस्य बने। दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में जॉर्जिया इसका सदस्य बना, लेकिन अगस्त 2008 में इसने सदस्यता त्याग दी। सोवियत संघ से अलग हुए पंद्रह राष्ट्रों ने में से नौ राष्ट्र सीआईएस के सदस्य और तुर्कमेनिस्तान अनौपचारिक सदस्य और यूक्रेन यथार्थ सदस्य के लिए, लेकिन औपचारिक सदस्य नहीं है। ठीक है, एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया सीआईएस के सदस्य कभी नहीं बने, तो ये भी याद रखिए। ब्रिक्स के बारे में आप लोग सुनते रहते होंगे। 2009 में ब्राजील, रूस, भारत और चाइना ने एक नए आर्थिक संगठन की स्थापना की थी, ब्रिक्स की, और इसका प्रथम शिखर सम्मेलन 16 जून 2009 को रूसी शहर एकेटरिनबर्ग में हुआ। 15 अप्रैल 2010 में ब्राजील में हुए इसके दूसरे सम्मेलन में दक्षिण अफ्रीका को इसके सदस्यता प्रदान की गई थी और इसके साथ आप देखेंगे इसका दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने के बाद इसका नाम ब्रिक्स रख दिया गया। ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका।
चौदह अप्रैल 2011 में राज्य चीन हुए ब्रिक्स के तीसरे सम्मेलन में दक्षिण अफ्रीका पहली बार शामिल हुआ। फिर आप देखेंगे 15 से 16 जुलाई 2014 को फोर्टालेजा ब्राजील सम्मेलन में ब्रिक्स ब्रिक्स विकास Bank की स्थापना की गई। स्थापना की सहमति बनी। इस प्रस्तावित Bank का मुख्यालय चीन के शंघाई शहर में होगा। शुरुआती छह वर्षों तक इसकी अध्यक्षता भारत के पास रहेगी, तदुपरांत क्रमशः ब्राजील और रूस के पास पाँच पाँच साल के लिए रहेगी। तो ये ब्रिक्स की कहानी हो गई। ये देखिए आप लोग, विश्व के प्रमुख संगठन है उनके मुख्यालय, क्योंकि मुख्यालय से आपने देखा होगा कि क्वेश्चंस कुछ ज़्यादा ही आते हैं। गेट इसका जेनेवा में, एमनेस्टी इंटरनेशनल लंदन में, एशियाई विकास Bank एडीबी मनीला, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संघ आसियान जकार्ता, नाटो ब्रुसेल्स, अफ्रीकी एकता संगठन Addis Ababa, Red Cross Geneva, SAARC Kathmandu, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम नैरोबी, इंटरपोल पेरिस लेओस, विश्व व्यापार संगठन जेनेवा, अमेरिकी राज्यों का संगठन वॉशिंगटन डीसी, अरब लीग काहिरा, परस्पर आर्थिक सहायता परिषद ए Moscow, World Council of Churches ए जेनेवा, यूरोपीय यूरोपीय ऊर्जा आयोग जेनेवा, अफ्रीकी आर्थिक आयोग आदिस अबाबा, पश्चिम एशियाई आर्थिक सहयोग ये आप देखेंगे बगदाद में देखने को मिलेगा। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्च आयोग ये जेनेवा, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी वेना वेना, संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन वेना, संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास संगठन सम्मेलन जेनेवा, विश्व वन्यजीव संरक्षण कोष ग्लैंड स्विट्जरलैंड, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी लुसाने, यूरोपीय कॉमन मार्केट जेनेवा, चौगस राष्ट्रमंडल राष्ट्राध्यक्ष सम्मेलन स्ट्रासबर्ग, पेट्रोलियम उत्पादक देशों का संगठन ओपेक वियना, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन पेरिस, यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ जेनेवा, राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ लंदन, यूरोपीय आर्थिक समुदाय जेनेवा, यूरोपीय संसद लग्जमबर्ग, यूरोपीय स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन पेरिस, यूरोपीय परमाणु ऊर्जा समुदाय ये ब्रुसेल्स का ब्रुसेल्स, एशिया और प्रशांत क्षेत्रों का आर्थिक और सामाजिक आयोग ये बैंकॉक, यूनिसेफ न्यूयॉर्क इसका मुख्यालय है। समकालीन संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय वर्ष भी देख लीजिए। अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष 2015, अंतर्राष्ट्रीय विकास और एवं विकासीय तकनीक वर्ष 2015, अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष 2016, सतत पर्यटन विकास वर्ष 2017, अंतर्राष्ट्रीय स्वदेशी भाषा भाषा वर्ष 2019, मॉडरेशन का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2019, रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2019, पादप स्वास्थ्य का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष सन 2020, नर्स एवं दाई एवं दाई का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2020, सतत विकास के लिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2021, फलों एवं सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2021, बाल श्रम उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2021, आर्टिसानल मत्स्य और एक्वाकल्चर का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2022, अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष भारत की सिफारिश पर 2023, क्या 2023, और कैमलिड्स का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2024, 2024। तो इन्हें भी याद, छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन कभी समकालीन संयुक्त राष्ट्र अंतर अंतर्राष्ट्रीय दशक 2014 से 2023 तक सभी के लिए वहनीय ऊर्जा का संयुक्त राष्ट्र दशक, 2015 से 24 के लिए अफ्रीकी आदिवासी आदिवासी के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक, 2016 से 25 का पोषण पर कार्रवाई का संयुक्त राष्ट्र का दशक, 2018 से 27 गरीबी उन्मूलन के लिए तृतीय तृतीय संयुक्त राष्ट्र दशक, 2018 से 28 सतत विकास हेतु पानी अभियान के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय दशक, 2019 से 28 पारिवारिक खेती के का संयुक्त राष्ट्र दशक, नेल्सन मंडेला शांति के दशक, 2021 से 30 सतत विकास के लिए महासागर विज्ञान अंतर्राष्ट्रीय दशक, पारिस्थितिकी तंत्र बहाली पर संयुक्त राष्ट्र का फैसला, 2020 से आप देखेंगे 2032 स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय दशक। ठीक है, ये आप देखिए महत्वपूर्ण राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय आपके दिवस हो गए। जनवरी महीने के लुइस बेल दिवस आप सभी जानते हैं कि 1 जनवरी को मनाया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को, विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस की बात हो रही। राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस को मनाया जाता है, जन्म दिवस पर 12 जनवरी। थल सेना दिवस 15 जनवरी, पर्य-, भारत पर्यटन दिवस 25 जनवरी, गणतंत्र दिवस 26 जनवरी, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क व उत्पाद दिवस 26 जनवरी, सर्वोदय दिवस 30 जनवरी, शहीद दिवस 30 जनवरी, कुष्ठ निवारण दिवस 30 जनवरी। फरवरी को देख लीजिए, विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 21 फरवरी, केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस 24 फरवरी, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी। फिर आप देखेंगे विश्व वन्यजीव मार्च आ गया, विश्व वन्यजीव दिवस 3 मार्च, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस औद्योगिक की सुरक्षा आप देखिए 4 मार्च, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च, ये केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की, की स्थापना दिवस पंद्रह मा-, 10 मार्च।
विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च, आयुध निर्माण दिवस सोलह अठारह मार्च, विश्व खुशहाली दिवस और विश्व गौरैया दिवस 20 मार्च को दोनों, विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च, विश्व जल संरक्षण दिवस 22 मार्च, भगत सिंह सुखदेव राजगुरु के शहीद दिवस तेईस मार्च, विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च, राम मनोहर लोहिया जयंती 23 मार्च, विश्व टीबी दिवस 24 मार्च, ग्रामीण डाक जीवन बीमा दिवस 24 मार्च, बांग्लादेश का राष्ट्रीय दिवस 26 मार्च, गणेश शंकर विद्यार्थी का बलिदान दिवस 25 मार्च और विश्व थिएटर दिवस या रंगमंच दिवस ये आप देखिए 27 मार्च। अप्रैल के भी देख लीजिए, विश्व ऑटिज्म चेतना दिवस 2 अप्रैल, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल, वीरता दिवस 9 अप्रैल, अंबेडकर जयंती 14 अप्रैल। अगर आपसे पूछे कि विश्व विमानिकी एवं ब्रह्मांडिकी ब्रह्मांडिकी दिवस कब मनाया जाता है, किस डेट को मनाते हैं इसे, तो याद रखिए कि 14 अप्रैल को मनाते हैं। विश्व हीमोफीलिया दिवस 17 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व विरासत दिवस ये 18 अप्रैल को, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को, विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस ये 23 अप्रैल को। फिर महीने मई आ जाता है तो 1 मई को आप सभी जानते हैं कि विश्व श्रमिक दिवस के रूप में मनाते हैं। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई को मनाया जाता है। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 8 मई को मनाते हैं। विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को। अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस 8 मई को। एक बात और आपको बता देता हूँ, जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस साल इसकी थीम क्या रखी गई उसे जरूर याद रखा करिएगा, क्योंकि उससे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 11 मई, विश्व नर्स दिवस 12 मई, विश्व परिवार दिवस 15 मई, विश्व दूरसंचार दिवस 17 मई, विश्व संग्रहालय दिवस 18 मई, आतंकवाद विरोधी दिवस 21 मई, जैविक जैविक विविधता दिवस 22 मई, इंटरनेशनल एवरेस्ट दिवस 29 मई, विश्व तंबाकू रोधी दिवस 31 मई और विश्व हास्य दिवस दिवस कई मई महीने के पहले रविवार को मनाया जाता है। फिर जून में आ जाता है मलेरिया निरोधक निरोधी माह है, जून को पूरा एक तरह से आप देखिए मलेरिया निरोधी माह के रूप में मनाते हैं। फिर आप देखेंगे आक्रमण के शिकार अबोध बच्चों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये आप देखिए चार जून, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून। आप देखिए कई परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जाता है, बड़ा सरल है। विश्व रक्तदान दिवस 14 जून, विश्व शरणार्थी दिवस 20 जून, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस 23 जून, मादक द्रव्यों के सेवन और उनके अवैध व्यापार के विरुद्ध अंतर्राष्ट्रीय दिवस छब्बीस जून। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस पीसी महालनोबिस का जन्म दिवस ये उनतीस जून, ठीक है। फिर आप देखेंगे जुलाई आ जाता है और भारतीय स्टेट Bank की स्थापना दिवस एक जुलाई, चिकित्सक दिवस डॉक्टर विधान चंद्र राय का जन्म दिवस एक जुलाई, विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई, आयकर दिवस चौबीस जुलाई, कारगिल स्मृति दिवस छब्बीस जुलाई और सीआरपीएफ की स्थापना दिवस सत्ताईस जुलाई। फिर अगस्त महीना आ जाता है, विश्व स्तनपान दिवस एक अगस्त, विश्व आदिवासी दिवस नौ अगस्त, विश्व युवा दिवस बारह अगस्त और भारत युवा दिवस हम लोगों ने देखा था, ठीक है। विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस चौदह अगस्त, स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त, राष्ट्रीय खेल दिवस ध्यानचंद के जन्मदिन पर उनतीस अगस्त। एक क्वेश्चन भी कई परीक्षाओं में पूछा जाता है, बार बार आता है। सितंबर महीने आ जाता है, इसमें शिक्षक दिवस राधा कृष्णन के जन्मदिन पर पांच सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आठ सितंबर, हिंदी दिवस चौदह सितंबर, हम लोगों ने विश्व हिंदी दिवस भी देखा था। विश्व बंधुत्व एवं क्षमा याचना दिवस चौदह सितंबर, अभियंता दिवस पंद्रह सितंबर, संचय संचयिका दिवस पंद्रह सितंबर, ओजोन परत रक्षण दिवस सोलह सितंबर। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। आरपीएफ की स्थापना दिवस बीस सितंबर, विश्व शांति दिवस इक्कीस सितंबर, विश्व पर्यटन दिवस सत्ताईस सितंबर। कब? सत्ताईस सितंबर। तो इन्हें भी याद रखिए, छोटे मगर मोटे मोटे आंकड़े। अक्टूबर आ जाता है, अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस एक अक्टूबर, लाल बहादुर शास्त्री जयंती दो अक्टूबर, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस दो अक्टूबर, विश्व प्रकृति दिवस तीन अक्टूबर, विश्व पशु कल्याण दिवस चार अक्टूबर, विश्व परिवेश दिवस पाँच अक्टूबर, विश्व शिक्षक दिवस पाँच अक्टूबर, विश्व वन्यजीव प्राणी दिवस छह अक्टूबर, वायुसेना दिवस आठ अक्टूबर, विश्व डाक दिवस नौ अक्टूबर, विश्व दृष्टि दिवस दस अक्टूबर, जयप्रकाश जयंती ग्यारह अक्टूबर, विश्व मानक दिवस चौदह सितंबर चौदह अक्टूबर, विश्व एलर्जी जागरूकता दिवस सोलह अक्टूबर, विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर, विश्व आयोडीन अल्पता दिवस इक्कीस अक्टूबर, पुलिस स्मरण दिवस इक्कीस अक्टूबर, संयुक्त राष्ट्र दिवस चौबीस अक्टूबर, विश्व मित विश्व मितव्ययिता दिवस तीस अक्टूबर, इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि इकतीस अक्टूबर, ठीक है। नवंबर महीना आ जाता है और विश्व सेवा दिवस नौ नवंबर, राष्ट्रीय विधिक सहायता दिवस नौ नवंबर, बाल दिवस चौदह नवंबर, विश्व मधुमेह दिवस चौदह नवंबर, सहनशीलता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस सोलह नवंबर, विश्व विद्यार्थी दिवस ये सत्रह नवंबर। राष्ट्रीय पत्रकारिता दिवस सत्रह नवंबर। विश्व वयस्क दिवस अठारह नवंबर। विश्व नागरिक दिवस उन्नीस नवंबर। विश्व शौचालय दिवस उन्नीस नवंबर। सार्वभौमिक बाल दिवस बीस नवंबर। विश्व टेलीविजन दिवस इक्कीस नवंबर। विश्व मांसाहार निषेध दिवस पच्चीस नवंबर। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस छब्बीस नवंबर। राष्ट्रीय विधि दिवस छब्बीस नवंबर। दिसंबर महीना आ जाता है। विश्व एड्स दिवस एक सितंबर। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग जन दिवस तीन सितंबर, माफ करिए दिसंबर, ठीक है। नौसेना दिवस चार दिसंबर। रासायनिक दुर्घटना निवारण दिवस चार दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस पाँच दिसंबर। नागरिक सुरक्षा दिवस छह दिसंबर। झंडा दिवस यानी कि सशक्त बलों का दिवस सात दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस सात दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस दस दिसंबर। विश्व बाल कोष दिवस ग्यारह दिसंबर। विश्व अस्थमा दिवस ग्यारह दिसंबर। विश्व पर्वत दिवस ग्यारह दिसंबर। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस चौदह दिसंबर। विश्व चाय दिवस पंद्रह दिसंबर। विश्व विजय दिवस विजय दिवस सोलह दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय अल्पसंख्यक अधिकार दिवस अठारह दिसंबर, क्या अठारह दिसंबर, ठीक है। गोवा मुक्ति दिवस या उन्नीस दिसंबर। किसान दिवस चौधरी चरण सिंह का जन्मदिन तेईस दिसंबर। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस चौबीस दिसंबर। भारत के प्रमुख पर्यटक स्थल हैं, पर्यटक पर्यटक पर्यटन स्थल हो गया, स्थान और राज्य हो गया, निर्माणकर्ता। किन्हरी की गुफाएं मुंबई में है, आप देखिए महाराष्ट्र में बौद्ध द्वारा बनवाई गई हैं। एलिफेंटा की गुफाएं मुंबई महाराष्ट्र में राष्ट्रकूटों द्वारा। अजंता की गुफाएं औरंगाबाद महाराष्ट्र में गुप्त शासकों द्वारा। एलोरा की गुफाएं औरंगाबाद महाराष्ट्र में बौद्धों द्वारा। कंदरिया महादेव एक खजुराहो मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा चंदेल राजाओं के द्वारा। मदन महल जबलपुर में मध्य प्रदेश में ही राजा मदन शाह द्वारा। मृगनयनी का महल एक ग्वालियर मध्य प्रदेश में राजा मानसिंह तोमर के द्वारा। धार का किला धार में देखने को मिलेगा एमपी में मोहम्मद तुगलक के द्वारा। गोलकुंडा का किला हैदराबाद तेलंगाना में कुतुब शाही के द्वारा। कोचीन का किला केरल में है पुर्तगालियों के द्वारा बनवाया गया था। विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ राजस्थान में महाराणा कुंभा के द्वारा बनवाया गया था। कुतुब मीनार ये दिल्ली में ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर में राजस्थान में ये भी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। हौज खास दिल्ली में अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। तुगलकाबाद दिल्ली में ही है गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा। किशोर सागर कोटा राजस्थान में देखने को मिलेगा राजकुमार धीरदेव के द्वारा। अन्ना सागर अजमेर राजस्थान में अन्ना जी चौहान के द्वारा बनवाया गया था।
फिरोज शाह कोटला ये दिल्ली में देखने को मिलेगा फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। बूंदी का किला बूंदी राजस्थान में राजनगर राजानगर के द्वारा नगर सिंह के द्वारा बनाया गया था। हिलती मीनारें अहमदाबाद गुजरात में है। पिछोला झील जयपुर राजस्थान में है। का, काकरिया झील अहमदाबाद गुजरात में सुल्तान कुतुबुद्दीन के द्वारा बनवाई गई थी। दरगाह अजमेर शरीफ अजमेर राजस्थान में सुल्तान गयासुद्दीन के द्वारा बनवाया गया था। मेहरगढ़ दुर्ग जोधपुर राजस्थान में राव जोधाजी द्वारा बनवाया गया था। गगरोन का किला झालावाड़ राजस्थान में झालावाड़ स्टेट। मुसी रानी की छतरी अलवर राजस्थान में महाराजा विनय सिंह के द्वारा बनवाई गई थी। फतेह सागर उदयपुर राजस्थान में महाराणा प्रताप महाराणा फतेह सिंह के द्वारा बनवाई गई थी। जयसमंद ये उदयपुर राजस्थान में महाराणा जय महाराणा जय सिंह के द्वारा बनवाई गई थी इसे भी। डीग महल डीग राजस्थान में राजा बदन सिंह के द्वारा। सहेलियों की बा, की बाड़ी उदयपुर राजस्थान में महाराणा प्रताप महाराणा फतेह सिंह के द्वारा। रानी की बाड़ी बूंदी राजस्थान में रानी नाथवती के द्वारा। छत महल बूंदी फोर्ट राजस्थान में रानी छत्रपाल के द्वारा। जूनागढ़ का किला जूनागढ़ का किला बीकानेर राजस्थान में राजा जयसिंह के द्वारा। शेरगढ़ का किला धौलपुर राजस्थान में शेरशाह सूरी द्वारा। अनिरुद्ध का किला बूंदी फोर्ट राजस्थान में राजा अनिरुद्ध सिंह के द्वारा। जंतर मंतर जयपुर राजस्थान में सवाई जय सिंह के द्वारा। नाहरगढ़ फोर्ट जयपुर राजस्थान में सवाई जय सिंह के द्वारा। जगमोहन महल कोटा राजस्थान में राजकुमार ब्रज किशोर के द्वारा। भरतपुर का किला भरतपुर राजस्थान में राजा सूरजमल सिंह के द्वारा। हवा महल जयपुर में राजस्थान में महाराजा प्रताप सिंह के द्वारा। सुख निवास बूंदी राजस्थान में राजा बिशन सिंह के द्वारा। उम्मेद भवन जोधपुर में राजस्थान में महाराणा महाराजा उम्मेद सिंह के द्वारा। आरामबाग आगरा उत्तर प्रदेश बाबर ने बनवाया था। लाल किला दिल्ली में शाहजहां ने बनवाया था। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है हाजी बेगम ने। शालीमार बाग ये श्रीनगर में है जहांगीर ने बनवाया था। सेंट जॉर्ज किला चेन्नई में तमिलनाडु में देखने को मिलेगा ईस्ट इंडिया कंपनी ने बनवाया था इसे। शेरशाह का मकबरा सासाराम बिहार में शेरशाह के पुत्र ने बनवाया था। डच महल कोची केरल में पुर्तगालियों के द्वारा। फतेहपुर सीकरी आगरा में उत्तर प्रदेश अकबर ने बनवाया था। आगरा फोर्ट आगरा में देखने को मिलेगा उत्तर प्रदेश में अकबर ने। पुराना किला दिल्ली में शेरशाह सूरी ने इसे बनवाया था पुराना किले को, ठीक है। फिर आप देखिए सती बुर्ज ये मथुरा में देखने को मिलेगा उत्तर प्रदेश में राजा भगवान दास के द्वारा बनवाया गया था। जहांगीर महल आगरा में देखने को मिलेगा उत्तर प्रदेश में यूपी में अकबर के द्वारा बनवाया गया। अकबर का मकबरा मकबरा सिकंदरा उत्तर प्रदेश में जहांगीर के द्वारा बनवाया गया। अकबर का किला इलाहाबाद में देखने को मिलेगा उत्तर प्रदेश में अकबर के द्वारा बनवाया गया था।
चश्मा शाही जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगा, अली मर्दान खां के द्वारा बनवाया गया था। इतमद्दौला का मकबरा आगरा में देखने को मिलेगा, उत्तर प्रदेश में, नूरजहां के द्वारा बनवाया गया था। ताजमहल आगरा में, उत्तर प्रदेश में शाहजहां के द्वारा बनवाया गया। निशांत बाग जम्मू कश्मीर में आसफ खां नूरजहां का भाई था, इसने बनवाया था। चीनी की राज चीनी का रोजा ये आगरा में शाहजहां के द्वारा बनवाया गया। शीश महल आगरा में ही उत्तर प्रदेश में शाहजहां के द्वारा। खास महल आगरा में उत्तर प्रदेश में ही शाहजहां के द्वारा। दीवाने खास ये भी आगरा फोर्ट में ही शाहजहां के द्वारा। हार्ड हार्ड कोर्ट मुंबई में, हाई कोर्ट मुंबई महाराष्ट्र में ये ब्रिटिश सरकार के द्वारा। बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ उत्तर प्रदेश में नवाब आसफ उद्दौला के द्वारा। छोटा इमामबाड़ा ये भी लखनऊ उत्तर प्रदेश में ही मोहम्मद अली शाह के द्वारा। टीपू टीपू का महल बेंगलोर कर्नाटक में हैदर अली टीपू सुल्तान के द्वारा बनवाया गया था। फिर आप देखेंगे लाल बाग ये बेंगलोर में कर्नाटक में देखने को मिलेगा, ये हैदर अली टीपू सुल्तान के द्वारा। गोलघर पटना बिहार में ब्रिटिश सरकार के द्वारा। पादरी की हवेली पटना में बिहार में फादर कपुचिन के द्वारा। विलियम फोर्ट कोलकाता में पश्चिम बंगाल में लॉर्ड क्लाइव के द्वारा। बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में औरंगजेब के द्वारा। सफदर ज, सफदरजंग का मकबरा दिल्ली में शुजाउद्दौला के द्वारा। जंतर मंतर दिल्ली राजा सवाई जय सिंह के द्वारा। विवेकानंद मेमोरियल रॉक तमिलनाडु में विवेकानंद रॉक द्वारा। बेलूर मठ कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्वामी विवेकानंद द्वारा। आनंद भवन इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में मोतीलाल नेहरू द्वारा। लक्ष्मण झूला ऋषिकेश उत्तराखंड में। शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा ठाकुर के द्वारा। तारापुर का मछली घर मुंबई महाराष्ट्र में। साबरमती आश्रम अहमदाबाद गुजरात में महात्मा गांधी के द्वारा। Prince of Wales museum Mumbai Maharashtra में जॉर्ज पंचम के द्वारा बनवाया गया था। Gateway of India Mumbai Maharashtra में जॉर्ज विट्ठल क्लार्क के द्वारा। जिम कार्बेट पार्क नैनीताल उत्तराखंड में सर मेलकम हेली ने। इंडिया गेट नई दिल्ली में ब्रिटिश सरकार ने। राष्ट्रपति भवन दिल्ली में ब्रिटिश सरकार ने। अफगान चर्च मुंबई महाराष्ट्र में ब्रिटिश सरकार ने। बॉटनिकल गार्डन शिवपुर कोलकाता में। सनसेट पॉइंट माउंट आबू राजस्थान में। चार मीनार हैदराबाद तेलंगाना कुली कुतुब शाह ने। कांचीपुरम का मंदिर चेन्नई तमिलनाडु में पल्लव राजा ने। मान मंदिर ग्वालियर मध्य प्रदेश में राजा मानसिंह तोमर के द्वारा। कोणार्क मंदिर पुरी उड़ीसा में नरसिंह देव प्रथम ने। जगन्नाथ मंदिर पुरी में उड़ीसा में गंगा देव द्वारा। चौसठ योगिनी मंदिर खजुराहो में मध्य प्रदेश में चंदेल राजाओं के द्वारा। चिन्ना केशव मंदिर बेलूर में विष्णुवर्धन के द्वारा। लक्ष्मण मंदिर ये भी छतरपुर मध्य प्रदेश में चंदेल राजाओं के द्वारा। दिलवाड़ा का मंदिर का जैन मंदिर माउंट आबू राजस्थान में विमल शाह के द्वारा। गोविंद देव का मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश में। राजा राधा वल्लभ मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा।
ठीक है। फिर आप देखेंगे विष्णु विष्णु मंदिर गया बिहार में रानी अहिल्याबाई के द्वारा। हर मंदिर पटना में बिहार में महाराजा रणजीत सिंह के द्वारा। स्वर्ण मंदिर की स्वर्ण स्वर्ण छत अमृतसर पंजाब में महाराजा रणजीत सिंह के द्वारा। दक्षिणेश्वर काली मंदिर कोलकाता में पश्चिम बंगाल में रानी रास मोनी के द्वारा। जैन मंदिर अजमेर में राजस्थान में सेठ मूलचंद सोनी के द्वारा। रंगजी का मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश में। शाहजी का मंदिर ये भी वृंदावन उत्तर प्रदेश में। लक्ष्मी नारायण मंदिर दिल्ली में बिरला परिवार के द्वारा। द्वारकाधीश का मंदिर मथुरा में उत्तर प्रदेश में ग्वालियर के भक्त के द्वारा। खिड़की मस्जिद ये दिल्ली में ग्यासुद्दीन तुगलक द्वारा। शेर शाह पटना में ये इसमें बिहार में शेरशाही मस्जिद परवेज शाह के द्वारा। मक्का मस्जिद हैदराबाद तेलंगाना में कुली कुतुब शाह के द्वारा। पत्थर की मस्जिद पटना बिहार में परवेज शाह के द्वारा। पत्थर मस्जिद जम्मू कश्मीर में नूरजहां के द्वारा। जामा मस्जिद आगरा उत्तर प्रदेश में शाहजहां के द्वारा। मोती मस्जिद आगरा फोर्ट उत्तर प्रदेश में शाहजहां के द्वारा। जामा मस्जिद दिल्ली में शाहजहां के द्वारा। मोती मस्जिद दिल्ली में फोर्ट में औरंगजेब के द्वारा। किसके? औरंगजेब के द्वारा। ये फिर हजरत बल मस्जिद श्रीनगर कश्मीर में चार चरारे शरीफ श्रीनगर कश्मीर में जुनेल अबेदीन के द्वारा। नाखुदा मस्जिद कोलकाता पश्चिम बंगाल में। विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता पश्चिम बंगाल में डब्ल्यू इमरसन डिजाइन और हर्बर्ट केंद्रीय सचिवालय नई दिल्ली में हर्बर्ट बेकर डिजाइनकार थे। अंकोर वाट मंदिर कंबोडिया में सूर्य बर्मन द्वितीय द्वारा, आप समझ रहे कंबोडिया में भी है। विजय स्तंभ विष्णु को समर्पित है, इसमें नौ मंजिल है, इसकी ऊंचाई सैंतीस दशमलव उन्नीस मीटर है। कुतुब मीनार की ऊंचाई बहत्तर दशमलव पाँच मीटर है। अन्ना सागर झील लूनी पर बांध बांध पर बनाकर बनाया गया है। जंतर मंतर का निर्माण जयपुर के अतिरिक्त दिल्ली, उज्जैन, वाराणसी, मथुरा में भी है। इंडिया गेट और राष्ट्रपति भवन का डिजाइन लुटियंस ने बनाया था। विमल शाह जो चालुक्य भीमदेव फर्स्ट सोलंकी राजा की मन, का मंत्री था, इसके द्वारा बनवाया गया था। चलिए ये भी आपके हो गए। अब भारत के जो विश्व विरासत स्थल हैं इन्हें भी देख लीजिए। ये स्थल हो यूनेस्को की सूची में शामिल होने का वर्ष हो गया, स्थल हो गया और वर्ष हो गया और राज्य हो गया जिस राज्य में है। जैसे अजंता की गुफाएं उन्नीस सौ तिरासी में शामिल की गई थी, महाराष्ट्र में है। आगरा का किला उन्नीस सौ तिरासी में ये भी शामिल किया गया था, ये आप सभी को मालूम है कि उत्तर प्रदेश में है। ताजमहल ये उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था, ये भी उत्तर प्रदेश में है। एलोरा की गुफाएं उन्नीस सौ तिरासी महाराष्ट्र में है। सूर्य मंदिर कोणार्क का उड़ीसा वाला ये उन्नीस सौ चौरासी में। महाबलीपुरम का स्मारक ये उन्नीस सौ चौरासी में तमिलनाडु में। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ पचासी में और राजस्थान में। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ पचासी में असम में है। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ पचासी में असम में है। गोवा का चर्च उन्नीस सौ छियासी में ये गोवा में है। हम्पी अवशेष उन्नीस सौ छियासी में कर्नाटक में है। फतेहपुर सीकरी उन्नीस सौ छियासी में उत्तर प्रदेश में है। देखिए खजुराहो उन्नीस सौ छियासी में मध्य प्रदेश में है।
सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ सतासी, ये आप देखिए पश्चिम बंगाल में। एलिफेंटा एलिफेंटा गुफाएं उन्नीस सौ सतासी महाराष्ट्र में। पट्टाकल के स्मारक ये उन्नीस सौ सतासी में कर्नाटक में। चोल मंदिर उन्नीस सौ सतासी और कुछ दो हज़ार चार में तमिलनाडु में। नंदा देवी राष्ट्रीय अभ्यारण्य व फूलों की घाटी ये उन्नीस सौ अट्ठासी में, फिर दो हज़ार पाँच में भी इसमें कुछ हुआ। उत्तराखंड फूलों की घाटी भी है, ठीक है। और आप देखेंगे फिर है आपका सांची का स्तूप उन्नीस सौ नवासी में, ये मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। कहाँ? मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। हुमायूं का मकबरा उन्नीस सौ तिरानवे में दिल्ली में है। कुतुब मीनार उन्नीस सौ तिरानवे में, ये भी दिल्ली में है आपकी। Mountain railway, Darjeeling rail, Darjeeling railway, Nilgiri, कालका शिमला, ये आप देखिए माउंट रेलवे उन्नीस सौ निन्यानवे, नीलगिरी दो हज़ार पाँच, कालका शिमला दो हज़ार आठ, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश, ठीक है। महाबोधि मंदिर बोधगया में दो हज़ार दो में बिहार में, भीमबेटका की गुफा दो हज़ार तीन में मध्य प्रदेश में, चंपानेर पावागढ़ पावागढ़ पार्क दो हज़ार चार में गुजरात में, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल पूर्व विक्टोरिया टर्मिनल दो हज़ार चार में ये महाराष्ट्र में, लाल किला दो हज़ार सात में दिल्ली में है, जंतर मंतर जयपुर वाला दो हज़ार दस में राजस्थान में, पश्चिमी घाट दो हज़ार बारह में कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र और तमिलनाडु आते हैं इसमें पश्चिमी घाट में। राजस्थान की पहाड़ी केरल किले, राजस्थान पहाड़ी के किले दो हज़ार तेरह में राजस्थान में, चित्तौड़गढ़ का किला दो हज़ार तेरह में ही राजस्थान में, कुंभलगढ़ का किला दो हज़ार तेरह में ही राजस्थान में, रणथंभौर का किला दो हज़ार तेरह में ही राजा सवाई माधोपुर, जैसलमेर का किला दो हज़ार तेरह में राजस्थान, आमेर का किला दो हज़ार तेरह में ये भी राजस्थान जयपुर, गागरोन का किला राजस्थान झालावाड़ में। फिर आप देखेंगे ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय पार्क दो हज़ार चौदह में हिमालय में, हिमाचल प्रदेश में। रानी की वाव ये दो हज़ार चौदह में पाटन गुजरात में। नालंदा महाविहार विश्वविद्यालय दो हज़ार सोलह में बिहार में है। कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क दो हज़ार सोलह में सिक्किम में है। ली कार्बूसियर के स्थापत्यकार दो हज़ार सोलह में चंडीगढ़ में है। अहमदाबाद का ऐतिहासिक शहर दो हज़ार सत्रह में गुजरात में। मुंबई का विक्टोरियन और आर्ट डेको एंसेबल दो हज़ार अठारह में महाराष्ट्र में। जयपुर की चार दीवारी दो हज़ार उन्नीस में राजस्थान में। ओरछा एवं ग्वालियर दो हज़ार उन्नीस बीस में ये मध्य प्रदेश में। धौलावीर वीरा दो हज़ार इक्कीस में गुजरात में। रमप्पा मंदिर पालमपेट रुद्रेश्वर शिव मंदिर भी इसे कहते हैं दो हज़ार इक्कीस में तेलंगाना में, तो इन्हें भी याद रखिएगा। विश्व विरासत सूची से निकाले गए विश्व विरासत स्थल औरिक सेंचुरी ओमान में ये दो हज़ार सात में इसे बाहर किया गया। एल्बा वैली ड्रेसडेन जर्मनी में दो हज़ार उन्नीस नौ में इसे बाहर किया गया। लिवरपूल इंग्लैंड का दो हज़ार इक्कीस में इसे बाहर किया गया। दो हज़ार तेरह में मणिपुर का पारंपरिक गायन ढोल और नृत्य संकीर्तन के साथ बांग्लादेश की जामदानी बुनाई और जापान में भोजन पकाने का पारंपरिक तरीका वासोकू सहित चौदह नई प्रविष्टियों को यूनेस्को की इंटी इंटीजीवल हेरिटेज सूची में शामिल किया गया। भारत की प्रतिरक्षा देख लीजिए। भारत की रक्षा के लिए सेना का गठन किया जाता है और जिसका सर्वोच्च सेनापति भारत का राष्ट्रपति होता है, किंतु रक्षा संबंधी सारा केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा किया जाता है। रक्षा मंत्री सशक्त सेनाओं का के प्रशासन का कार्य करता है। भारतीय सशक्त सेनाओं को अग्रलिखित तीन भागों में बांटते हैं। थल सेना, इसका प्रधान chief of the army staff होता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसमें सात कमांड बांटे गए, जिसका विवरण इस तरह है। ये कमांड हो गया इस मुख्यालय। पश्चिमी कमांड चंडी मंदिर, उत्तरी कमांड उधमपुर, मध्य कमांड लखनऊ, पूर्वी कमांड कोलकाता, दक्षिणी कमांड पुणे, दक्षिण पश्चिम command Jaipur, training command Shimla. प्रत्येक command general officer commanding in chief के अधीन होता है। ठीक है। जल सेना नेवी, इसका प्रधान एडमिरल रैंक का chief of the naval staff होता है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। समस्त जल सेना को तीन कमांड में बांटा गया है। इसका अधिकारी एक वाइस एडमिरल होता है। प्रत्येक कमांड का विवरण इस प्रकार है। पूर्वी कमांड विशाखापत्तनम, पश्चिमी कमांड मुंबई में, दक्षिणी कमान कोची में। फिर वायुसेना आती है। इसका प्रधान एयर चीफ मार्शल रैंक का होता है, जिसे chief of the air staff कहते हैं। इसका मुख्यालय भी नई दिल्ली में है। वायुसेना को सात कमांडों में बांटा गया है। पूर्वी कमांड शिलांग में, केंद्रीय कमांड इलाहाबाद, दक्षिण पश्चिम कमांड गांधीनगर, मेंटेनेंस कमांड नागपुर, पश्चिमी कमांड नई दिल्ली, दक्षिणी कमांड तिरुवनंतपुरम, ट्रेनिंग कमांड बेंगलुरु। आप देखिए कि हमारे पास तीनों तरह की सेनाएं होना चाहिए, वायु, जल, थल, कहीं से भी हमें अगर प्रॉब्लम होती है तो वो सामना कर सकें। क्योंकि आप देखिए कि पानी के जरिए आतंकवादी घुस आते हैं, या फिर आप देखिए ऊपर से वायु के जरिए, वायुयान के जरिए। कमीशन ऑफिसर की पद श्रेणी हो गई, थल सेना में, स्थल सेना में हो गई, वायु सेना में, जल में। General, air chief of marshal, admiral, lieutenant general, air marshal, vice admiral, major general, air vice marshal, rear admiral, brigadier, air commodore, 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 colonel, group captain, captain, lieutenant colonel, wing commander, commander, major squadron leader, lieutenant commander, captain, flight lieutenant, lieutenant, lieutenant flying flying officer, sub lieutenant. अंग्रेजी अंग्रेजी भारतीय सेना का निर्माण 1748 में प्रारंभ हुआ था। उस समय मेजर स्टेंजर लॉरेंस ने मद्रास में भारतीय सैनिकों की एक छोटी टुकड़ी का निर्माण किया। इसी कारण मेजर स्टेंजर लॉरेंस और को अंग्रेजी भारतीय सेना का जनक भी पुकारा जाता है।
रक्षा स्टाफ स्टाफ प्रमुख सीडीएस, देश में उच्चतर रक्षा प्रबंधन में सुधार लाने के लिए सेना प्रमुख समतुल्य वेतन और अतिरिक्त सुविधाएं सुविधाएं वाले सीडीएस पद का गठित किया गया, जो फोर स्टार वाले जनरल रैंक का है। रक्षा स्टाफ प्रमुख चीफ ऑफ डिफेंस रक्षा मंत्रालय में बनाए गए सैन्य मामलों के विभाग डीएमए के मुखिया होंगे और इसके सचिव के रूप में कार्य करेंगे। जनरल बिपिन रावत ने एक जनवरी 2020 से तीन वर्ष के लिए देश के प्रथम सीडीएस के रूप में पद ग्रहण किया था, लेकिन आप सभी जानते हैं कि इनकी दुर्घटना हो गई थी। ठीक है, जनरल बिपिन रावत। भारत की सैनिक प्रशिक्षण संस्थान थल सेना प्रशिक्षण संस्थान, national defence academy Khadakwasla, Indian military Dehradun academy Dehradun, infantry school Mhow, artillery school Deolali, national defence college New Delhi, defence service staff college Wellington, armed centre Ahmednagar. ये वायुसेना प्रशिक्षक संस्थान हो गए। ये संस्थान स्थान air force administrative college Coimbatore, paratrooper training school Agra, air force technical college Jahali Jalahalli Bangalore, air force academy Hyderabad, elementary flying school Bidar, कहाँ? बिदर। नौसेना प्रशिक्षण संस्थान है आईएसएस चिल्का भुवनेश्वर में, INS Tarkas Visakhapatnam, INS Shivaji Lonavala, INS Bindurathi Kochi, Indian naval academy Kochi. अग्निशमक सेवाओं के अधिकारियों का प्रशिक्षण नागपुर की राष्ट्रीय अग्निशमक सेवा महाविद्यालय ये उन्नीस सौ छप्पन में स्थापित होता है, हुआ था। अग्निशमक राज्यों का मामला है, अग्निशमन राज्यों का मामला है, और इसीलिए आप देखते हैं तरह अलग अलग तरीके से वो इसका वो करते हैं, क्या भर्ती करते हैं। और आप भी देखते होंगे कि जॉब निकलती है इस क्षेत्र में भी। भारत की आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था भी देख लेते हैं। आप देखिए अंदर भी तो प्रॉब्लम बने रहती हैं। भारतीय प्रतिरक्षा से संबंधित संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रमुख संस्थाओं का विवरण इस तरह से है। नेशनल कैडेट कोर एनसीसी, इसकी स्थापना 1948 में की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य है कि भारत की रक्षा के प्रति युवकों और युवतियों को जागरूक करना और उन्हें अंतिम रक्षा पंक्ति के लिए तैयार करना। इसका आदर्श वाक्य है एकता और अनुशासन। एनसीसी आप लोग ज्वाइन भी करते होंगे। प्रादेशिक सेवा सेना, इसका गठन रक्षा की द्वितीय पंक्ति के रूप में किया गया। इसमें 18 से 35 वर्ष की आयु के नौजवान नागरिक भर्ती किए जाते हैं। इन्हें पार्ट टाइम में सैनिक प्रशिक्षण दिया जाता है और आपात स्थिति में इन्हें इस सेना को बुलाया जाता है। सीमा सुरक्षा बल, इसकी स्थापना 1965 में की गई थी। इसका प्रमुख कार्य शत्रु सेना की घुसपैठ और सीमा उल्लंघन के से अपने देश की सीमा को सुरक्षित बनाना। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। असम राइफल, पूर्वोत्तर में भारत म्यांमार सीमा और भारत चीन सीमा की सुरक्षा असम राइफल्स द्वारा की जाती है। देश के इस प्राचीनतम अर्धसैनिक बल की स्थापना उन्नीस सौ अठारह सौ पैंतीस में कछार लेवी के नाम से हुई थी। यह केंद्रीय सशक्त बल है जिसकी छियालीस बटालियन है। इसका मुख्यालय शिलांग में है। इस बल को प्यार से पूर्वोत्तर का प्रहरी और पर, परवर्तीय लोगों का मित्र भी कहते हैं। छोटे छोटे हैं, ये भी इनसे भी याद रखिएगा, ठीक है। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी, ये भी सुनते रहते होंगे। देश में आतंकवाद की चुनौती का सामना करने के लिए उन्नीस सौ चौरासी में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की स्थापना की गई। एनएसजी यूके यूके के एस ए एस और जर्मनी के G S G nine commando बलों के पैटर्न पर आधारित है। इसके दो समूह हैं, स्पेशल एक्शन ग्रुप जिसमें सैन्य कर्मचारी होते हैं और दूसरा है स्पेशल रिजर्व ग्रुप जिसमें राज्य पुलिस बलों के कर्मचारी होते हैं। एनएसजी कमांडो को आमतौर पर ब्लैक कैट कमांडरों के नाम से भी जानते हैं। इसकी ट्रेनिंग मानेसर हरियाणा में होती है, ठीक है। फिर आप देखेंगे केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, जिसे आप लोग सी I S F के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में। और इस बल पर केंद्रीय सरकार के औद्योगिक परिसर में काम करने वाले कारीगरों और वहां की संपत्ति की सुरक्षा प्रदान करने की जिम्मेदारी होती है। इस बल के अधिकारियों को हकीम हकीम पेट हैदराबाद स्थित राष्ट्रीय औद्योगिक सुरक्षा अकादमी में प्रशिक्षण दिया जाता है। फिर आप लोग केंद्रीय सुरक्षा बल के बारे में, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के बारे में सुनते होंगे, सी आर पी एफ। इसकी स्थापना 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में क्राउन रिप्रेजेंटेटिव्स पुलिस के रूप में नीमच में की गई थी। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास के बाद इसे सी आर पी एफ कहा जाने लगा। राजस्थान के माउंट आबू में सी आर पी एफ एकेडमी स्थित है। यहाँ इस बल के अधिकारियों को ट्रेनिंग दी जाती है। इसके अलावा नीमच, मध्य प्रदेश, कोयम्बटूर, तमिलनाडु, नांदेड़, महाराष्ट्र में सी आर पी एफ की तीन प्रशिक्षण कॉलेज भी हैं, जहाँ अधीनस्थ अधिकारियों के लिए पाठ्यक्रम चलाए जाते हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की उन्नीस सौ उनतालीस में एक बटालियन थी जो बढ़कर चार जोनों, बीस प्रशासनिक क्षेत्रों, दो संचालक क्षेत्रों, छत्तीस प्रशासनिक रेंजरों, सात संचालन रेंजरों, दो सौ अट्ठाईस बटालियनों बटालियनों और इकतालीस ग्रुप केंद्रों, पंद्रह प्रशिक्षण संस्थानों, चार संयुक्त अस्पतालों तक पहुंच गई है। यह देश का एकमात्र केंद्रीय सशक्त पुलिस बल है जिसमें तीन महिला बटालियन हैं। सीआरपीएफ को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोसोवो, हैती और श्रीलंका में तैनात किया गया और श्रीलंका में सीआरपीएफ की दो बटालियनें और महिला बटालियन की एक कंपनी भारतीय शांति सेना की हिस्सा थी। त्वरित कार्यबल सीआरपीएफ का ही एक भाग है, जिसकी स्थापना दंगों जैसी स्थितियों से निपटने के लिए उन्नीस सौ बावन में की गई। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की महिला कैप्टन कमलेश कुमारी को संसद भवन पर हमले 13 दिसंबर 2001 के दौरान वीरतापूर्वक आतंकवादियों को मार गिराने के कारण मरणोपरांत शांति काल में दिए जाने वाले शौर्य पुरस्कार अशोक चक्र प्रदान किया गया था। सशक्त सीमा बल भी आप लोगों ने सुना होगा, एसएसबी। 15 दिसंबर 2003 से पहले तक इसका नाम स्पेशल सर्विस ब्यूरो था। इसका गठन उन्नीस में किया गया था। इसका गठन का उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य इसका था उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद सीमावर्ती क्षेत्रों के लोगों में विश्वास पैदा करना और देशभक्ति की भावना का विकास करना। एसएसबी 15 जनवरी 2001 से गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में है। वर्तमान में भारत, नेपाल, भारत, भूटान सीमाओं पर कार्यरत एसएसबी इसके पहले भारत चीन की सीमावर्ती क्षेत्रों के अलावा राजस्थान, गुजरात, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम की सीमाओं पर अपनी सेवा दे चुका है। फिर आप लोग एक सुनते हैं आईटीबीपी, तिब्बत सीमा सुरक्षा बल। भारत तिब्बत सीमा सुरक्षा पुलिस का, सीमा पुलिस का गठन चीन आक्रमण के बाद अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को किया गया था। इसका गठन खुफिया सिग्नल, पायनियर, इंजीनियर, चिकित्सा और छापामार की एकीकृत इकाई के रूप में किया गया था। नियंत्रण प्रारंभ में खुफिया ब्यूरो के हाथों में था, लेकिन 1975 में इसके कार्य क्षेत्र की पुनः व्याख्या की गई, जिसके तहत इन पर सीमा पार से घुसपैठ और अपराध को रोकने के का उत्तरदायित्व सौंपा गया। भारत तिब्बत सीमा पुलिस का मुख्यालय नई दिल्ली में है और उसका अध्यक्ष महानिदेशक होता है। आईटीबीपी का आदर्श है वाक्य है शौर्य, दृढ़ता, कर्म निष्ठा। यह बल वर्तमान में मध्य और पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में आपदा प्रबंधन की नोडल एजेंसी का दायित्व संभालने के साथ साथ कैलाश मानसरोवर यात्रा के दौरान तीर्थ यात्रियों की सुरक्षा, सुरक्षा, संचार और स्वास्थ्य सुविधाएँ भी उपलब्ध करवाता है। वर्तमान में भारत तिब्बत सीमा पुलिस में कुल अड़सठ बटालियन है इस जनवरी 2017 तक। ये संगठन इन्हें भी देख लीजिए, इनका स्थापना वर्ष मुख्यालय हो गया। जैसे असम राइफल ये 1835 में शिलोंग में, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ये आप देखेंगे उन्नीस सौ उनतालीस में नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। होमगार्ड 1946 में विभिन्न राज्यों में, राष्ट्रीय कैडेट कोर 1948 में नई दिल्ली में, प्रादेशिक सेवा प्रादेशिक सेना उन्नीस सौ उनचास में विभिन्न राज्यों में, भारत तिब्बत सीमा पुलिस ये उन्नीस सौ बासठ में नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। सीमा सुरक्षा बल 1965 में नई दिल्ली में, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल उन्नीस सौ उनहत्तर में नई दिल्ली में, तटरक्षा बल ये उन्नीस सौ उन्नीस सौ अठहत्तर में नई दिल्ली में, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड उन्नीस सौ चौरासी में नई दिल्ली में, त्वरित कार्य बल उन्नीस सौ बानवे में, और राज्य पुलिस आप देखते हैं विभिन्न राज्यों में देखते हैं।
फिर आप देखेंगे प्रमुख राज्यों की स्थापना दिवस हो गया। आप सभी जानते हैं कि 21 जनवरी को मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा दिवस के रूप में मनाते हैं। 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में, 6 फरवरी को जम्मू कश्मीर दिवस के रूप में, 20 फरवरी को मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश के दिवस के रूप में, ग्यारह मार्च को अंडमान निकोबार द्वीप समूह दिवस के रूप में, 22 मार्च को बिहार दिवस, 30 मार्च को राजस्थान दिवस, 1 अप्रैल उत्कल उड़ीसा दिवस, 14 अप्रैल तमिलनाडु दिवस, 15 अप्रैल हिमाचल प्रदेश दिवस, 1 मई को गुजरात और महाराष्ट्र दिवस। कौन सा? गुजरात और महाराष्ट्र दिवस। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और 16 मई ये आप देखेंगे कि आपका सिक्किम दिवस, 2 जून तेलंगाना दिवस, 1 नवंबर पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश दिवस, 19 दिसंबर गोवा दिवस, 1 दिसंबर नागालैंड दिवस। इन दिन हॉर्नबिल महोत्सव का आयोजन भी होता है। ठीक है, भारत के प्रमुख शोध संस्थान हो गए, जैसे आपका ये राष्ट्रीय भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में, केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कोयम्बटूर में, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान ये राजमुंद्री में, भारतीय चीनी तकनीक संस्थान कानपुर में, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में, केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में, भारतीय मौसम संस्थान मौसम विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में, रमन अनुसंधान संस्थान बंगलोर में, राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जमशेदपुर, कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान अहमदाबाद में, राष्ट्रीय प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में, भाभा परमाणु राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र ट्राम्बे में, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान देहरादून में, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में, Tata institute of fundamental research Mumbai में, इंडियन सिक्योरिटी प्रेस पुणे में, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में, केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की में, केंद्रीय जांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान कोलकाता में, केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान कराईकुड़ी में, केंद्रीय यांत्रिक इंजीनियर अनुसंधान संस्थान दुर्गापुर में, केंद्रीय नमक व समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान भावनगर में, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण नई दिल्ली में, भारतीय राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान हैदराबाद में, केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कासरगोड में, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान शिमला में, दृष्टि विकलांग हेतु राष्ट्रीय संस्थान देहरादून में, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र बेंगलोर में, केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में, भारतीय लाल लाह अनुसंधान संस्थान रांची में, केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान जलगोड़ा में, केंद्रीय खनन अनुसंधान केंद्र धनबाद में, भारतीय सर्वेक्षण विभाग देहरादून में, भारतीय मौसम वेधशाला पुणे में है। कहाँ है? पुणे में है।
फिर आप देखेंगे जीवाणु प्रौद्योगिकी संस्थान चंडीगढ़ में, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान गांधीनगर, भारतीय भूचुंबकीय संस्थान मुंबई, भारतीय खगोल संस्थान बेंगलुरु, समुद्री राष्ट्रीय समुद्री डिजाइन संस्थान पणजी, डीजल लोकोमोटिव बॉक्स वाराणसी में, केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, केंद्रीय ट्रैक्टर संस्थान नई दिल्ली, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ, भारतीय रासायनिक जैविक संस्थान कोलकाता, उच्च अक्षांश अनुसंधान प्रयोगशाला यह है आपकी गुलमर्ग, केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नागपुर, औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ, कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान हैदराबाद, कहाँ? हैदराबाद, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग कोलकाता, केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान Kolkata, centre for DNA fingerprinting and diagnose diagnostics Hyderabad में, राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र गुड़गांव, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जलाह जलाहली, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक, भारतीय दलहन शोध संस्थान कानपुर, केंद्रीय जल एवं विद्युत अनुसंधान केंद्र खड़गवासला। तो ये आपके कुछ अनुसंधान एक तरह से संधान थे, उनके विभाग उनके मुख्यालय हो गए, ठीक है। इनके बारे में भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है, पूछ लेगा कि भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड कहाँ है, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है, ठीक है। जो भारत के प्रमुख वाद्य यंत्र हैं, उनके जो वादक रहे हैं, इनके बारे में भी याद रखिएगा, क्योंकि कई बार आपसे पूछ लेता है कि पंडित रविशंकर का संबंध किससे रहा है। इस तरह के क्वेश्चंस भी तमाम एग्जाम में आ जाते हैं। तो सितार, अगर सितार से जुड़े हुए लोगों की बात करें तो पंडित रविशंकर हो गए, निखिल बनर्जी, विलायत खां, बंदे हसन, शाहिद शाहिद परवेज, उमाशंकर मिश्र, बुद्धादित्य मुखर्जी। तबला से देख जुड़े हुए लोगों की बात करें तो जाकिर हुसैन, लतीफ़ खां, अल्लार अल्लार खां और खां, गुदई महाराज और किस, किशन महाराज, फयाज खां, सुखविंदर सिंह। बांसुरी से बात करें तो पन्नालाल घोष, हरि प्रसाद चौरसिया और बी कुंजमणि, एन नीला, राजेंद्र प्रसन्ना, राजेश कुलकर्णी आदि। सरोद से संबंधित लोगों की बात करें तो अमजद अली खां, अली अकबर खां, अलाउद्दीन खां, हाफिज खां, विश्वजीत राय चौधरी, जरीन दारूवाला, मुकेश शर्मा, सहनाई बिस्मिल्लाह खां, दयाशंकर जगन्नाथ, अली अहमद हुसैन खां। वायलिन से जुड़े लोगों की बात करें doctor N Rajan, Vishnu Govind Jog, L Subramaniam, Sangeeta Rajan, Kunnakudi Vidya Vaidyanathan, T N Krishnan. वीणा की बात करें, वीणा तो आप देखेंगे कि एस बालचंदन, बदरुद्दीन डागर, कल्याण कृष्ण भागवतार बी दोरोस्वामी अयंगर। संतूर की बात करें तो भजन सुपौरी, शिव कुमार शर्मा। पखावज की बात करें तो उस्ताद रहमान खां, गोपाल दास, छत्रपति सिंह। रुद्र वीणा की बात करें तो उस्ताद सादिक अली खां, असद अली खां। मृदंग की बात करें तो ठाकुर भीकम सिंह, पालधार रघु, डॉक्टर जगदीश सिंह जगदीश सिंह, टीवी गोपाल कृष्णन। सारंगी की बात करें तो उस्ताद बिंदु खां। ना नादस्वरम की बात करें तो शेख चिन्ना, मौलाना राजरतन पिल्लई, नीरू स्वामी पिल्लई। सिमंजनी की बात करें तो जुबिन मेहता। प्रमुख शास्त्रीय नृत्य पर उसके कलाकार भरतनाट्यम यामिनी कृष्णमूर्ति, सोनल मानसिंह, रुक्मणी देवी, अरुणडेल, टी बाल सरस्वती, पद्मा सुब्रमण्यम, एस के सरोज, रामगोपाल, लीला सैमसन, मृणालिनी साराभाई, वैजयंती माला बाली, मालविका सरकार, प्रियदर्शनी गोविंद। कुचिपुड़ी की बात करें तो यामिनी कृष्ण कृष्णमूर्ति, लक्ष्मी नारायण शास्त्री, राधा रेड्डी, राजा रेड्डी, स्वपन सौंदरी, वेदांतम सत्यनारायण वेम्पति, चिन्ना सत्यम। ओडिसी की बात करें तो संयुक्त पानीग्रही, सोनल मानसिंह, किरण सहगल, माधवी मुदगल, रानी कर्ण, कालीचरण पटनायक, इंद्राणी रहमान, सेरोन लोवेन, मिर्टा बारवी अर्जेंटीना की। नृत्य गुरु मोहन महापात्र, केलूचरण महापात्र, पंकज चरण दास, हरे हरे कृष्ण बे, बेहरा, मायाधर रावत। कथकली बल तोल नारायण मेनन, उदय शंकर, कृष्ण नायर, शांताराव, मृणालिनी साराभाई, आनंद शिवरामन, कृष्णन कुट्टी। कथक से बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सुखदेव महाराज, सीता सितारा देवी, गोपी कृष्ण, शोभना नारायण, मालविका सरकार, चंद्रलेखा, बिंद्रादीन महाराज, अच्छन महाराज, नारायण प्रसाद, इन्हें भी याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि मणिपुरी गुरु अमली सिंह, आतम सिंह, नल कुमार सिंह, झावेरी बहनें, दर्शन नयना, सुपर सुवर्णा, रंजना झावेरी, सबिता मेहता, काला कलावती देवी, चारू माथुर, सोनारिका सिंह, गोपाल सिंह, बिम बिंबावती, मोहिनीअट्टम से कल्याणी अम्मा, भारती शिवाजी, रागिनी देवी, हेमा मालिनी, श्रीदेवी, शांताराव, तारा निधि गाड़ी, गीता गायक। कथक कली नृत्य शैली का सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षण संस्थान प्रशिक्षण संस्थान भारत पूजा स्थित केरल कलामंडलम में है। तमाल तमिलनाडु के अर्काट जिला के चिदम्बरम नगर पर में भारतनाट्यम का जन्म हुआ और भरत मुनि इसके आदि आचार्य जाने जाते हैं। दक्षिण का संगीत कर्नाटक संगीत कहलाता है।
दक्षिण का संगीत कर्नाटक संगीत कहलाता है। इसका जन्म भी तमिलनाडु में हुआ है। इस संगीत के पोषक संत त्यागराज श्यामा शास्त्री पुत्र स्वामी दीक्षातार मार माने जाती हैं। यह तीन ही तमिलनाडु में ही पैदा हुए। कहाँ? तमिलनाडु में। ये भारत के प्रमुख जो सांस्कृतिक संस्थान उनकी स्थापना वर्ष है, इन्हें भी याद रखिएगा। जैसे आपका अगर आप देखें एशियाटिक समाज सत्रह सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण सत्रह सौ इकसठ में इसकी माफ़ करिए अठारह सौ इकसठ में इसकी स्थापना हुई थी। कब? अठारह सौ इकसठ में। भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार अठारह सौ इक्यासी में। केंद्रीय सचिवालय पुस्तकालय अठारह सौ इक्यानवे में। भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण उन्नीस सौ पैंतालीस। राष्ट्रीय पुस्तकालय कोलकाता उन्नीस सौ अड़तालीस। और संगीत नाटक अकादमी उन्नीस सौ तिरपन। ललित कला अकादमी उन्नीस सौ चौवन। साहित्य अकादमी उन्नीस सौ चौवन। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय 1975 से एक स्वायत्त संस्था थी, उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र उन्नीस सौ सतासी में। ये समाधि स्थल है, इन्हें भी देखिए। राजघाट महात्मा गांधी से जुड़ी हुई, शांतिवन जवाहरलाल नेहरू, विजय घाट लाल बहादुर शास्त्री, शक्ति स्थल इंदिरा गांधी, अभय घाट मोरारजी देसाई, किसान घाट चौधरी चरण सिंह, उदय भूमि के आर नारायण, वीरभूमि राजीव गांधी, महा महाप्रयाण घाट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, नारायण घाट गुलजारी लाल नंदा, समता स्थल जगजीवन राम, चैत्रा भूमि बी आर अंबेडकर, एकता स्थल ज्ञानी जैल सिंह, कर्म भूमि शंकर दयाल शर्मा, सदैव अटल, ये आप देखिए अटल बिहारी वाजपेयी। राज्यों से संबंधित लोक नृत्य हैं। झारखंड में छऊ, सरहुल, जट जटनी, कर्मा, डांगा, विदेशिया, सोहराई, ये सभी झारखंड के लोक नृत्य हैं। उत्तराखंड गढ़वाली, कुमायूं, कजरी, झोरा, रासलीला, चफादी। आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी शास्त्रीय है और घंटा घंटा मर्दाला और मोहिनी अट्टम शास्त्रीय है, कुंभी, सिद्धि माधुरी और छड़ी। छत्तीसगढ़ में पंडवानी, गौड़ी, कर्मा, झूमर, डागला, पाली, टपाली, नवारानी, देवारी। हिमाचल प्रदेश में धमान, छपेली, महाथू, नटी, डांगी, चंबा, थाली, झेता, ढप, डंडा नाच आदि। गुजरात में गरबा, डांडिया, टिप्पानी, जोरियोन, भवाई, रासलीला, लास्या, पनीहरी, पनीहारी, ठीक है, गुजरात के हो गए। असम में देखेंगे तो बिहू, बिछुआ, नट पूजा, महारास, खेल गोपाल, झुम झुमोरा, होपजनाई, कली गोपाल, नागा नृत्य, बुगुरुम्बा, अंकिया नाट। पश्चिम बंगाल में काटी, काटी के बाद आप देखें गंधीरा और डाली, जात्रा, बाउल, मरसिया, कीर, कीर्तन। क्या कीर्तन, ये भी याद रखिएगा। इसमें पश्चिम बंगाल आप जानते हैं इसकी राजधानी कोलकाता है, ये तो आपको मालूम होगा कि नहीं है, कोलकाता है इसकी राजधानी। और गंभीरा, ढाली, डाली, जात्रा, बाउल, मरसिया, कीर्तन। केरल की देखें तो कथकली, ओट्टम, ओट्टम के बाद आप देखेंगे धूमरा, माफ़ करिए, ओट्टम, धोलाल, मोहिनी अट्टम, काली अट्टम, पादयानी। मणिपुर में मणिपुरी, राखाल, नटराज, महारास, रौखत। उड़ीसा में उड़ीसी, सवारी, धूमरा, धूमरा, उड़ीसा में धूमरा, पेंका, मुंडरी, छऊ, आया आया। राजस्थान में झूमर, फिर आप देखें घापाल, फुंदी, पनिहारी, जिंदात, नेजा, गणगौर। और महाराष्ट्र में लावनी, नकटा, कोली, झेल, लेझिम, गफा, बोहदा, गुरीचा, ललिता, तमाशा, मौनी, लेजम, पोवाड़ा। मेघालय में आप देखें अगर लाहो, बंगला आदि। गोवा में मांडी, झागोर, खोल, ढकनी। अरुणाचल प्रदेश में जाइए मुखौटा, मुखौटा नृत्य, योद्ध नृत्य। कर्नाटक में यक्षगान, कुनीता, करगा, लांबी, वीरगा, वी, वीरगासे। नागालैंड में चोंग, खेवा, लीम, नुरा लीम। आप फिर आप देखेंगे आपका पंजाब में भांगड़ा, गिद्धा, डफ, धमान। मिजोरम में खांटम, पाखफू पिल्ला, चेरोकान। जम्मू कश्मीर में हेकात, मंद, जास, कूद कूद, दंडी नाच, दमाली। तमिलनाडु भरतनाट्यम शास्त्रीय कुम्मी, कोलटम, कावड़ी। उत्तर प्रदेश में रास, रामलीला, नौटंकी, झूला, काजरी, जद्रा, चाजरी, जैता। भारत की प्रमुख लोक कला देख लीजिए, रंगोली महाराष्ट्र में, फिर आप देखिए साथिया गुजरात में, गोदना गोदना बिहार में, अहप्पन बिहार में, मंड मांडान ये आप देखिए राजस्थान में, चौक पूर्णा उत्तर प्रदेश में, मेहंदी राजस्थान में। बिहू नृत्य, यह नृत्य असम में आप सभी जानते हैं कि असम के कचारी व खछारी जनजातियों में प्रचलित है। यह वर्ष में तीन बार आयोजित किया जाता है। फिर गरबा, यह जम्मू कश्मीर राज्य का सबसे प्रसिद्ध लोक नृत्य है। इसमें ग्रामीण स्त्रियां दो पंक्तियों में आमने सामने खड़ी होकर एक दूसरे के गले में अपनी बाहें डालकर नृत्य करती हैं। गरबा देख लिया।
माफ करिए, ये रऊ राउफ है, ठीक है, जो यह जम्मू कश्मीर राज्य का सबसे प्रसिद्ध लोक नृत्य है। इसमें ग्रामीण स्त्रियां दो पंक्तियों में आमने सामने खड़ी होकर एक दूसरे के गले में अपनी बाहें डालकर नृत्य करती हैं। गरबा, ये तो आप लोगों ने देखा होगा, जेठालाल समझ रहे हैं, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, उसमें गरबा आप लोग देखते रहते हैं। गुजरात राज्य में प्रचलित स्त्रियों का लोक नृत्य है, नवरात्रि के अवसर पर आयोजित किया जाता है और मिट्टी के एक छिद्रयुक्त घड़े में दीपक रखकर उसके चारों ओर गोल घेरा बनाकर माथे पर दीपक युक्त मिट्टी का पात्र रखकर नृत्य किया जाता है। फिर आप देखें काल वेलिया, यह राजस्थान की कालबेलिया सपेरा जनजाति की स्त्रियों का नृत्य है। इसमें पोशाकें तथा नृत्य की चाल सर्प के समान होती है। बीन इस नृत्य विद्या का लोकप्रिय वाद्य यंत्र है। 2011 में यूनेस्को ने काल बेलिया लोकगीत तथा नृत्य को मानवता की अमूर्त अमूर्त सांस्कृतिक विरासत विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया है। फिर आप देखेंगे आपका है घूमर, यह राजस्थान का प्रचलित लोक नृत्य है जिसमें जिसे भील जनजाति की स्त्रियां करती हैं। फिर आप देखेंगे पांडवानी, यह छत्तीसगढ़ में प्रचलित एकल लोक नृत्य है। इसका संबंध मूल रूप से पांडवों की कथा से है। वर्तमान में तेजन बाई पांडवानी की प्रसिद्ध कलाकार हैं। भांगड़ा, यह पंजाब का लोक नृत्य है जो वहाँ के पुरुषों के द्वारा किया जाता है। तमाशा, यह महाराष्ट्र का नृत्य है, नाटिका, इसे विकसित करने का श्रेय बंसीधर भट्ट को जाता है। फिर आप देखेंगे टिप्पानी, टिप्पानी लोक नृत्य महिलाओं द्वारा चोरवाड़ सौराष्ट्र गुजरात में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? गुजरात में, ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे प्रमुख व्यक्तियों के लोकप्रिय नाम हो गए, जैसे सीमांत गांधी। आप सभी जानते हैं कि खान अब्दुल गफ्फार खान का नाम था, सीमांत गांधी के नाम से इसे इन्हें जानते थे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को, बापू महात्मा गांधी को, वायुवृद्ध पुरुष दादा भाई नौरोजी को, लोह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को, शांति पुरुष लाल बहादुर शास्त्री को, पंजाब केसरी लाला लाजपत राय को, बंगाल केसरी आशुतोष मुखर्जी को, बिहार केसरी डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को, आंध्र केसरी टी प्रकाशम को, शेरे कश्मीर शेख अब्दुल्ला को, बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को, देशबंधु चितरंजन दास को, दीनबंधु सी एफ एंड्रयूज को, लोकमान बाल गंगाधर तिलक को, लोकनायक जयप्रकाश नारायण को, जननायक कर्पूरी ठाकुर को, राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन को। फिर आप देखेंगे गुरुदेव, क्या गुरुदेव ये रविन्द्रनाथ टैगोर को, गुरुजी एम एस गोलवलकर को, राम राजा जी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जी को, स्पैरो मेजर जनरल राजेंद्र सिंह को, महामना पंडित महाल मदन मोहन मालवीय को, अंकल हो हो ची मिन्ह को, सुपर कैट क्लाइव लॉयड को, बिहार विभूति अनुग्रह नारायण सिंह को, देशप्रिय यतेंद्र मोहन सेनगुप्त को, भारतीय फिल्मों के पितामह भी किसे? धुंडीराज गोविंद फाल्के को, विरोधाभासों का मिश्रण मोहम्मद बिन तुगलक को, विद्रोही कवि काजी नजरुल इस्लाम को, man of destiny Napoleon Bonaparte को, grand man of Britain Gladstone को, मेडन क्वीन महारानी एलिजाबेथ द्वितीय को, भारतीय पुनर्जागरण के प्रभात नक्षत्र राजा राम मोहन राय को, कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को, देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अजात शत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, कश्मीर का अकबर जैनुल आबदीन को, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को, चाचा जी जवाहरलाल नेहरू को, युवा तुर्क श्री चंद्रशेखर को, ताऊ चौधरी देवीलाल को, शहीद आजम भगत सिंह को, माता वसंत व एनी बेसेंट को, भारत कोकिला सरोजनी नायडू को, सौर कोकिला लता मंगेशकर को, उड़न परी पीटी उषा को, निर्मल हृदय मदर टेरेसा को, विश्व कवि रविन्द्रनाथ ठाकुर को, किन्हें? रविन्द्रनाथ ठाकुर को, और कवि गुरु रविन्द्रनाथ ठाकुर को, सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब को, तोता हिंद अमीर खुसरो को, बाबूजी जगत जगजीवन राम को, भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को, भारतीय मैकावेली चाणक्य को, हरियाणा हरिकेन कपिल देव को, लिटिल मास्टर सुनील गावस्कर को, हॉकी के जादूगर ध्यानचंद को, फ्यूहरर एडोल्फ हिटलर को, ward ward of Avon William Shakespeare को, भारत का शेक्सपियर महाकवि कालिदास को, गुजरात का जनक रविशंकर महाराज को, भारतीय इतिहास के निर्माता सैयद बंधु, महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र Jamnalal Bajaj, little corporal Napoleon Bonaparte, black Gandhi Martin Martin Luther King junior को, father of English poetry Geoffrey Chaucer को, maid of Orleans Joan of Arc को, और लाल बाल बाल लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल। लाल लाला लाजपत राय हो गया, बाल से बाल गंगाधर तिलक और पाल से विपिन चंद्र पाल हो गया। इन सभी को याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चन आते रहते हैं। ये कुछ आपके प्रमुख व्यक्तियों से संबंधित स्थान है, उन व्यक्तियों का संबंध इन स्थानों से रहा है, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। और इसमें आप देखें तो कौशिका ये नेपोलियन का यहाँ से संबंध रहा है, कपिल वस्तु गौतम बुद्ध का यहाँ से रहा है, मैसिडोनिया सिकंदर महान का रहा है, ट्रैफाल्गर नेल्सन का यहाँ से रहा है, जलियांवाला बाग हत्याकांड जनरल डायर, आनंद भवन जवाहरलाल नेहरू, चित्तौड़गढ़ महाराणा प्रताप, हल्दी घाटी महाराणा प्रताप, साबरमती महात्मा गांधी, मकदूनिया सिकंदर महान, शांति निकेतन रविन्द्रनाथ ठाकुर, तलवंडी गुरु नानक, सेवाग्राम महात्मा गांधी। और सेवाग्राम के बाद आप देखेंगे पावापुरी पावापुरी, इसमें आप देखेंगे कि महावीर, कुशीनगर गौतम बुद्ध, जेरूसलम ईसा मसीह, लुम्बिनी गौतम बुद्ध, मक्का मोहम्मद साहब, वाटरलू नेपोलियन, पोरबंदर महात्मा गांधी, बारदौली वारदौली सरदार पटेल, फतेहपुर सीकरी अकबर महान, पुदुचेरी अरविंद घोष, वेलूर रामकृष्ण परमहंस, पवनार विनोबा भावे, श्रीरंगपट्टनम टीपू सुल्तान, कुंडग्राम महावीर, जीरादेई डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, कटक सुभाष चंद्र बोस, तिरुभवन त्रिमूर्ति भवन पंडित जवाहरलाल नेहरू से संबंधित है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और अब देखिए प्रमुख पुरस्कार और सम्मान है, तो सबसे पहले नोबेल पुरस्कार को देख लीजिएगा। देखिए important topic for I S P C S के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी होगी, उसमें हम लोगों ने नोबेल पुरस्कार के बारे में एक पूरी क्लास ली हुई थी। तो मुझे लगता है अगर आप लोग उसे कवर कर लेते हैं और नोबेल पुरस्कार से कभी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं तो कभी कोई नहीं छूटेगा, वहाँ जाकर आप देख लीजिएगा। नोबेल पुरस्कार की स्थापना स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल ने 1901 में की थी। अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल का जन्म 1833 में स्वीडन के शहर स्टॉकहोम में हुआ था। 9 वर्ष की उम्र में वे अपने परिवार के साथ रूस चले गए और अल्फ्रेड नोबेल एक अविवाहित स्वीडिश वैज्ञानिक और केमिकल इंजीनियर थे। अविवाहित करने का मतलब इनकी शादी नहीं की इन्होंने। और जिसमें आप देखेंगे अठारह सौ सड़सठ में डायनामाइट की खोज की इन्होंने और स्वीडिश लोगों को अठारह सौ छियानवे में उनकी मृत्यु के बाद ही पुरस्कारों के बारे में पता चला। जब उन्होंने उनकी वसीयत पढ़ी तो जिसमें उन्होंने अपने धन से मिलने वाली सारी वार्षिक आय पुरस्कारों की मदद करने के करने में दान कर दी थी। और अपनी वसीयत में उन्होंने आदेश दिया था कि सबसे योग्य व्यक्ति चाहे वह स्वीडि स्वीडिनिवियन हो या फिर ना हो, पुरस्कार प्राप्त करेगा। उनके द्वारा छोड़े गए धन पर मिलने वाला ब्याज उन व्यक्तियों के बीच वार्षिक रूप से बांटा जाएगा जिन्होंने विज्ञान, साहित्य, शांति, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अच्छा काम किया, उत्कृष्ट योगदान दिया। विश्व के आप देखें तो अंठावन कितना, यह आपका पांच करोड़ नवासी लाख साठ हजार अमेरिकी डॉलर, अमेरिकी डॉलर के सबसे अधिक सबसे अधिक गौरवशाली पुरस्कार को नोबेल फाउंडेशन द्वारा मदद प्रदान की जाती है। तो एक बड़ी रकम है। पहले नोबेल पुरस्कार पांच विषयों में में कार्य के लिए दिए जाते थे। अर्थशास्त्र के लिए पुरस्कार स्वीडिश रिक्स रिक्स बैंक, स्वीडिश बैंक द्वारा अपनी तीन सौवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में उन्नीस सौ सड़सठ में प्रारंभ किया गया था। इसे उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार प्रदान किया गया था और इसे अर्थशास्त्र में नोबेल स्मृति पुरस्कार भी कहते हैं। नोबेल पुरस्कार विजेता भारतीय भारतीय मूल के देख लीजिए रविन्द्रनाथ टैगोर। 1910 में एक अंग्रेजी कवि डब्ल्यू बी इट्स ने टैगोर की काव्य संग्रह गीतांजलि का अंग्रेजी अनुवाद किया और प्रस्तावना लिखी, जिस पर 1913 में टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिला था। सी वी रमन, इन इनकी खोज रमन प्रभाव के लिए 1930 में भौतिकी का इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था।
हरगोविंद खुराना उन्नीस सौ अड़सठ में कृत्रिम जीन के संश्लेषण के लिए चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। मदर टेरेसा उन्नीस सौ उन्यासी में इन, इनके समाज सेवा संबंधी कार्य के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, इन्हें उन्नीस सौ तिरासी में उनकी खोज चंद्रशेखर सीमा के लिए भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला। अमर्त्य सेन, इन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला। बी एस नायपाल, नायपाल इन्हें 2001 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया। वेंकटरमन रामकृष्ण, भारतीय अमेरिकी रामकृष्ण को रामकृष्ण को अमेरिका के थॉमस ई स्टेज और इजराइल की अदा ई योनत के साथ प्रोटीन का निर्माण करने वाले राइबोसोम की संरचना और कार्यप्रणाली की खोज के लिए संयुक्त रूप से 2009 में रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार मिला। कैलाश सत्यार्थी, इन्हें 2014 में पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई के साथ शांति के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था, ये भी याद रखिएगा। अभिजीत विनायक बनर्जी, जिनका जन्म 1961 में बंबई में हुआ था, श्री बनर्जी को इनकी पुस्तक experimental approach to alleviating global poverty के लिए 2019 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया। इन्होंने आरंभिक जीवन में पश्चिम बंगाल में बिताया और तथा कलकत्ता विश्वविद्यालय से अध्ययन किया। उसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में दिल्ली स्थित जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र में स्नातकोत्तर की, की उपाधि प्राप्त की। इसके बाद हार्वर्ड विश्वविद्यालय गए, उन्नीस सौ अट्ठासी में अर्थशास्त्र में पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। फिर वैश्विक दरिद्रता उन्मूलन में उनके प्रायोगिक दृष्टिकोण के लिए उन्हें प्रतिष्ठित वैश्विक पुरस्कार संयुक्त रूप से उनकी अर्थशास्त्री पत्नी ईसर डफलो और एक अन्य अमेरिका स्थित अर्थशास्त्री माइकल क्रेमर के साथ दिया गया। श्री मुखर्जी कैम्ब्रिज स्थित मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में फोर्ड फाउंडेशन इंटरनेशनल में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर हैं। तो आप देखिए हमारे यहाँ के कई अर्थशास्त्री हों, वैज्ञानिक हों, डॉक्टर हों, भारत से चले जाते हैं, वो दूसरे देशों में लेने लगते हैं। वो जिस परिस्थिति में काम करना चाहते हैं वो परिस्थिति उन्हें उपलब्ध ही नहीं हो पाती है। अब देखिए उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस और उन्नीस सौ अड़तालीस में गांधी जी को पांच बार शांति पुरस्कार के लिए नामित किया गया, पर एक बार भी उन्हें पुरस्कार के लिए नहीं चुना गया। ठीक है, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, सैंतालीस, अड़तालीस। पुरस्कार के लिए बनी समिति की समिति और चयनकर्ता प्रत्येक वर्ष अक्टूबर में नोबेल पुरस्कार विजेताओं की घोषणा करते हैं, लेकिन पुरस्कार वितरण अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि यानी कि 10 दिसंबर को दिए जाते हैं। प्रत्येक पुरस्कार में एक वर्ष में अधिकतम तीन लोगों को पुरस्कार दिया जा सकता है। इनमें से प्रत्येक विजेता को एक स्वर्ण पदक, डिप्लोमा, स्वीडिश नागरिकता में एक्सटेंशन और धन दिया जाता है। अगर एक पुरस्कार में दो विजेता हैं तो धनराशि दोनों में समान रूप से बांटी जाती है। पुरस्कार प्राप्तकर्ता की संख्या अगर तीन है तो चयनित समिति के पास यह अधिकार होता है कि वह धनराशि को तीनों में बराबर बांट दे या एक को आधा दे दे और बाकी को दो बचा धन बराबर बांट दे।
अब तक केवल दो बार मृत व्यक्तियों को यह पुरस्कार दिया गया, ये जरूर याद रखिए। पहली बार एरी एक्सल कार्ल कार्लोफल्डट को 1931 में और दूसरी बार संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव डैग हैमर हैमरसोल्ड को 1961 में। 1974 में एक नियम बना कि मरणोपरांत किसी को नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाएगा, ठीक है। दो बार नोबेल पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति मैडम क्यूरी 1903 में रेडियो सक्रियता के लिए भौतिकी की खोज के लिए इन्हें मिला था और 1911 में शुद्ध रेडियम रसायन के निष्कर्षण के लिए मिला था। तो केमिस्ट्री का भी मिला और इन्हें आप देखिए भौतिकी का। लीनस पॉलिंग उन्नीस सौ चौवन में हाइब्रिडाइज्ड कक्षीय सिद्धांत रसायन के लिए और उन्नीस सौ बासठ में नाभिकीय परीक्षण निषेध संधि एक्टिविज्म शांति के लिए। जॉन बार्डन उन्नीस सौ छप्पन में ट्रांजिस्टर भौतिकी के आविष्कार के लिए और उन्नीस सौ बहत्तर में अतिचालकता के सिद्धांत भौतिकी के लिए। फ्रेडरिक मेंगा ये आप देखेंगे कि सिंगर ए उन्नीस सौ अंठावन में इंसुलिन मॉलिक्यूल की संरचना रसायन के लिए, 1980 में वायरस न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंसिंग के लिए रसायन के लिए 1980 में। फिर आप देखेंगे international committee of red cross को शांति का नोबेल पुरस्कार तीन बार दिया गया, 1917 में और 44 में, तिरसठ में। सर विलियम हेनरी ब्रैग ने अपने बेटे विलियम एल ब्रैग के साथ भौतिकी का नोबेल पुरस्कार 1980 में प्राप्त किया था, बाप बेटे को। सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम वाले पुरुष लॉरेंस ब्रैग, ये 25 साल में, महिला थी मलाला यूसुफजई 17 साल की उम्र में। सबसे अधिक उम्र में John B Goodenough USA Nobel पुरस्कार प्राप्त किया था, इन्होंने उन्हें 2019 का रसायन का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इन समय उनकी उम्र संतानवे वर्ष थी। द्वितीय विश्व युद्ध के समय 1940 से 1942 तक नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया। ऑस्कर पुरस्कार भी सुने होंगे, इसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनतीस में की गई और यह पुरस्कार विश्व फिल्म जगत के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है। यह पुरस्कार National Academy of Motion Pictures Arts and Sciences संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा दिया जाता है। इसका ऑफिशियल नाम एकेडमी अवार्ड ऑफ मेरिट है। यह पुरस्कार प्रतिवर्ष फरवरी माह में हॉलीवुड के कोडेक थिएटर में आयोजित एक भव्य समारोह में प्रदान किया जाता है और प्रथम ऑस्कर अवार्ड समारोह रोजवेल्ट होटल में हुआ था। इस पुरस्कार में दी जाने वाली प्रतिमा काली मेटल बैम पर सोने की परत चढ़ाकर बनाई जाती है और इसे पाने वाले लोगों से पहले ही एग्रीमेंट करा लिया जाता है कि वो ऐसे बेचेंगे नहीं, और अगर बेचेंगे तो सबसे पहले एक डॉलर एकेडमी को ही देंगे। ठीक है, ये ऑस्कर से नामित प्रमुख भारतीय फिल्में उन्नीस सौ सत्तावन में मदर इंडिया ऑस्कर में नामित प्रथम भारतीय फिल्म। उन आप देखिए 1988 में सलाम बॉम्बे, 2001 में लगान, 2004 में श्वास, 2005 में पहेली, 2006 में रंग दे बसंती। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। ठीक है, ऑस्कर के साथ ही नोबेल पुरस्कार को भी प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति जॉर्ज बर्नार्ड शो, इन्होंने 1925 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार, 1938 में बेस्ट स्क्रीन प्ले के लिए ऑस्कर पुरस्कार दिया गया था इन्हें। ऑस्कर और साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले दूसरे व्यक्ति बॉब डिलन, जिन्हें 2000 में ऑस्कर और 2016 में गीतकार के रूप में साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला। महबूब खां की सदर मदर इंडिया उन्नीस सौ अट्ठावन में सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा में फिल्म की श्रेणी में नामांकन पाने वाली पहली फिल्म थी ये। ऑस्कर पाने वाली पहली भारतीय महिला भानु अथैया, ये जिन्हें जिसमें गांधी फिल्म में रिचर्ड एटनबरो की कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए इन्हें यह पुरस्कार मिला। सत्यजीत रे पहले भारतीय थे जिन्होंने जिन्हें सिनेमा में उनकी उपलब्धियों के लिए उन्नीस सौ बानवे में ऑस्कर का लाइफ टाइम अवार्ड दिया गया था। फिर आप लोग रेमन मैग्सेसे पुरस्कार के बारे में सुनते होंगे। यह पुरस्कार फिलीपींस की सरकार द्वारा देश के तीसरे राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की स्मृति में उन्नीस सौ अंठावन में प्रदान किया किए जाते से प्रदान किए जा रहे हैं। इस पुरस्कार की स्थापना अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे में की गई थी। संतावन में अंठावन में पहली बार दिया गया था। यह एशिया का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है। इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं आप लोग। यह पुरस्कार के तहत विजेता को स्वर्ण पदक और पचास हजार डॉलर दिए जाते हैं। यह पुरस्कार पांच क्षेत्रों में दिया जाता है: शासकीय सेवा, समुदाय नेतृत्व, जन सेवा, पत्रकारिता, साहित्य और रचनात्मक संचार कला, अंतर्राष्ट्रीय समझ। फोर्ड फाउंडेशन की सहायता से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2001 से छठे क्षेत्र उद्गामी नेतृत्व भी दिया जाता है के लिए। फिर आप लोगों ने मान बुकर पुरस्कार, ये उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया जाने वाला यह पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कारों के बाद सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है। यह पुरस्कार वोकर कंपनी और एक एवं ब्रिटिश प्रशासक संघ द्वारा संयुक्त रूप से दिया जाता है। यह पुरस्कार किसी एक कथाकृति के लिए राष्ट्रमंडल देशों के कथाकारों को दिया जाता है। मान बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दो वर्ष में एक बार अंग्रेजी भाषा में अथवा अंग्रेजी में अनुदित उत्कृष्ट कला साहित्य के लिए विश्व भर के किसी साहित्यकार को दिया जाता है। इसके तहत आप देखें साठ हजार पाउंड की राशि प्रदान की जाती है। मान बुकर प्राप्त करने वाले भारतीय मूल के लेखक देखें तो बी एस नायपॉल, इनकी कृति थी N A N A free state उन्नीस सौ इकहत्तर में। सलमान रुश्दी मिडनाइट चिल्ड्रन उन्नीस सौ इक्यासी में, Arun Arundhati Roy the God of small things उन्नीस सौ संतानवे में, Kiran Desai the inheritance of loss 2006 में, अरविंद अदिगा ब्राइट टाइगर 2008 में इन्हें मिला। ग्रैमी पुरस्कार, ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में अभूतपूर्व उपलब्धियों के लिए दिए जाते हैं। इन्हें प्रतिवर्ष National Academy of Recording Arts and Sciences द्वारा दिया जाता है और ये पुरस्कार कुल 108 श्रेणियों में दिए जाते हैं। इसमें विजेता को एक ट्रॉफी प्रदान की जाती है जिस पर सोने का पानी चढ़ा पुराना पुरानी शैली का एक ग्रामोफोन बना होता है। सन उन्नीस सौ तिहत्तर में कंसर्ट फॉर बांग्लादेश नामक रिकॉर्ड के लिए अन्य कलाकारों के साथ भारत के भारत के सुप्रसिद्ध सितार वादक पंडित रविशंकर को भी ग्रैमी अवार्ड मिला था और फिर उन्नीस सौ चौरानवे में उनके शिष्य विश्वमोहन भट्ट को भी मिला ये पुलित्जर पुरस्कार। 1917 में प्रारंभ किया गया पुरस्कार अमेरिकी प्रकाशक जोसेफ पुलित्जर के नाम पर पत्रकारिता के क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए दिया जाता है।
और पत्रकारिता के क्षेत्र में इस विश्व का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार माना जाता है। यह यूएसए की कोलंबिया विश्वविद्यालय के द्वारा प्रदान किया जाता है। फिर आप लोग गांधी शांति अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, यह पुरस्कार उन्नीस सौ पंचानवे से भारत सरकार द्वारा विश्व शांति में उल्लेखनीय भूमिका निभाने वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। यह पुरस्कार के अंतर्गत एक करोड़ रुपए की राशि और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। गांधी शांति पुरस्कार, कलिंग पुरस्कार, यह पुरस्कार उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ हुआ था। इसे प्रारंभ करने में सबसे प्रमुख भूमिका कलिंग फाउंडेशन के संस्थापक बीजू पटनायक की थी। यह पुरस्कार यूनेस्को द्वारा विज्ञान को लोकप्रिय बनाने के लिए किए गए असाधारण प्रयास के लिए दिया जाता है। जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार विश्व शांति और अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव को बढ़ावा देने में पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के योगदान योगदान की प्रतिष्ठा में उन्नीस सौ पैंसठ में शुरू किए गए इस पुरस्कार के लिए अंतर्गत 25 लाख रुपए की राशि प्रशस्ति पत्र के साथ दी जाती है। इस पुरस्कार की घोषणा भारत सरकार के विदेश मंत्रालय करता है। प्रमुख पुरस्कार क्षेत्र और राशि, नोबेल पुरस्कार साहित्य, चिकित्सा, भौतिकी, रसायन और शांति में सभी 1901 से शुरू हो गए थे। अर्थशास्त्र में उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार दिया गया था, सात मिलियन स्वीडिश क्रोनर। ठीक है। पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में उन्नीस सौ सत्रह से दिया जा रहा है, दस हजार डॉलर। ऑस्कर पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनतीस से, कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में उन्नीस सौ बावन से सौ एक हजार पाउंड दिया जाता है। मान बुकर पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनहत्तर से दिया जा रहा है, साठ हजार पाउंड दिए जाते हैं इसमें। ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में उन्नीस सौ अंठावन से पहली बार दिया गया था। भारत रत्न कला, साहित्य, विज्ञान के क्षेत्र में विशिष्ट सेवा और तथा जनसेवा के लिए। दादा साहब फाल्के पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनहत्तर से स्वर्ण कमल और दस लाख रुपए दिया जाते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार ये साहित्य के क्षेत्र में उन्नीस सौ पैंसठ से दिया जा रहा है और ग्यारह लाख रुपए। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार सरकारी सेवा, जनसेवा, पत्रकारिता, साहित्य, संचार, अंतर्राष्ट्रीय समझ के क्षेत्र उन्नीस सौ अंठावन से पचास हजार डॉलर और दो हज़ार एक से उद्गामी नेतृत्व के क्षेत्र में। सरस्वती सम्मान साहित्य के क्षेत्र में उन्नीस सौ इक्यानवे से दिया जा रहा है, पाँच लाख रुपए देते हैं। वाचस्पति पुरस्कार संस्कृत साहित्य में उत्कृष्ट योगदान के लिए उन्नीस सौ बानवे से शुरू हुआ था, एक लाख रुपए। फिर आप देखेंगे शंकर पुरस्कार, ये भारतीय दर्शन, संस्कृति और कला के क्षेत्र में एक दशमलव पाँच लाख रुपए मिलते हैं इसमें। व्यास सम्मान साहित्य के क्षेत्र में, कबीर पुरस्कार सामाजिक सद्भाव के क्षेत्र में, ध्यानचंद पुरस्कार खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए पाँच लाख रुपए, भटनागर पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में उन्नीस सौ सत्तावन से दो लाख रुपए, धन्वंतरी पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में उन्नीस सौ इकहत्तर से, बोरलॉग पुरस्कार कृषि की पैदावार में उल्लेखनीय योगदान के लिए उन्नीस सौ तिहत्तर से, बीसी राय पुरस्कार चिकित्सा चिकित्सा के क्षेत्र में। इससे इस तरह के क्वेश्चन बन जाते हैं कि व्यास सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है या कबीर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है, तो इन्हें याद रखिएगा। अब राष्ट्रीय राष्ट्रीय पुरस्कारों को देख लीजिए।
जैसे गणतंत्र दिवस पर पुरस्कार, नागरिक पुरस्कार, भारत रत्न, एक कला, साहित्य और विज्ञान या बड़े पैमाने पर जनसेवा में उत्कृष्ट कार्य के लिए देश के का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई थी और 26 जनवरी को भारत के राष्ट्रपति के द्वारा दी जाती है। इसके मेडल में पीपल के पत्ते के आकार का एक सूर्य का चित्र अंकित रहता है। एक वर्ष में अधिकतम तीन व्यक्तियों को ही भारत रत्न दिया जा सकता है। जनता पार्टी द्वारा इस पुरस्कार को 1977 में बंद कर दिया गया था, लेकिन 1980 में फिर से कांग्रेस सरकार आई, उसने शुरू कर दिया था। 1980 में दोबारा शुरू होने पर इसे सर्वप्रथम मदर टेरेसा को प्राप्त हुआ था। जब 1980 में शुरू किया गया था उस समय मदर टेरेसा को पहली बार दिया गया था। ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और मरने मरणोपरांत सर्वप्रथम लाल बहादुर शास्त्री को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। श्री सत्यपाल आनंद ने राजीव गांधी को मरणोपरांत भारत रत्न देने की प्रक्रिया को मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में चुनौती दी गई थी। भारत रत्न एकमात्र ऐसा पुरस्कार है जिसे वरीयता सूची में स्थान स्थान दिया गया। पद्म पुरस्कार पद्म पुरस्कार भारत रत्न के बाद दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है। इसे भी भारत रत्न के साथ 1977 में बंद कर दिया गया था, लेकिन 1980 में फिर से शुरू किया गया था। तीन पद्म पुरस्कार हैं। एक तो पद्म विभूषण, सरकारी कर्मचारियों द्वारा की गई सेवाओं सहित किसी भी क्षेत्र में विशेष तथा उल्लेखनीय कार्य के लिए दिए जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है। पद्म भूषण किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट कार्य करने के लिए दिए जाने वाला तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है। पद्मश्री किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट कार्य के लिए दिया जाने वाला सब चौथा सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है। फिर आप लोग सरदार पटेल राष्ट्रीय पुरस्कार भी सुनते होंगे, राष्ट्रीय एकता। भारत सरकार ने सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर देश की एकता और अखंडता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए 2019 में सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार का गठन किया। सरदार पटेल राष्ट्रीय एकता पुरस्कार का उद्देश्य राष्ट्रीय एकता अखंडता को बढ़ावा देने के लिए और एक मजबूत और अखंड भारत के मूल्य को मजबूती प्रदान करने के लिए भारत के नागरिकों और संगठनों द्वारा उल्लेखनीय और प्रेरणादायक योगदान की पहचान करना। पुरस्कार में एक पदक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। इस पुरस्कार के साथ कोई मौद्रिक राशि या नगद पुरस्कार संबद्ध नहीं होगा। एक वर्ष में तीन से अधिक पुरस्कार नहीं दिए जाएंगे और यह सम्मान विशेष स्थिति और अत्यधिक सुयोग्य मामलों को छोड़कर मरणोपरांत प्रदान नहीं किया जाएगा। एक बात और आपको बता दूं, देखिए आप सभी जानते हैं कि जब हमारा भारत आज़ाद हुआ तो हम लोग विभिन्न हिस्सों में, रियासतों में बटे हुए थे। इन सभी को एक करने का श्रेय जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को, गृह मंत्री थे, समझ रहे। तो इसी लिए उन्हें एकता का प्रतीक माना जाता है। फिर आप देखेंगे वीरता पुरस्कार, भारतीय थल सेना, भारतीय थल सेना, वायुसेना और नौसेना के भी के वीर और साहसी सैनिकों के विभिन्न पदकों से सम्मानित किया जाता है। इन पदकों का निम्न इस तरह है। परमवीर चक्र, यह आप देखेंगे तो वीरता के लिए दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार या पदक है और जो थल, जल और वायु में दुश्मन के सामने बहादुरी के सर्वोत्कृष्ट प्रदर्शन या आत्म बलिदान के लिए दिया जाता है। यह मेडल या पदक कांस्य का बना होता है और जिस पर एक और इंद्रव्रज अंकित होता है। दूसरी ओर आप देखेंगे हिंदी और अंग्रेजी में परमवीर चक्र लिखा होता है। पदक की सैनिक पदक को सैनिक अपनी कमीज के बाईं ओर बैंगनी रंग के रेबन से लगाता है। महावीर चक्र यह दूसरा सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार या पदक है, जो थल और जल और वायु में दुस, वायु में दुश्मन के सामने बहादुरी के सर्वश्रेष्ठ कार्य के लिए दिया जाता है। यह पदक स्टैंडर्ड चांदी का बना होता है। इसका आकार गोल होता है, जिसके एक ओर पांच कोण वाले सितारे के बीच राष्ट्र चिन्ह अंकित होता है, दूसरी ओर कमल और हिंदी अंग्रेजी में महावीर चक्र लिखा होता है। वीर चक्र यह तृतीय श्रेणी का वीरता पुरस्कार या पदक है जो थल, जल और वायु में दुश्मनों के सामने साहस सामने साहस, पराक्रम और आत्म बलिदान के लिए दिया जाता है। यह पदक भी स्टैंडर्ड चांदी का बना होता है। इसके एक ओर आप देखेंगे पांच कोण वाला सितारा अशोक चक्र और दूसरी ओर आप देखेंगे दो कमल अंकित होते हैं। पदक को नीली केसरी पट्टी के साथ पहना जाता है। विशिष्ट सेवा मेडल यह सेना के कर्मचारियों को असाधारण तथा उच्च कोटि के विशिष्ट सेवा कार्य के लिए दिया जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। अशोक चक्र ये आप देखेंगे यह पदक थल, जल और नभ में साहस, पराक्रम या आत्मबलिदान का अत्यंत ही सराहनीय कार्य दिखाने के लिए प्रदान किया जाता है। जीवन रक्षक चक्र डूबने से, आग से या किसी तरह से प्राण बचाने के लिए प्रदर्शित साहस और वीरतापूर्वक कार्यों के लिए पदक प्रदान किया जाता है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार दादा साहब फाल्के पुरस्कार सिनेमा के क्षेत्र में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है, जिसे प्रतिवर्ष राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में दिया जाता है। यह पुरस्कार भारतीय सिनेमा के विकास में उत्कृष्ट योगदान देने वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। यह पुरस्कार भारतीय सिनेमा के पितामह कहे जाने वाले दादा साहब फाल्के के नाम पर दिया जाता है। वर्तमान में इस पुरस्कार के अंतर्गत विजेता को दस लाख रुपए नकद, स्वर्ण कमल और एक साल प्रदान किया जाता है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा स्थापित संगठन फिल्म महोत्सव निदेशालय द्वारा निदेशालय द्वारा राष्ट्रीय फिल्म समारोह प्रतिवर्ष प्रस्तुत किया जाता है। इसमें आप देखिए सबसे पहले किसे दिया गया था? देविका रानी को उन्नीस सौ उनहत्तर में जब शुरू किया गया था, 1970 में वीरेंद्र नाथ सरकार को और 1971 में पृथ्वीराज कपूर को मरने के बाद, 1972 में पंकज मलिक। पहले सबसे पहले जिसे भी कोई पुरस्कार दिया जाता है उसका नाम याद रखा करिएगा, सबसे ज़्यादा पूछने के चांस उसके होते हैं, या फिर आप देखिए उस साल जिसे दिया जा रहा है या कोई व्यक्ति चर्चा में है तो उसे कब दिया गया था, इससे क्वेश्चन बन जाता है। उन्नीस सौ बहत्तर में पंकज मलिक, 1973 में आप देखेंगे सुलोचना रूबी नायर, 1974 में बी एन रेड्डी, 1975 में धीरेन गांगुली, 1976 में कानन देवी, 1977 में नितिन बोस, 1978 में रामचंद्र बोराल, उन्नीस में सोहराब मोदी, 1980 में पी जयराज, 1981 में नौशाद अली, उन्नीस सौ बयासी में एल वी प्रसाद, उन्नीस सौ तिरासी में दुर्गा खोटे, उन्नीस सौ चौरासी में सत्यजीत रे, उन्नीस सौ पचासी में बी शांताराम, उन्नीस सौ छियासी में बी नाग रेड्डी, उन्नीस सौ सतासी में राज कपूर, उन्नीस सौ अठासी में अशोक कुमार, उन्नीस सौ नवासी में लता मंगेशकर, उन्नीस सौ नब्बे में अक्किनेनी नागेश्वर राव, आकली नैनी नागेश्वर राव, उन्नीस सौ उन्नीस सौ नवासी में लता मंगेशकर, उन्नीस सौ इक्यानवे में भालजी पेंढारकर, उन्नीस सौ बानवे में भूपेन हजारिका, उन्नीस सौ तिरानवे में मजरूह सुल्तानपुरी और उन्नीस सौ चौरानवे में दिलीप कुमार, उन्नीस सौ पंचानवे डॉक्टर राजकुमार, उन्नीस सौ छियानवे में शिवाजी गणेशन। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ संतानवे में आप देखेंगे कवि प्रदीप, उन्नीस सौ अंठानवे में बी आर चोपड़ा, उन्नीस सौ निन्यानवे में ऋषिकेश मुखर्जी, उन्नीस सन दो हज़ार में आशा भोसले, दो हज़ार एक में यश चोपड़ा, दो हज़ार दो में देवानंद, दो हज़ार तीन में मृणाल सिंह, दो हज़ार चार में अडूर गोपाल कृष्णन, दो हज़ार पाँच में श्याम बेनेगल, दो हज़ार छः में तपन सिन्हा, दो हज़ार सात में मन्नाडे, दो हज़ार आठ में भी बी के मूर्ति, दो हज़ार नौ में डी रामा नायडू, दो हज़ार दस में आप देखेंगे के बालाचंदर, दो हज़ार ग्यारह में सौमित चटर्जी, दो हज़ार बारह में प्राण, दो हज़ार तेरह में गुलजार संपूर्ण सिंह कालरा, दो हज़ार चौदह में शशि कपूर, बलबीर राज, दो हज़ार पंद्रह में मनोज सुकुमार, दो हज़ार सोलह में के विश्वनाथ, दो हज़ार सत्रह में विनोबा विनोद खन्ना, दो हज़ार अठारह में अमिताभ बच्चन, दो हज़ार उन्नीस में रजनीकांत। ठीक है, भारत रत्न से सम्मानित व्यक्ति उन्नीस सौ चौवन में आप देखेंगे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन। जब पहली बार ये भारत रत्न शुरू किया गया उस साल तीन लोगों को दिया गया था, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन। उन्नीस सौ पचास में पचपन में डॉक्टर भगवान दास, डॉक्टर मोक्ष गुंडम विश्वेश्वरैया, जवाहरलाल नेहरू। उन्नीस सौ सत्तावन में पंडित गोविंद वल्लभ पंत, उन्नीस सौ अंठावन में धोंदो केशव कर्वे, उन्नीस सौ इकसठ में विधान चंद्र रॉय, राज राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन, उन्नीस सौ बासठ में राजेंद्र प्रसाद, उन्नीस सौ तिरसठ में जाकिर हुसैन, डॉक्टर पांडुरंग वामन काने। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ चौंसठ आता है, उन्नीस सौ छियासठ लाल बहादुर शास्त्री मरणोपरांत पुरस्कार पाने वाले प्रथम थे। उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी, उन्नीस सौ पचहत्तर में वराह वेंकटगिरी, उन्नीस सौ छिहत्तर में कुमार स्वामी कामराज मरने के बाद इन्हें भी, उन्नीस सौ अस्सी में मदर टेरेसा, उन्नीस सौ तिरासी में आचार्य विनोबा भावे मरने के बाद इन्हें भी, उन्नीस सौ सतासी में खान अब्दुल गफ्फार खान, उन्नीस सौ अठासी में मखदुम गोपालन रामचंद्रन इन्हें भी मरने के बाद, उन्नीस सौ नब्बे में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मरने के बाद नेल्सन मंडेला, उन राजीव उन्नीस सौ इक्यानवे में राजीव गांधी इन्हें भी मरने के बाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल इन्हें भी मरने के बाद, मोरारजी देसाई को उन्नीस सौ इक्यानवे में ही मिला था। उन्नीस सौ बानवे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद इन्हें भी मरने के बाद, जे आर डी टाटा और सत्यजीत रे को उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ संतानवे में A G A P J Abdul Kalam, Gulzari Lal Nanda को मरने के बाद, अरुणा आसफ अली को मरने के बाद, उन्नीस सौ अंठानवे में एम एस सुब्बालक्ष्मी, सी सुब्रमण्यम को देखिए और जयप्रकाश नारायण को मरने के बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में पंडित रविशंकर, प्रोफेसर अमित सेन और गोपीनाथ बारदोलोई को मरने के बाद मिला था। सन 2001 में आप देखेंगे लता मंगेशकर, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, 2008 में भीमसेन जोशी, 2014 में सचिन तेंदुलकर सबसे कम उम्र में चिंतामणि नगेसा राय रामचंद्र राव को, 2015 में अटल बिहारी वाजपेयी, मदन मोहन मालवीय को, 2019 में प्रणब मुखर्जी, नाना देशमुख, नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका को। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित साहित्यकार। ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य में दिया के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। आठवीं अनुसूची में शामिल किए किसी भी भाषा के लिए इन पुरस्कार को दिया जाता है। इस पुरस्कार में 11 लाख रुपए, वाग्देवी की प्रतिमा और आप देखेंगे कि प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। 2018 में यह पुरस्कार अंग्रेजी साहित्य के लिए पहली बार दिया गया। ज्ञानपीठ के सूत्रों ने बताया कि अंग्रेजी को तीन साल पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार की भाषा के रूप में शामिल किया गया। ये पुरस्कार हो गया, कीर्ति हो गई। उन्नीस सौ पैंसठ में श्री शंकर कुरूप को औड़ा कुजाई मलयालम के लिए, उन्नीस सौ छियासठ में आप देखेंगे ताराशंकर बंदोपाध्याय को गढ़ देवता मंगला के लिए, उन्नीस सौ सड़सठ में की के बी पुट्टपा और उमाशंकर जोशी को रामायण दर्शनम कन्नड़ और निषीद गुजराती के लिए, सुमित्रा सुमित्रा नंदन पंत उन्नीस सौ अड़सठ में चिदम्बरा हिंदी प्रथम और उन्नीस सौ उनहत्तर में फिराक गोरखपुरी को गुल ए नगमा उर्दू के लिए, विश्वनाथ सत्यनारायण ए 1970 में श्रीमद नारायण रामायण कल्प वृक्षम तेलुगु के लिए, उन्नीस सौ इकहत्तर में विष्णु डे स्मृति सत्ता भविष्यतम बंगला के लिए, उन्नीस सौ बहत्तर में रामधारी सिंह दिनकर उर्वशी हिंदी के लिए, उन्नीस सौ तिहत्तर में गोपीनाथ मोहंती और डी आर बिंदे इन्हें क्रमशः माली मटाल उड़िया और चार तार कन्नड़ के लिए, विष्णु सखा खांडेकर को उन्नीस सौ चौहत्तर में यायाति मराठी के लिए, उन्नीस सौ पचहत्तर में पचहत्तर में ए वी अखिलंदम चित्तपावन के लिए तमिलनाडु, उन्नीस सौ छिहत्तर में श्रीमती आशापूर्ण प्रथम महिला थी देवी इन्हें प्रथम प्रतिश्रुति बंगला के लिए, उन्नीस सौ सतहत्तर में डॉक्टर के शिवरामन कारंत के लिए मूकज्या कनुसुगोल कन्नड़ के लिए, उन्नीस सौ अठहत्तर में आप देखेंगे डॉक्टर सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय को कितनी नाव में कितनी बार हिंदी के लिए, उन्नीस सौ उन्यासी में डॉक्टर वीरेंद्र कुमार भट्टाचार्य मृत्युंजय के लिए असमिया के लिए ने पहला याद रखिएगा जरूर आप लोग। उन्नीस सौ अस्सी में के एस के पुट्टकल ओ देसातीने कथा के लिए मलयालम में, उन्नीस सौ इक्यासी में अमृता प्रीतम कागज ते केनबास पंजाबी के लिए, उन्नीस सौ बयासी में महादेव वर्मा यामा हिंदी के लिए, उन्नीस सौ तिरासी में वेंकटेश अयंगर चिकवी राजन तेलुगु के लिए, उन्नीस सौ चौरासी में तक्षी शिवशंकर पिल्लई कैर मलयालम के लिए, उन्नीस सौ पचासी में पन्नालाल पटेल मानवीनी भावाई गुजराती के लिए, उन्नीस सौ छियासी में सच्चिदानंद राउत राय उड़िया साहित्य के लिए, उन्नीस सौ सतासी में विष्णु बामन सिरवाड़कर मराठी साहित्य के लिए, उन्नीस सौ अठासी में डॉक्टर सी नारायण रेड्डी तेलुगु साहित्य के लिए, उन्नीस सौ नवासी में करतुल एन हैदर उर्दू साहित्य के लिए। उन्नीस सौ नवासी में आप देखें विनायक कृष्ण गोकाक कन्नड़ साहित्य के लिए। उन्नीस सौ इक्यानवे में सुभाष मुखोपाध्याय को बंगला साहित्य के लिए। उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में नरेश मेहता को हिंदी साहित्य के लिए। उन्नीस सौ तिरानवे में डॉक्टर सीताकांत महापात्र को उड़िया के लिए। और उन्नीस सौ चौरानवे में प्रोफेसर यू आर राव को कन्नड़ साहित्य के लिए। उन्नीस सौ पंचानवे में एम टी वासुदेवन को नायर को मलयालम साहित्य के लिए। उन्नीस सौ छियानवे में श्रीमती महाश्वेता देवी को बांग्ला साहित्य के लिए। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ संतानवे में अली सरदार अली सरदार जाफरी को उर्दू साहित्य के लिए। उन्नीस सौ अंठानवे में गिरीश कर्नाड को कन्नड़ साहित्य के लिए। उन्नीस सौ निन्यानवे में निर्मल वर्मा और गुरदयाल सिंह को हिंदी और पंजाबी साहित्य के लिए क्रम। सन 2000 में इंदिरा गोस्वामी असमिया साहित्य के लिए। 2001 में राजेंद्र केशव लाल शाह को गुजराती साहित्य के लिए। 2002 में डी जयकांतन को तमिल साहित्य के लिए। 2003 में बिंद्रा करंदीकर को मराठा साहित्य के लिए। 2004 में रहमान राही को कश्मीरी साहित्य के लिए। 2005 में कुंवर नारायण को हिंदी साहित्य में। 2006 में रविंद्र केलकर और सत्यव्रत शास्त्री को कोंकणी और संस्कृत साहित्य के लिए क्रमशः। 2007 में ओ एन वी कुरूप को मलयालम साहित्य के लिए। 2008 में अल अखलाक मोहम्मद खान शहरयार को उर्दू साहित्य के लिए। 2009 में अमरकांत श्री लाल शुक्ल को हिंदी कथाकार के लिए। 2010 में चंद्रशेखर कंवर को कन्नड़ साहित्य के लिए। 2011 में प्रतिभा प्रतिभा रे को उड़िया साहित्य के लिए। पकुल पकुदू रल्लू। 2012 में डॉक्टर रावूरी भारद्वाज को तेलुगु साहित्य के लिए। 2013 में केदारनाथ को आप देखेंगे हिंदी साहित्य के लिए। 2014 में भालचंद्र नेमाड़े को मराठी साहित्य में। 2015 में रघुवीर चौधरी को गुजराती साहित्य के लिए। 2016 में शंख घोष को बंगला साहित्य के लिए। 2017 में कृष्णा सोबती को हिंदी साहित्य के लिए। 2018 में अमिताभ घोष को अंग्रेजी साहित्य के लिए पहली बार। और 2019 में अक्कीतम अच्युतन नंबूदरी को मलयालम मलयाली साहित्य के लिए। अमिताभ घोष की प्रमुख रचनाएं the circle of reason, the shadow line, the Calcutta chromosome, the glass palace, the hungry tide, river of smoke और फ्लड ऑफ फायर, एक इनकी प्रमुख कृतियां हैं। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। महान कार्यों से संबंधित कुछ व्यक्ति हैं जो आप देखिए कोई किसी संस्था की स्थापना हुई या और भी कोई आपका महत्वपूर्ण काम हुआ, उससे जुड़ा हुआ व्यक्ति कौन रहा है। तो इसमें अगर आपसे पूछे, क्या पूछेगा आपसे पूछे कि रेड क्रॉस की स्थापना तो हेनरी ड्यूनेंट ने की थी। रेड गार्ड्स की स्थापना से गैरीबाल्डी जुड़े हुए हैं। संस्कृत व्याकरण के जनक फर्नी रहे हैं। शांति निकेतन की स्थापना रविन्द्रनाथ ठाकुर ने। पवनार आश्रम की स्थापना Vinoba Bhave. League of Nations के संस्थापक वुडरो विल्सन। खालसा पंथ के संस्थापक गुरु गोविंद सिंह। कौन? गुरु गोविंद सिंह।
आरविले आश्रम पुदुचेरी की स्थापना अरविंद घोष ने, किसने? अरविंद घोष ने की थी। आगे कुछ पॉइंट हैं इनमें आप देखें तो क्या है, स्काउटिंग की स्थापना बेडन पावेल, समाजवाद के प्रवर्तक आचार्य नरेंद्र देव, आनंदवन की स्थापना बाबा आमटे, विश्व भारती की स्थापना रविन्द्रनाथ ठाकुर, भूदान आंदोलन के प्रवर्तक विनोबा भावे, स्वर्ण मंदिर का स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव और न्याय दर्शन के संस्थापक महर्षि गौतम, निर्मल हृदय के संस्थापक मदर टेरेसा। कौन? Mother Teresa. ये आप देखिए प्रमुख भारतीय लेखक, उनकी कुछ पुस्तकें हैं, कृतियां हैं। ये आप देखते होंगे कि कोई बुक, बुक का नाम दे देता है और आपसे पूछ लेता है कि एक इसके लेखक कौन थे, ठीक है। तो प्रभाव, प्रभाव सेन, ये आप देखिए पुस्तक है एक सेतुबंध, मराठी प्राकृतिक काव्य है, इसके लेखक हैं प्रभाव सेन, फेवर सेन सेकंड। पंचतंत्र विष्णु शर्मा, प्रेम वाटिका रसखान, मृच्छकटिकम मिट्टी का खिलौना शूद्रक, कामसूत्र वात्सायन, दायभाग जीमूतवाहन, नेचुरल हिस्ट्री प्लेनी, दस कुमार चरित अवंती सुंदरी दंडी, बुद्ध चरित अश्वघोष, कादम्बरी बाणभट्ट, अमरकोश अमर सिंह, शाहनामा फिरदौसी, साहित्य लहरी और सूरसागर। दे, देखिए दो साहित्य लहरी और सूरसागर के हैं सूरदास। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम। हुमायूं नामा के लेखक कौन है? गुलबदन बेगम। फिर आप देखेंगे नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैरण्य शतक, इसके रचयिता रहे हैं या लेखक रहे हैं Bharthari. Hinduism, Hinduism passage to England, autobiography of an unknown Indian, culture in the vanity bag, ये नीरद चंद चौधरी की है ये सब, ठीक है। चित्रांगना, चिकांग, चित्रांगदा, गीतांजलि, विसर्जन, गार्डनर और hungry stones, Gora, Chandalika, crescent moon, the court dancer, post office, king of dark chamber, ये सभी आपकी किसकी हैं? रविन्द्रनाथ टैगोर साहब की। भारत भारती मैथिली शरण गुप्त की। डेथ ऑफ सिटी और कागज दी कैनवास 49 डेज, ये सभी अमृता प्रीतम की। Indira Gandhi returns, the company of women, Delhi, Truth truth love and little malice, train to Pakistan, burial and at sea, ये खुशवंत सिंह की है। इसके लेखक कौन है इन सबके? खुशवंत सिंह। विजय तेंदुलकर की अगर आप देखें तो सखाराम वाइंडर, ये है विजय तेंदुलकर। भगवत गीता और महाभारत वेद वेद व्यास जी इससे जुड़े हुए हैं। इंटरनल इंडिया इंदिरा गांधी की थी। जयशंकर प्रसाद कामायनी और आंसू लहर, ये Jaishankar Prasad. Life divine essays on Gita, ये अरविंद अरविंद घोष। और अनामिका परिमल, ये आप देखें सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की थी। Yama Mahadevi Verma. A voice of freedom Nayantara Sehgal की है। एरिया ऑफ डार्कनेस ये वी एस नायपॉल की। मुद्रा राक्षस विशाखा दत्त विशाख दत्त की। अष्टाध्यायी पढ़नी की। Indian philosophy Hindu view of life, ये दोनों डॉक्टर एस राधाकृष्णन की। मिताक्षरा विज्ञानेश्वर की। राजतरंगिणी कलहन की। अर्थशास्त्र चाणक्य की। कुमार संभव रघुवंशम अभिज्ञान शकुंतलम और मेघदूत एक कालिदास साहब की। गीत गोविंद जयदेव की। किसकी? जयदेव की। फिर आप देखेंगे कि जो मालती माधव और उत्तर रामचरित ये भवभूति की। पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी की। आईने अकबरी और अकबरनामा अबुल फजल। बीजक रमैनी शबद ये कबीरदास। किताबुल हिंद अलबरूनी की। Coolie confession of a lover, फिर आप की है the death of a hero, एक है the big heart, seven summers, two lives and a word, फिर the breeder's book of beauty, ये सभी हैं मुल्क राज आनंद की। Judgement distant neighbours, India the critical years in jail, India after Nehru, beyond the lines, ये आत्मकथा है कुलदीप नैयर साहब की। ठीक है, ये सभी कृतियां पुस्तकें किसकी हैं? कुलदीप नैयर की। अग्निवीणा, ये आप देखेंगे काजी नजरुल इस्लाम, डिवाइन लाइफ शिवानंद की। गोदान गबन और कर्मभूमि और रंगभूमि प्रेमचंद से जुड़ी हुई है। Untold story confrontation with Pakistan A B M Kaul की। कितनी नाव में कितने बार, ये आप देखिए अज्ञेय की। गोल्डन थ्रेशोल्ड ब्रोकन विंग्स, ये सरोजनी नायडू। दादा कॉमरेड यशपाल। पल्लव चिदम्बरा सुमित्रा नंदन पंत। और कुरुक्षेत्र उर्वशी, ये आप देखिए रामधारी सिंह दिनकर।
ठीक है, फिर आप देखें कि आर के नारायण की है the dark room, Malgudi days, guide, my days, the vendor of sweets, painter of science, talisman. Morarji Desai देखें तो नेचर क्योर, चंद्रकांतरा ये देवकी नंदन खत्री की, देवदास और चरित्रहीन ये शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे प्रमुख विदेशी लेखक हैं, उनकी कृतियां हैं। एडम स्मिथ की अगर देखें तो wealth of nations, Albert Einstein की देखें तो the world as I see it, और आर्थर हेले की देखें तो एयरपोर्ट, सैमुअल हर्ष की देखें price of up power, Dante की देखें तो डिवाइड डिवाइन कॉमेडी, होमर की देखें तो ओडिसी और इलियड, हेनरी मिलर की देखें तो ट्रैफिक और ऑफ कैंसर, न्यूटन की प्रिंसिपिया, जॉन मिल्टन की पैराडाइज लास्ट, प्लेटो की रिपब्लिक, गुन्नार मिर्डल की अर्गेन against the stream Asian drama, George Orwell की फार्म हाउस एनिमल पार्क। फिर आप देखेंगे शेक्सपियर की, इसमें आप देखें तो comedy of errors, as you like it, a midsummer night's dream, Hamlet, King Lear, Othello, Julius Caesar, King Lear, Macbeth, all is well that ends well, ये सभी शेक्सपियर की हैं। Great tragedy Z A Bhutto की है। जॉर्ज बर्नार्ड शो की man and Superman, apple cart cart, arms and the man, Caesar and Cleopatra, फिर आप Pygmalion, major Barbara, man of destiny. Harold J Laski की देखें तो dilemma of power of time, grammar of politics. Maxim Gorky की देखें मदर, माओ त्से-तुंग की देखें तो ऑन कंट्राडिक्शन, एडोल्फ हिटलर की मीन कैंप, ए एल वासम की देखें तो the wonder, wonder that was India, अरस्तु की पॉलिटिक्स, डायमा मॉस्की the life of contrast, ये किसकी है? डायना मॉस्की की। और आप देखेंगे ए पैसेज टू इंडिया, ये है ई एम फोस्टर की। ठीक है, तो इसे भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे यहाँ भी कुछ विदेशी पुस्तक पुस्तकें हैं और उनके लेखक। लियो टॉल्स्टॉय, ये आप देखेंगे War and Peace, Harold Macmillan Rising the Storm, Kathleen Mayo Mother India, J M Barrie Hindustan Civilization, Rousseau the Social Contract, Machiavelli the Prince on the Art of War war, Charles Darwin Descent of Man, Charles Dickens A tale of two cities, Pickwick Papers, Oliver Twist और डेविड कॉपरफील्ड और ग्रेट एक्सपेक्टेशंस। एडवर्ड थॉमस की बात करें तो farewell to India, J K Galbraith the China Passage, the nature of mass poverty, एम्बे ambassadors general the Trump, ठीक है। विंसेट विंसेट चर्चिल की gathering storms, history of the second world war, H W Longfellow की psalm of life, Jonathan Swift की गुलिवर्स टेबल्स, जॉन किट्स की इसाबेला, जॉन एस रस्फी की unto the last, Louis Fischer की गांधी एवं स्टालिन, टी एस इलियट की family reunion, murder in the cathedral, Richard Attenborough की इन सर्च ऑफ गांधी, ठीक है। फिर आप देखेंगे रुडयार्ड किपलिंग की जंगल बुक, माइकल क्रिस्टन की जुरासिक पार्क, जेम्स हैरियट की all things bright and beautiful, Richard Nixon की लीडर्स, व्लादिमीर नावाकोव की लोलिटा, रोमेन रोलाल्ड की Mahatma Gandhi, Arthur Conan Doyle a adventures of Sherlock Holmes की, Lewis Carroll Alice in Wonderland, Scott Reid envoy to Nehru, Larry Collins एवं Dominic Lofley a freedom at midnight midnight. ये कुछ नई पुस्तकें हैं उनके लेखक हैं, जैसे पी बी नरसिम्हा राव, इनकी है the insider, Arun Shourie Indian controversies essays on religion, Shri Dutt Ramphal की है इनसेपरेबल ह्यूमैनिटी, डॉक्टर सादिर हुसैन की है तारीख मुजाहिदीन, स्टैनली कल्पागे की है मिशन टू इंडिया, मैडोना की है सेक्स, वियान लेफिंग्स की है end of empire, Mikhail Gorba Gorbachev की है peace has two alternative, Derek Walcott की है इन दर लाइफ और तस्लीमा नसरीन की है लज्जा और फौरीसी प्रेमी, गीता मेहता की है रिवर सूत्रा, वेद मेहता की है the stolen light, Mother Teresa की है down the memory lane, Jagmohan की है my frozen turbulence in Kashmir, M F Husain की है संसद उपनिषद, टी एन सेशन की है डिजीरेशन ऑफ इंडिया, फिर यू आर अनंत मूर्ति की है संस्कार, डॉक्टर सीताकांत महापात्र की है बियॉन्ड the war, Salman Rushdie की है सैटेनिक वर्सेज, फिर आप देखेंगे एक फ्यूरी, शालीमार द क्लाउन और मिड नाइट चिल्ड्रन, सोनिया गांधी की है राजीव, आंग सान सू की है फ्रीडम फ्रॉम बियर, फियर, ठीक है, तो ये भी याद रखिए। लाल कृष्ण आडवाणी साहब हैं, बीजेपी के, आप सभी जानते हैं, पित्त पुरुष भी कहते हैं आप लोग इन्हें। My country my life Kapil Dev की है straight from the heart, Tom Alter की है the longest race, Romila Thapar की है Somnath the many voice of a history, Manohar Joshi की है स्पर्श स्पीकर्स डायरी, अनीति दे, अनीता देसाई की है fasting feasting, Tiger Woods how I play golf, APJ Abdul Kalam ignited mind minds, Margaret Thatcher की the path to power, M S Swaminathan की to a hunger free world, H G Wells की द इनविजिबल मैन और the time machine, Leslie Farnsworth की है इंडिया गेट, अटल बिहारी वाजपेयी की राजनीति की रपटीली राहें और संसद के तीन दशक, अरुंधति राय की है the God of small things, the algebra of infinite justice, Derek Walcott की है in a green night Omeras, M J Akbar की है India the siege within, Tariq Ali की है कैन पाकिस्तान सर्वाइव, ठीक है। शशि अहल अहलूवालिया इनकी है Netaji and Gandhi, Dominique Lempiere Lapierre the city of joy, Vikram Seth की है सुटेबल बॉय गोल्डन गेट और two lives, N S Saxena की है India towards anarchy, Thomas Connolly की है सैंडलर्स लिस्ट, नवीन चावला की मदर टेरेसा, डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन की दस द्वार से सोपान तक मधुशाला, वीपी मलिक की Kargil, from surprise to victory, general K Sundar ji की blind man of Hindustan, PC Alexander की the perils of democracy, K Govindan Kutty की session a intimate story, Maneka Gandhi की heads and tails, Nelson Mandela की long walk to freedom the struggle in my life, Boris Yeltsin की against the grain, Khalid Mohammed की to be or not to be, Hilary Rodham Clinton की है लिविंग हिस्ट्री। फिर आप देखेंगे कुछ और हैं, इन्हें भी देख लीजिए। तुषार गांधी की little let's kill Gandhi, Barack Obama की the audacity of hope, Jhumpa Lahiri की the namesake interpreter of melodies, Vladimir Putin की फर्स्ट पर्सन, अमित चौधरी की a new world, V S Naipaul की hope a life an area of darkness, Satish Gujral की a worse with life, Meghnad Desai की rediscovery of India, Benazir Bhutto की doctor of the east, Pakistan the gathering storm, Stephen Hawkins the brief history of time, Aravind Adiga की सिलेक्शन डे, एल्विन टॉफलर की Power shift, Bill Clinton की my life the road ahead, Sheikh Mujibur Rahman की शेख मुजीबुर रहमान की फ्रेंड्स एंड फोएस, चेतन भगत की हैं ये, इन्हें भी देखिए। Half girlfriend one Indian girl revolution 2020, white young India wants, making India awesome, one night and the call centre, two states the story of my marriage, the three mistakes of my life, my five point someone. Shashi Tharoor की है बुकलेस इन बगदाद और the great Indian novel. Ronald Word की है मैथोलॉजी, एनी फ्रैंक की है the diary of young girl, Max Weber की है economy and society, Thomas Paine की है the right of man, Samuel Johnson की है lives of the poet, John Green की है the fault in our stars और जनी स्टैन की है स्टैन की प्राइड एंड प्रेजुडाइस, ठीक है, और आंद्रे आगासी की है open, Sachin Tendulkar playing it my way, Kapil Dev की straight from the heart, Helen Keller की story of my life, Robert T Washington की अप फ्रॉम स्लेवरी, प्रमोद कपूर की गांधी इन इलस्ट्रेटेड Biography. ये आपकी कुछ पुस्तकें भी हो गई और इसी के साथ आपकी लूसेंट कंप्लीट हो चुकी है। और आप देखिए कि लूसेंट में हम लोगों ने इतिहास से शुरू की थी कहानी और आपकी विविध पर यानी कि सामान्य ज्ञान एक तरह से जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस तक हम लोग जाकर रुक गए। तो आप देखिए, मुझे लगता है कि इतना जीके जीएस के लिए काफ़ी है। अगर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो उनका आंसर आप लोग बेहतर दे पाएंगे। प्राचीन भारत हो गया, मध्यकालीन भारत का इतिहास पढ़ा, आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ा, विश्व का इतिहास, फिर भूगोल, भारत का भूगोल, भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय संविधान, फिर आप लोगों ने विज्ञान को पढ़ा जिसमें भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, कंप्यूटर, खेलकूद और विविध, ठीक है। और कुछ आपकी मांग हो तो आप लोग बताइएगा, उस पर भी बात करते रहेंगे हम लोग, देखते रहेंगे, मिलते रहेंगे। हम लोग कहाँ जाने वाले हैं, अब आपको मेहनत करनी है, आप लोग मेहनत करिए और हम लोग तो यही हैं, बताते रहिए अपना, ठीक है।